Hello everyone, बिटा स्टार्ट करें हम लोग Principle of Ineditance and Variation का Part 2 और Part 1 में हमने जो टॉपिक कम्प्लीट किया था उसको verbally एक बर revise करेंगे और उसके बाद हम लोग Part 2 को स्टार्ट करेंगे टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं एक बर clear कर देता हूँ आपके इस चैप्टर से 5-6 कोशन नीट के एक्जाम में आ रहे हैं और चैप्टर बहुत important और बहुत सारे concept है और जो मैं चीज़े आपको करा रहा हूँ वो आप नीट के लिए चाहे उसको short में देखें, long में देखें उसी में से आपको paper के maximum questions या असारे questions वहीं से मिल जाएंगे clear है, तो मैं आपको NCRT based करा रहा हूँ मैं आपको वो चीज़े करा रहा हूँ जो आपको समझ आनी चीए और आपके लिए important है तो lecture को start करते हैं, सबसे पहले मैं क्या करूँगा आपको verbally चीज़ों को revise करूँगा कि exactly हमने क्या पढ़ा था अभी तक तो अगर मैं आपको कुछ data दिखा सकूँ तो मैंने आपको सबसे पहले genetics की definition दी थी, एक ऐसी branch होती है जो किस से deal करती है, heredity और variation से तो जब हम heredity की बात करते हैं, तो उसका मतलब होता है transfer of trait by the process of inheritance, उसके थुरू आप trait को या किसी character को transfer कर रहे हैं जब हम बात करते हैं variation की, तो variation का मतलब होता है amount of difference कितना अंतर है, दो प्रोजेनी का आपस में और या बच्चों का अपने parent से क्या अंतर है उसे हम variation कहते हैं, उसके बाद हम ये बात करेंगे कि यार इस पर काम किस ने किया है Mendel से पहले हमें थोड़ा बहुत idea था, हमने agriculture में genetics को use किया था क्योंकि वहाँ पर हम use कर रहे थे, domestication और artificial selection लेकिन proper as a branch, Mendel के work के बाद वो चीज start हुई तो Mendel का जो work year है वो important है, 1856 से 63, 7 साल तक Mendel ने अपना experiment किया उसके बाद उस work को publish किया 1865 में और उन्होंने क्या किया बिटा, उन्होंने जो काम किया उसमें कुछ उन्होंने important observation करी, तो सबसे पहले तो आपको ये याद करना है कि Mendel के experiment का नाम क्या था, blending experiment, याद है आपको, जी सर, blending experiment मेंडल के experiment का नाम था उसमें उन्होंने क्या किया था, selection of parent किया था, तो 14 true breeding variety true breeding variety वो होती है, जिनकी बार-बार selfing करने से वही individual आता है, उसे true breeding variety कहते है तो 14 true breeding variety ली, उसमें सबसे पहले उन्होंने लिया plant height, tall और dwarf, फिर flower के दो character थे, pod के दो थे, और seed के दो थे flower में सबसे पहले हम color की बात कर लेते हैं, wallet dominant है, white recessive है, फिर flower में position axial dominant है, और हमारे पास terminal recessive है फिर हम बात कर लेते हैं, pod में, pod में जो color है हमारे पास, sorry, pod में हमारे पास shape है, smooth या हम बोल सकते हैं, inflated होगा, और जो constructed है, वो recessive है उसके बाद pod का color green dominant है, और yellow recessive है, seed round dominant है, wrinkled recessive है, और seed में yellow dominant है, pod से उल्टा है, और हमारे पास green recessive है तो ये 7 character थे, chromosome number नहीं याद करने, किस पर ये present थे, उसके बाद हम लोग बात कर सकते हैं, कि उन्होंने cross कराया हमारे पास pea plant, एक bisexual plant होता है, ठीक है, उसके characters जो होते हैं, उनको easily observe कर सकते हैं, और उसमें normally self pollination होती है, हम cross pollination कर सकते हैं तो मेंडल ने क्या किया, उसके बाद जब cross कराया, तो उन्होंने एक plant को as a male लिया, दूसरे को as a female लिया और pure plant लिये, उन्हें हम कहते हैं parental cross कराया, तो f1 generation आई, f1 generation की उन्होंने selfing करी, जिसे हम self pollination कहते हैं, और उसके बाद जो result आए, वो f2 आया तो मेंडल ने जो observation करी, वो ये करी, कि जो f1 generation है, वो दोनों में से किसी एक parent से match कर रही है, और f2 generation जो है, वो दोनों parent से match कर रही है और उसकी ratio 3 is to 1 में आ रही है, ये मेंडल की observation थी, उसके बाद मेंडल ने जो conclusion निकाला, ये निकाला, जो NCRT में line लिखे हुई है something being stably passed, कुछ ऐसा है, जो बिना बदले, stable तरीके से pass होता है, from parent to progeny, through gamets parent से progeny में जाता है, gamets के थ्रू, मेंडल ने इस something को क्या बोला बेटा, मेंडल ने इस something को बोला factor, जिसे आज हम gene के नाम से जानते है तो ये आपका starting वाला part है, मेंडल के success का reason, मेंडल ने क्या किया था, मेंडल ने maths यूज किया था, ताकि data की proper analysis कर सके उन्होंने general trait of inheritance दिया था, rather unsubstanted data, ठीक है, इस तरीके से चीजे मेंडल ने करी थी, clear है, इस तरीके से चीजे मेंडल ने करी थी और बड़ा sample size था, बार बार cross करा के result को check किया था, उसके बाद, हमारे पास जो है, मेंडल के law की बात कर सकते हैं, और उसमें आप देख सकते हो, हम सबसे पहले बात कर सकते हैं, law of dominance की, law of dominance कहता है, कि हमारे पास trait या factor, जोडे में होते हैं, factors occur in pair, factors किस में होते हैं, जोडे म होगा, तो उसमें से एक खुद को express करता है, दूसरा खुद को express नहीं करता, इसे हम कहते हैं, बेटा, law of dominance, तो क्या हम law of dominance समझ पाए, हाँ, तो trait is controlled by discrete unit called factor, factor occur in pair, and in dissimilar pair of factor, एक express करेगा, दूसरा express नहीं करेगा, इसे हम कहते हैं, law of dominance, अब law of dominance, क्या बाते explain करता है, कि F1 में क्यों tall आया, और F2 में tall और dwarf की ratio, 3 is to 1 क्यों आई, ये बाते कौन explain करता है, law of dominance explain करता है, फिर law of segregation कहता है, कि हमारे पास gamut formation के वक्त, जो pair of factor हैं, वो अलग हो जाते हैं, और कुछ इस तरीके से अलग होते हैं, कि हर gamut में, उस pair में से एक factor move करता है, क्या आपको ये बात में आ रही है, ये हमारे पास law of segregation है, तो gamuts are pure, pure क्योंकि उसमें एक ही factor आ रहा है, और वो दुबारा combine होते हैं, zygote में, कौन factors, ये चीज़ clear है, इसे law of segregation कहते हैं, उसके बाद हमारे पास test cross होता है, test cross किसले होता है, to identify a non-genotype, मुझे phenotype पता है, कि ये tall है, मुझे अगर इस कौन सा cross होता है, test cross होता है, तो test cross पता करने के लिए होता है, unknown genotype को, क्या आपको मेरी बाते clear होई है, सोचिए, test cross में करते क्या है, cross with recessive parent, तो आपको ये clear होगा, कि एक और cross होता है, जिसे हम back cross कहते हैं, back cross actually में inbreeding word भी उसके लिए use कर सकते हैं, back cross में क्या होता है, किसी भ test cross एक तरह का back cross है जिसमें cross सिर्फ recessive parent से करते हैं और back cross में दोनों में से किसी से कर सकते हैं test cross में जो result आता है phenotypic और genotypic ratio दोनो 1 is to 1 आएगी तो इसका मतलब वो parent जिससे cross कराया हमने recessive parent को जिससे cross कराया वो heterogigas है अगर ratio 1 is to 1 आती है ये चीज़ समझ में आ रही है उसके बाद test cross के बाद हमारे पास back cross आ गया फिर हम बात करते हैं reciprocal cross की reciprocal cross क्या होता है कि मालो ये tall है ड्वार्फ है इसे male की तरह treat किया इसे female की तरह है इसका pollen इसपे डाला तो लेकिन अगर मैं opposite करूँ इसका pollen इसपे transfer करूँ तो उसे reciprocal cross कहते है normal हम mendel का अगर cross देखें उसमें reciprocal cross और normal cross के result में कोई अंतर नहीं होता ठीके clear है चली आगे चलेंगे अम बात करेंगे gene interaction की gene interaction topic को मैंने आपको ऐसे समझाया था कि हमारे पास क्या होता है genes nucleus के अंदर होती है हर एक gene protein की formation करती है जो protein हमारे पास बनती है वो आपस में interact करती है एक interaction ये होता है कि capital T की बनी हुई protein अगर small t की बनी हुई protein को रोक दे तो उसे हम क्या बोलते हैं बिटा उसे हम कहते हैं dominance तो dominance एक तरह का interaction है जहाँ पर एक gene का product दूसरे gene के product को दिखने नहीं देता तो F1 generation में दोनों parent में से किसी एक का feature आएगा उसे हम कहते है dominance सही है co dominance क्या होता है दोनों parent का feature F1 में आ जाए मालो मैंने red flower और white को cross कराया तो F1 में red और white दोनो petals आ जाएए तो उसे हम co dominance कहते है incomplete dominance क्या होता है red और white को cross कराया pink flower आया तो co dominance का आपके पास क्या example है सबसे पहले incomplete dominance का example क्या है आप red flower को white से cross कराओ F1 generation में pink आएगा ठीक है और वो उसको selfing करो तो F2 generation की phenotypic ratio तीन phenotype आएंगे phenotypic ratio 1 is to 2 is to 1 है और genotypic ratio भी 1 is to 2 is to 1 है तो phenotypic और genotypic ratio F2 generation में incomplete dominance में same आती है F1 generation दोनों में से किसी से नहीं मिलता दोनों parent से किसी से नहीं मिलता और वो क्या होता intermediate होता है दोनों का क्या ये चीज़े clear है आपको ठीक है इसके example है mirabilis jalapa fouroclock plant या snap dragon जिसे anti-renum mages कहते है ठीक co-dominance क्या होता है बिटा co-dominance में हमारे पास क्या होगा कि जो F1 generation उसमें दोनों के feature आ रहे है co-dominance में क्या होता है दोनों allele अपने आपको पूरी तरह से express करती है co-dominance का best example है आपके पास AB blood group हमारे पास blood group की तीन allele होती है IA, IB, small i ये तीनों allele में से IA एक antigen बनाती है जो sugar polymer होता है IB भी एक antigen बनाता है जो different sugar polymer होता है small i कोई antigen नहीं बनाता अगर A blood group है तो A antigen होगा B blood group में B antigen होगा और AB blood group में A और B दोनों के antigen होगे दोनों के sugar polymer होगे और O blood group में कोई antigen नहीं होगा Blood group में total allele कितनी है? 3 कितने phenotype बनते है? 4 A blood group, B blood group, O blood group, AB blood group और कितने genotype बनते हैं बेटा? 6 हना total 6 genotype बनेंगे और ये हमारे पास multiple allele का भी example है तो blood group में co-dominance कौन सा example है? AB blood group ये clear है? सही है? ठीक है उसके बाद हम बात करते हैं pleiotropy की Normally Mendel के अनुसार या Mendel के according एक gene एक ही product form करती है पर pleiotropy के case में एक gene का एक से ज़ादा effect होता है इसे हम pleiotropic gene कहते हैं Normally एक gene एक protein बनाती है उस protein के multiple effect होते हैं इसका best example है phenyl ketone urea phenyl ketone urea में एक enzyme नहीं बन पाता जिसे हम कहते हैं hydroxylase तो जो gene इस enzyme को बना रही थी वो pleiotropic gene थी ऐसा क्यों होता है क्योंकि phenyl alanine एक aromatic amino acid है उस पे अगर मैं OH group जोड़नू तो tyrosine बनता है जो दूसरा एक aromatic amino acid है OH group के साथ इसको करने के लिए मुझे hydroxylase enzyme चाहिए जो जिस gene से बन रहा है उसका नाम pleiotropic gene है ये tyrosine क्या बनाता है thyroxine hormone, adrenaline, dopamine और हमारे पास हम लिख सकते है melanin ये चीजे बनाता है अगर किसी reason से इस gene में mutation हो जाए जो hydroxylase enzyme बना रही है तो कहीं न कहीं क्या हो जाएगा हमारे पास जो ध्यान से सुनेंगे जो phenylalanine है उसका amount बढ़ जाएगा और tyrosine का amount घट जाएगा phenylalanine बढ़ने से क्या होगा बिटा excess phenylalanine excess phenylalanine convert होगा phenyl pyruvic acid में जो एक ketone का structure है जिसे ketone body कहते है वो ketone body का poor absorption kidney में होता है और वो फिर urine में आता है दूसरा क्या होगा अगर tyrosine कम बनेगा तो melanine का जो amount है हमारे पास melanine का जो amount है वो घट जाएगा और skin और hair में pigmentation decrease हो जाएगी उसके अलावा phenyl pyruvate जो कि एक ketone body थी वो mental retardation भी कर सकती है तो ये हमारे पास क्या हो गया pleiotropy हो गया pleiotropy का एक और example starch grain synthesis की gene है gene B वो दो character control करती है एक incomplete dominance दूसरा dominance इसी लिए वो किसका example है pleiotropy का example है clear है अब हम बात करेंगे बिटा multiple allele की तो किसी भी character के लिए अगर दो से जादा allele present है हर individual में maximum दो हो सकती है अगर दो से जादा allele present है तो उसे हम multiple allele बोलते है multiple allele को पढ़ने के लिए मुझे हमेशा population की आवशक्ता होगी population की ज़रुरत होगी बिना population के आप multiple allele नहीं पढ़ सकते मतलब more than one individual चाहिए chromosome number same होता है कि आप में 15 chromosome है मेरे पे भी 15 chromosome पे number of chromosome is same but main is कि आपको to study multiple allele you require more than one individual locus same है character same है क्या अलग है more than one individual चाहिए तब आप multiple allele पढ़ सकते हो best example है blood group जिसमें एक character की 3 allele present है क्या आपको समझ में आ गया ठीक है अब यहां से हम एक और gene interaction पे जाएंगे जिसे हम polygenic gene interaction कहते है अभी तक जो हम gene interaction पढ़ रहे थे वो कौन से वाला था बिटा single gene locus का था इसका क्या मतलब है सुन लो ध्यान से अभी तक जो हम पढ़ रहे थे हम ऐसे वाला पढ़ रहे थे कि जैसे ये chromosome है ठीक है और इस पर माल लो हमारे पास gene है capital है और यहाँ पर small है तो इसने protein बनाई और इसने protein बनाई हम इन दोनों के interaction को पढ़ रहे थे जो single gene locus का interaction था अभी हम क्या बात कर सकते हैं माल लीजिए यहाँ पर capital B है और यहाँ पर small B है तो हमारे पास बिटा हमारे पास हम क्या पढ़ सकते हैं समझ लो ध्यान से हमारे पास क्या हम पढ़ सकते हैं एक सेकिन देंगे देखें ध्यान से हम यहाँ पर देख सकते हैं कि इसकी एक protein बनेगी और इसकी अलग protein बनेगी अगर यह एक locus है ये दूसरा लोकस है इस लोकस की प्रोटीन इसके साथ इंट्रेक्ट करें इसका मतलब ये हो गया ये जीन लोकस इसके साथ इंट्रेक्ट करें इसे कहते हैं इंट्रेक्शन ओफ टू जीन लोकस तो इसमें आपने दो चीजे पढ़नी हैं सिर्फ एक पढ़ना आपने polygenic inheritance और दूसरा आपने पढ़ना है law of independent assortment law of independent assortment minimum die hybrid cross में काम करता है repeat कर रहा हूँ अगर मेरे पास capital A और small A आपस में इंट्रेक्ट करेंगे तो इसे हम कहते हैं एक जीन लोकस आपस में इंट्रेक्ट कर रहा है लेकिन हमारे पास अगर ध्यान से सुने अगर इसका product इसके साथ इ इंट्रेक्ट कर रहे हैं क्या आपको मेरी बाते clear हो रही है हाँ सथ धोड़ा से आगे चलते हैं अब हम बात करने वाले हैं दो जीन लोकस का इंट्रेक्ट करेंगे हम किसकी बात करेंगे तो अगर आपको दिख रहा हो तो ये मैंने क्या बना रखा है मैंने ये एक डाय पढ़ाई करते हैं सबसे पहले हम एक law पढ़ते हैं जो Mendel का law था जिसे हम law of independent segregation कहते हैं law of independent assortment कहते हैं मेरी बास समो द्यान से law of independent assortment से पहले ये समझो कि अगर मैं capital A को इसमें लाऊं और small A को इसमें लाऊं इसे आप क्या बोलोगे segregation बोलोगे सोचो अगर मैं आपसे ये कह रहा हूँ ध्यान दो बिटा मैं आपसे ये कह रहा हूँ कि अगर मैं capital A को इसमें लाऊं और small A को इसमें लाऊं तो मैंने दोनों को अलग कर दिया हां सर अलग कर दिया इसको मैंने क्या बोला है इसको मैंने segregation बोला है ऐसे ही अगर मैं ध्यान देंगे अगर मैं capital B को इसमें ले जाओ और small B को इसमें ले जाओ यह है क्या चीज? gamit है यह क्या है बिटा? gamit है आना यह gamit है तो यह चीज gamit है बिटा? यह gamit है यह gamit है ठीक है? तो मैं आपको यह समझा रहा हूँ कि अगर मैं capital A को यहाँ लाया और इसको इधर लाया इसे segregation कह रहे है अब इसकी segregation इसकी segregation पर depend नहीं कर रही किस की किस पर depend नहीं कर रही? मतलब इसकी segregation हमारे पास थ्यान देंगे इसकी segregation मतलब इस pair की segregation इस pair की segregation पे depend नहीं करती मतलब यह हुआ कि इस gamit में इन दोनों में से मालो यह आ गया तो दूसरे वाले में मालो यह चला गया अब हो सकता है कि capital भी यहां आ जाए या capital भी इसके साथ भी जा सकता है दोनों में से किसी के साथ भी यहां भी आ सकता है इसका सीधा-सीधा मतलब यह हो गया कि इसकी segregation इसकी segregation पे depend नहीं करी इसे हम कहते हैं law of independent assortment जिसका मतलब है कि segregation of one pair मतलब क्या हुआ कि segregation of one pair इस pair का अलग होना इस pair के अलग होने से पे depend नहीं करता उससे क्या फायदा होगा कि जैसे capital A के साथ, capital A के साथ capital B भी आ सकता है, capital A के साथ small B भी आ सकता है, small A के साथ capital B और small A के साथ small B, इससे हमें different combination मिलते हैं, तो segregation of one pair of trade समझ रहे हो, segregation of one pair of trade मतलब इसका segregation, इसके segregation पे depend नहीं करता, इससे different combination बनते हैं gamets के, इसलिए इसे हम कहते है law of independent assortment क्या आपको ये बाते clear हो गई ये पहला example है दो gene locus या एक तरीके से dihybrid cross में कोई चीज हम पढ़ रहे है clear हुआ और law of independent assortment का ये हमने क्या लिखा है meaning this is meaning क्या मतलब होता है और उसका result क्या होता है result result होता है different combination form क्या बनेंगे different combination किसके अंदर combination of factor या gene किसके अंदर in gametes तो gametes के अंदर different हमारे पास क्या बनेंगे combination बनेंगे तो इसे हमने क्या बोल दिया independent assortment बोल दिया अब हम बात कर रहे हैं polygenic inheritance की अब हम बात कर रहे हैं polygenic inheritance की हम बात कर रहे हैं मेरी बात बहुत ध्यान से जुनना, बहुत important बात है, polygenic inheritance को समझने के लिए, आपको सबसे पहले देखो, अभी तक आप incomplete dominance और co-dominance पढ़ रहे थी, उनमें क्या था बेटा, एकी character involved था, capital A, small a involved है, या capital B, small b, कोई ऐसी चीज involved है, जो एक locust, एक तरीके का monohybrid से related बात थी, कौन-कौन सी, incomplete dominance, co-dominance, pleiotropy वगरे सब monohybrid type की बात थी, जब हमने dihybrid की बात करी, मतलब हमने दो अलग-लग character को लिया, दो अलग-लग locust को लिया, तो हमने बात करनी हैं, उसमें एक हमने Mendel का law पढ़ लिया, दूसरा हम क्या पढ़ेंगे बिटा, दूसरा हम पढ़ेंगे qualitative and what is quantitative inheritance, मेरी बात समझ में आईए, polygenic inheritance मैं पढ़ूँगा, पर उससे पहले मैं क्या जानना चाहूँगा, what is qualitative and what is quantitative inheritance, मेरी तरह बहुत ज्यान से देखें, देखो, आपके पास, मेरे पास ये plant मुझे कैसा दिख रहा है, tall दिख रहा है, तो इस tall का genotype मैंने ये लिखा और ये लिख दिया, और ये मुझे dwarf लिख रहा है, इसका genotype ये लिख दिया, तो qualitative inheritance का meaning ये है, कि अगर आप ध्यान से देखो, इस tall में और इस tall की height में कोई अंतर नहीं, मालो ये 1 meter है, तो ये भी 1 meter है, भले इनके genotype में फरक है, तो qualitative inheritance कहता है, कि चाहे 2 dominant हो, चाहे 1 dominant हो, देख कहता है, quality, वो कहता है, कि मुझे number of dominant allele matter नहीं करती, number of dominant allele matter नहीं करती, समझो इस बात को, number of dominant allele not matter, हना, उससे क्या होगा, उससे ये होगा, कि अगर ये qualitative inheritance है, तो capital T और capital T small t का, इनका same phenotype आएगा, इनका phenotype कैसा आएगा, बिटा, same आएगा, क्या ये बात समझ में आ रही है, phenotype same आएगा, तो ऐसे inheritance को हम क्या बोलते है, qualitative inheritance, जहां पर capital T, capital T, और capital T, small t का, जो phenotype है, एक जैसा है, भले ही दोनों में number of dominant allele का फड़क है, quantitative का क्या मतलब होता है, कि जैसे माल लो ये tall है, ठीक है, ये semi tall है, और ये माल लो dwarf है, मेरा point सिर्फ ये है, कि माल लो इसका genotype capital A, capital A है, इसका capital A, small A, और इसका small A, small A, अब आप खुद ध्यान से देखो, इसमें कितनी dominant allele हैं, दो, इसमें कितनी है, एक और इसमें zero dominant, मैं dominant की बात कर रहा हूँ, तो दो dominant allele होने से height जादा है, एक dominant होने से कम है, तो इसका मतलब यहाँ पर इस बात का फर्क पड़ रहा है, कि कितनी dominant allele है, ऐसे inheritance को quantity, quantity समझ में आता है, संख्या, quantitative inheritance कहते हैं, तो इसमें number of dominant allele matter करती है, समझ में आ रहा है, जितनी जादा dominant होंगी, more is dominant, more is dominant, उतना जादा क्या होगा, more is effect, उतना जादा effect होगा, जैसे अगर qualitative है, तो इन दोनों का phenotype same होता है, लेकिन अगर quantitative है, तो quantitative में इनका phenotype अलग होगा, quantitative में क्या होगा, बिटा, आप खुद देखो, quantitative में इनका phenotype क्या होगा different होगा क्या आपको ये समझ में आ रही है कि नहीं बताओ क्या आपको समझ में आ रही है तो what is qualitative and what is quantitative inheritance ये आपको clear होना चाहिए what is qualitative and what is quantitative inheritance अब यहां से हम आगे जाएंगे यहां से हम आगे जाएंगे मैं आपको कुछ चीजे समझा रहा हूँ ज्यान से तुनेंगे polygenic inheritance को समझने से पहले मैं आपको कुछ चीजे समझाऊंगा उसको समझना जब हमने सबसे पहले आपको ये समझ में आ गया qualitative quantitative क्या होता है थोड़ा बोता idea लग गया हाँ सर अब सुनो polygenic का क्या मतलब होता है कि किसी एक character को control करने के लिए बहुत सारे gene locust हो normally आपने जब Mendel के बारे में पढ़ा था तो Mendel ने कैसे character पढ़ाए या तो round होगा या wrinkled होगा बीच का कुछ था नहीं या तो tall होगा या dwarf होगा बीच में कुछ आ रहा था semi tall अगरे नहीं तो Mendel ने जो character की study करी वो कैसे वाले थे वो थे extreme वाले या तो tall या dwarf या round या wrinkled बीच का कुछ था नहीं polygenic inheritance में क्या होता है जरा समझने की कोशिश करें उससे आपको idea लग जाएगा कि मैं क्या बोलने वाला हूँ मेंडल ने क्या पढ़ाय था बेटा मेंडल ने ये पढ़ाय था कि बहुत सारे जो character होते हैं जैसे कि ये ये tall है और dwarf है इनकी दो ही form है तो अगर मैं आपसे कहूँ कि according to मेंडल ध्यान से सुना इसे according to मेंडल बहुत सारे ऐसे character है many character बहुत सारे ऐसे character है जिनकी दो extreme form है जिनकी दो extreme form है हाना इनकी दो extreme form है या तो सिर्फ tall होगा dwarf होगा कोई intermediate नहीं होता no intermediate ठीक है लेकिन होता क्या है in human and other organism कुछ और organism में जैसे मैं बात करता हूँ मालो skin color की हमारे पास जैसे कि skin color उसमें मेरे पास range होती है character की मेरे पास क्या होती है range of character होती है character की पूरी की पूरी क्या होती है range होती है, तो आपको ये clear होना चाहिए, कि हम कहां पढ़ रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं, हम ये पढ़ रहे हैं कि what is polygenic inheritance उसमें सबसे पहले मैंने आपको qualitative और quantitative समझा दिया जब आपने वो समझ लिया तो अब आप अगली बात ये समझो कि यार देखो, Mendel ने जो character पढ़ाए थे ना, वो दो ही तरह के होते थे या तो tall dwarf, round wrinkle, yellow green ऐसे, लेकिन nature में क्या सारे character ऐसे होते हैं, नहीं उनमें कुछ range होती है, जैसे ये skin color है तो अगर आप देखोगे इसमें क्या दो ही skin color है, नहीं एक से जादा मेंने बना दिया तो ऐसा कैसे possible है, ऐसा ऐसे possible है, कि skin color को बनाने के लिए मुझे एक protein चाहिए melanin, ध्यान से दुनना skin color को बनाने के लिए मुझे एक protein चाहिए melanin, तो ये जो capital A है, ये थोड़ा सा melanin बनाता है, फिर दूसरा वाला capital A थोड़ा और बनाता है, फिर capital B ये भी melanin बना रहा है तो हम यहाँ पर ये समझ रहे हैं कि एक से जादा gene locus क्या बना रहे हैं, melanin बना रहे हैं, और उसमें भी क्या हो रहा है, कि जितने जादा dominant rate होंगे उतना जादा melanin बनेगा मतलब मैंने आपको यहाँ पर ये समझाया कि हमारे पास human में height देख लो, skin color देख लो क्या mendel की तरह होता है कि जो mendel ने character दे थे, नई बहुत सारे ऐसे character होते हैं, जिनमें intermediate form भी बनती है वो कैसे possible होता है, कि पहले तो ये समझो कि skin color आता कैसे है, skin color आता है एक खास तरह की protein जिसे melanin कहते हैं, ठीक है, pigment protein कहते हो, pigment, जिसे हम क्या बोलते हैं, melanin बोलते हैं ये जो melanin होता है, ये किस form में बनता है, अगर gene dominant हो तो आपको ये समझ में आना पड़ेगा कि melanin बनाने के लिए कोई single locus नहीं है जैसे सिर्फ A और इस से नहीं बन रहा है A से भी melanin बन रहा है, B से भी बन रहा है, C से भी बन रहा है अगर एक से ज़ादा gene locus single character के लिए involve हो, उसे polygenic कहते हैं, और ये polygenic के साथ-साथ quantitative भी है क्यों? क्योंकि जितनी ज़ादा ऐसा तो नहीं है न, कि इसमें melanin और इसमें melanin same है, नहीं इसमें एक dominant है, इसमें दो dominant है, तो इसमें कम melanin बनेगा, इसमें ज़ादा बनेगा तो यहां पर आपको दो चीजे अपने दिमाग में बिठानी पड़ेगी nature में बहुत सारे ऐसे character होते हैं, जिनमें कुछ intermediate forms भी मिलती है हाँ सर यह समझ में आ रहा है ऐसे जो intermediate forms होती है वो normally एक से ज़ादा gene locus से control होती है, तो polygenic inheritance का मतलब यह हो गया कि वहीं एक से ज़ादा gene locus, अगर single character, क्या नाम है, skin color को control करेंगे, तो उसे हम कहेंगे polygenic inheritance, polygenic inheritance में यह qualitative है कि quantitative है, यह quantitative होता है, इसका मतलब यह हो गया, कि जितनी ज़ादा dominant alleles होंगी, उतना ज़ादा melanin बनेगा, क्या यह points clear हैं आपको, तो मैं यहाँ पर clear करता हूँ, इसको इस्तिरचदी के से, हम यहाँ पर clear लिखते हैं, कि polygenic inheritance का meaning क्या है, when when more than more than one gene locus more than one gene locus, locus याद होना चीए, बेटा आपको, locus का मतलब location है total location, अगर control करता है control single character normally एक gene locus, एक character control करता है इसका example है skin color, या human height, skin color skin color का क्या हो गया, देखो जरा, उसमें तीन gene locus हैं, A, B और C, तीन locus हैं, और तीनों locus क्या बनाते हैं, melanin बनाते हैं, जैसे, यहाँ पर बना देते हैं देखो, मालनो यह capital A gene है, यह capital B है, यह capital A है, यह capital B है capital B है, यह capital C है, capital C है तो माल लेते हैं, थोड़ा सा melanin इसने बनाया, तो और capital आने से और बन गया यह भी इसने भी melanin बना दिया तो इसने भी क्या बना दिया, यह melanin, यह melanin है, तो मेरा point यह है, कि सेम चीज को यह, यह, यह तीनों बना रहे हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ, यह किसका example हो गया, polygenic, polygenic क्यों है, क्योंकि एक, दो और तीन locust involved है, इसलिए polygenic है, और यह quantitative क्यों है, क्योंकि जितनु जादा dominant आएंगी, उतना trait express हो रहा है, तो it is a quantitative trait it is a quantitative trait, यह quantitative क्यों है, आप सोचो खुद से क्योंकि more is dominant जितनी जादा dominant होगी more trait is express उतना जादा trait express करेगा उतना जादा trait express करेगा यह चीज clear है के नहीं यह चीज clear है, आपको समझ में आ रही है बात, तो इसको हम क्या बोलते है, इसको क्या बोलते हैं, इसको कहते है polygenic inheritance, तो मैं आपको repeat करता हूँ, सुने, जब हमने दो gene locust का gene interaction पड़ा, तो वहाँ पर हमने Mendel के अनुसार जो पड़ा वो law of independent assortment है Mendel ने कहा, कि जब दो gene आपस में interact करती है, तो उसमें क्या होता है, कुछ ऐसा interaction बनता है, कि एक locust जो एक gene है, ध्यान सुनेंगे उसका segregation, एक locust का segregation मतलब, capital a, small a का अलग होना, दूसरे पर depend नहीं करता, फिर हमने कहा कि आप कोई और चीज बताओ, दो gene locust, dihybrid को लेके, उसे हम कहते हैं, deviation, Mendel से अलग जा रहे हैं, उसका एक example है polygenic inheritance, polygenic inheritance का सीधा मतलब यह है, देखो, pleiotropy क्या था एक gene के multiple effect that is pleiotropy, अब एक character, that is plant skin color, उसको अगर एक से जादा gene locust कंट्रोल कर रहा है, उसे polygenic कह रहे हैं, और यह भी कौन सा ट्रेट है, quantitative, जिसमें capital a और small a, और capital a, capital a का phenotype पलगाएगा, जिसे अगर आपने याद करा हो, capital T, यह याद है आपको, कि यह भी tall round था, याद करो, और यह भी tall round था, अगर मैं Mendel की बात करता था, इनका phenotype same था, क्यों, क्योंकि इसमें यह भी tall देता है, यह round देता, यह tall देता है, यह round color कितने तरह के हो सकते हैं, 7 तरह के, कैसे, कितनी gene control कर रही हैं, 1, 2, 3 gene control कर रही है, हर gene locust पर कितनी allele होती हैं, 2, तो total कितनी allele हो गई, जो skin color दे सकती है, 6, तो मैं इसको ऐसे कह सकता हूँ, कि total 7 phenotype कैसे बनेंगे, ध्यान उतनी ज्यादा क्या होगा, melanin बनेगा, ठीक है, और यह quantitative क्यों है, जितना ज्यादा dominant, उतना ज्यादा melanin, अब जरब मेरी बात सुनो, मैं कह रहा हूँ, 7 अलग अलग color के phenotype बनेंगे, कैसे देखो, मुझे बताओ, आप खुद से, इसमें कितने dominant gene हैं, अब यहाँ पर कितनी dominant हैं, एक dominant है, तो उसका skin color ऐसा आ गया, फिर दो dominant वाले का ऐसा आ गया, आप खुद देखो, दो dominant है, फिर दो dominant है, फिर कितनी dominant है, एक, दो, तीन हो गई, फिर कितनी हो गई, देख लो, चार हो गई, फिर कितनी हो गई यहाँ पर 5 dominant हो गई और फिर 6 की 6 dominant हो गई तो मैं आपको यह समझा रहा हूँ कि कितने तरह के skin color बनेंगे 7 तरह के क्योंकि 3 locust है आप सो सकते हो मुझे chat में बताना कि अगर 4 locust होंगे तो कितने बनेंगे 4 locust का मतलब 8 हैली तो 0 से स्टार्ट कर देंगे तो कितना आजाएगा 9 चलो 5 का बताना 5 में कितना आएगा तो यह आपको समझ में आना चाहिए कि skin color में total कितने phenotype बन रहे हैं 7 skin color में total कितने locust हैं 3 locust या 3 gene locust है 3 gene locust है ठीक है हाँ 3 gene locust है उसमें dominant recessive बता दो उसमें मेरे पास 3 gene locust है तो total allele कितनी हो गई total allele हो सकती है 6 तो 0 से start करेंगे 0 dominant से अच्छा मुझे बताना आप खुद से इस इस person का color किस में आएगा इस में से सर कैसे देखेंगे दे count कर बिटा एक और दो दो ही dominant दो dominant वाला कौन है यह अच्छा इसका skin color सोचो इसका skin color इसमें भी दो dominant विल्कुल ऐसा होगा और इस वाले का skin color इसमें कितनी है एक दो तीन इस वाले में आ जाएगा समझ में आ रहा है कि नहीं आपको तो number of dominant अलील matter करती है जितनी जादा होगी यह polygenic है polygenic के जो उधारन है पहला है skin color जो आपकी NCRT देती है human height human IQ ठीक है उसके अलावा milk production in animal clear है यह कुछ ऐसे character है जो एक से जादा locus से control होते है और इसमें range मिलती है क्या मिलती है range कर पाओगे ठीक है अब मैं आपको एक चीज clear करता हूँ जो question के purpose से बहुत important है आपके लिए कि जब आप polygenic पढ़ोगे मेरी बास सुने द्यान से मेरी बास सुना dihybrid cross का normal ratio क्या होता है आपको पता है dihybrid cross में phenotypic ratio क्या आती है normal देखो dihybrid की phenotypic mendel के according phenotypic F2 में mendel के according क्या ratio याद है आपको mendel के according हाँ सर्थ 9,3,3,1 है लेकिन polygenic वाले में polygenic में dihybrid की F2 की ratio क्या आ जाएगी वो आएगी 1,4,6,4,1 इसका sum 16 आ रहा है कि नहीं बताओ इसका भी sum 16 आ रहा है उपर वाले का भी sum 16 आ रहा है और जो skin color है वो tri hybrid है अगर skin color वाले की ratio देखोगे तो skin color वाले की जो ratio आएगी ये याद करनी होती है बिटा 1,6,15,20 15,6,1 अगर आप इसको याद करोगे skin color वाले को इसका sum 64 आ रहाएगा ये tri hybrid है skin color वाले का clear है ठीक है तो इतना हमी करना होता है तो polygenic आपके दिमाग में बैठ जाना ची क्या होता है qualitative quantitative बैठ जाना ची एक जगा और use करेंगे इसको sickle cellanemia और thalassemia वाले में वहाँ भी use करेंगे qualitative quantitative clear है ये चीज़ चलिए आगे बात करते हैं और एक बहुत important चीज़ पढ़ेंगे chromosomal theory of inheritance इसको बताने से पहले एक छोटी सी अपना background topic का जोड़ेंगे और उससे आपको idea लग जाएगा ठीक है हाँ sir बताईए अब देखो Mendel ने जोब अपना experiment किया वो साल क्या थे वो साल था 1856 से 63 साथ साल तक experiment किया 7 years तक after that experiment उन्होंने अपना काम publish किया 1865 में ये clear है हाँ sir ये clear है Mendel ने factors खोजे पर Mendel को ये नहीं पता था कि factors है कहां मैं आपको कुछ चीज़े clear कर रहा हूँ मैंडल ने factors खोज ले पर उन्हें exactly नहीं पता था कि factors कहां present है उनकी location क्या है sir ऐसा क्यों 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 क्योंकि Mendel के जो factor है वो gene है और gene actual में chromosome पे होती है पर Mendel के time तक chromosome की discovery नहीं हो रखी थी तो उनको कैसे पता factor कहां पर है नहीं पता था clear है तो chromosomal theory of inheritance क्या है exactly वो यहीं बता रही है कि माल लो यह chromosome है और factor कहां होते हैं chromosome पे main summary अपने दिमाग में यह बठाओ clear है तो एक तरीके से मैं कहता हूँ यह factor है factor की physical presence कहां है जिसे मैं कहता हूँ physically कहां present है chromosome के उपर यह theory mainly यहीं बता रही है तो chromosomal theory of inheritance को समझने से पहले कुछ background आपको चाहिए पहला मेंडल ने अपना काम कब publish किया 1865 में उस वक्त क्या condition थी chromosome was not discovered chromosome कई बारे में नहीं पता था was not discovered अब क्या हुआ उनके काम को उतना recognition नहीं मिला उसके कुछ reason थे मतलब मैं यह कह सकता हूँ कि मेंडल के काम को मेंडल successful हुए उन्होंने काम ठीक किया उसके reason थे large sample size यह सारा मेंडल का काम fail होने का मतलब कि लोगों ने उतना उसको माना नहीं उसके कुछ solid reason है पहला reason हम यह लिख सकते है कि not widely publicized वो उतना जादा publish नहीं हुआ कोई चीज publish कैसे हो सकती है वो हो सकती है कि जब अच्छे newspaper में आए यक बहुत जादा internet पे चले तो हो सकते उसमें internet भी नहीं था और जिस जगा उन्होंने publish किया तो उसकी उतनी reach नहीं थी तो पहला हो सकता है उनका काम उतना publish नहीं हुआ दूसरा reason क्या है use किया maths to solve biological problem जो उस समय के scientist को ज़्यादा पसंद नहीं आया यह हम कह सकते है drawback नहीं है विटा एक तरीके से उनके failure के reason है एक यह हो सकता है हा सर यह समझ में आ रहा है तीसरा reason क्या है भीटा ध्यान सुनेंगे तीसरा reason क्या है Mendel ने जब भी बात करी थी extreme बात करी थी तॉल या डॉर्फ पर nature में मेरे पास वो दिखता है मैंने जो अभी polygenic में बता है intermediate type का हा सर दिखता है अच्छा एक चीज और है भीटा epistatis यवगरे की ratios आती है ये आते नहीं है topic epistatis, complementary gene, supplementary gene recently नहीं आ रहे हैं ये इसलिए मैंने उसको छोड़ा है यदि आप करना भीच आओ तो कहीं से उनकी ratios याद कर सकते हो और एक एक example ठीक है वो कर सकते हो आपकी मर्जी पर वो आएगा नहीं यहाँ पर आ जवा देखो, तो उसरा क्या था? Mendel ने factor को क्या बोला था? Mendel ने factor को बोला था discrete unit क्या बोला था? discrete unit जो क्या show नहीं करती? not show blending जो क्या नहीं show करती? blending show नहीं करती clear blending show नहीं करती बट जो उस समय के scientist थे बट हमारे पास क्या है? many example है variation के many example है किसके? continuous variation के जैसे skin color में ही बता है range है ना बहाँ पर continuous variation के example है उसको Mendel explain नहीं कर पाए इतने सारे skin color कैसे है? क्योंनी बिल्कुल black और white था? यह समझे रहो? तो यह चीज़ Mendel explain नहीं कर पाए और last में बिटा Mendel के काम में यह नहीं पता था Mendel not able to explain physical presence not able to explain position physical presence of factor physical presence of factor physical presence मतलब कहां है? factor है कहां exactly? यह explain नहीं कर पाए ठीक है सर यह भी समझ में आ रहा है तो यह कुछ background है हमारा Mendel के काम को लेके मतलब कुछ background हमारे पास बनने लगा कि Mendel के काम को लेकर हम कैसे सोच रही है यह बहुत important बात थी जो सोच थी Mendel की यहां तक clear है के नहीं? बता दो, सोचो इस बात को तो इसका मतलब मैं आपको यह कह रहा हूँ कि हमने क्रोमोजोमल theory of inheritance समझनी है पर उससे पहले मैं यह जान गया कि Mendel के काम की कुछ कमिया थी और अगर सबसे बड़ी कमी मैं बताओं Mendel के काम में मुझे यह नहीं पता था कि factor है कहां यह gene कहां present होती है उसका reason है कि उस समय तक क्रोमोजोम डिसकावर नहीं हुए यह कब की बात है 1865 की अब हम आगे जाते हैं 1900 में तो जब हम 1900 में गए ध्यान सुनेंगे 1900 में गए तो कुछ ऐसी चीजे होई जो बहुत special थी पहला Mendel के काम को तीन साइंटिस्ट ने rediscover किया और अलग-लग किया ऐसा नहीं कि एक साथ किया अलग-लग अलग-लग country में थे अलग-लग rediscover किया इसमें मैं लिक्स देता हूँ यह पूछ सकता है इंडीपेंडेंटली किया या साथ में किया हमने कहेंगे इंडीपेंडेंडेंटली किया ठीक है क्या नाम है उनका काल कॉरेंस टेश्माक एरिक वॉन टेश्माक और डीवरिस ये devries वो हैं जिन्होंने mutation theory दी थी Darwin के बाद इन्होंने theory दी थी अब और क्या हुआ है ज्यान सुने बिटा और क्या हो गया है इसके लावा और कुछ भी हुआ है क्या उस time के around मतलब कुछ और भी ऐसा हुआ हाँ बिल्कुल हुआ था सुने ज्यान से उसके अलावा क्या हुआ था बिटा हमारे पास better microscope आ गए थे better microscope आ गए और क्या हुआ बिटा scientist लोगोंने cell division observe कर ली थी scientist ने क्या observe किया था cell division और उन्होंने पाया कि cell division में color structure दिखता है हना chromosome जो था एक color structure chromosome जो क्या है color body है और वो किसमें दिखती है cell division में in mitosis and meiosis तो यहां पर आपको समझ में आना पड़ेगा कि भाई देखो 1900 में पहले तो Mendel के काम की rediscovery हो गई दूसरा एक चीज और हुई अच्छे microscope आ गए जो mitosis और meiosis को observe कर सकते थे और उन्होंने वहां एक color structure देखा उस color structure का नाम क्या है उस color structure का नाम chromosome है 1902 तक हमने meiosis की detail प्रॉपर आ गई तो सटनन बोवेरी ने ध्यान से सुने बेटा 1902 में दो scientist थे और meiosis पे काम बोवेरी का है सटनन बोवेरी ने ध्यान से सुने बेटा try to explain try to explain Mendel's law Mendel's law with the help of किसकी मदद से 1902 में सटनन बोवेरी ने Mendel के law explain करने की कोशिश करी ध्यान देंगे Mendel के law explain करने की कोशिश करी with the help of behavior of chromosome इसका क्या मतलब है इस line को समझो NCRT में मतलब क्या हुआ माल लो मैं कहता हूँ what is Mendel law trait और factor occur in pair pair में जोडे में होते हैं हाँ सब जोडे में होते हैं ठीक है तो अगर factor हमारे पास जोडे में होते हैं तो ऐसे chromosome भी जोडे में होते हैं और आपने पड़ा हुआ है बिटा अगर आपने ने 1902 तक मियोसिस पर काम कर लिया था उस वक्त तक बेटर माइक्रोसकोप आ गए थे तो सटन और बोवेरी ने मिलकर ये किया कि उन्होंने explain करने की कोशिश करी किसको explain करने की कोशिश करी जो Mendel के law थे किसकी मदद से क्रोमोजोम के बरताओ की मदद से कि वो भी जोड़े में होते हैं ये भी जोड़े में होते हैं आपको समझ में आ रही है बात तो इस तरीके से explain करने की कोशिश करी तो इससे कुछ ये समझ में आ रहा था कि देखो फैक्टर और क्रोमोजोम का अगर बरताओ सेम है तो इसका मतलब ये हो सकता है कि फैक्टर किस पर present हो क्रोमोजोम पे तो यहाँ पर यहाँ पर क्या हुआ बिटा यहाँ पर क्या हुआ NCRT लिखती है इस बात को कि जो सटन है मेंले सटन सटन ने प्रपोस्ट किया सटन ने प्रपोस्ट किया प्रपोस्ट पैरलल बिहेवियर या सटन ने प्रपोस्ट किया कि बिहेवियर ओफ क्रोमोजोम एंड फैक्टर सिमलर है पहले तो दोनों ने बिटा explain करनी कोशिश की फिर फाइनली सटन ने प्रपोज किया कि behavior of chromosome and factor जो की gene है is parallel and give chromosomal theory of inheritance देखो NCRT में एक चीज आपको मिलेगी इस chapter में कि chromosomal theory of inheritance हम normally सटन और बोवेरी का नाम लेते हैं क्योंकि दोनों का contribution है क्योंकि दोनों explain कर रहे थे पर final statement सटन ने दी अब यहाँ पर सवाल ही उठता है कि exam में क्या करोगे अगर exam में ऐसे आता है कि chromosomal theory of inheritance किस ने दी सटन और बोवेरी यह mark कर दो सटन और बोवेरी और दूसरे option में फिर सटन अकेला दे रखा फिर आपको वो mark करना पड़ेगा क्योंकि NCIT की line यह कह रही है यह तक सवज़ में आ रहा है तो यह है किया theory यह theory सरिफ यह है कि chromosome भी जोडे में होते हैune factor भी जोडे में होते है वो अलग होते हैं gambit बनाते हैं वह कौन squirrel तो factor भी अलग होते है उससे हमें यह पता चलता है कि factors कहां present है chromosome पे अब यह जो थियोरी है उसके जो important points है वो हम ये बोल सकते हैं जैसे factor and chromosome बोथ occurring pair देख रहो ये दोनों किसमें ये भी factor pair में और ये भी factor चीज पेर में ठीक है ये भी पेर में ये भी पेर में अब क्या होगा ध्यान सुना अब क्या होगा gamit बनाते वक्त ये पूरा ये चीज अलग होगी मतलब factor भी अलग होगे और मेरे पास chromosome भी अलग हो जाएंगे आप देखो तो gamit बनाते वक्त मालो ये अलग होगा और ये अलग होगा और ये भी अलग हो जाएंगे तो इनकी भी segregation हो रही है इनकी भी segregation हो रही है तो ऐसा नहीं ऐसा नहीं कह सकते है कि हम यह जो factor है यह इसी के ऊपर हो तो जब chromosome अलग हो रहे हूं तो साथ में क्या अलग हो रहे हैं फैक्टर भी अलग हो रहे हैं ऐसा बिल्कुल कह सकते हैं हम लोग तो factor और chromosome दोनों पेर में होते हैं ठीक है हांसर यह ठीक है segregation होती है मतलब दोनों अलग होते हैं जैसे मालो segregation होती है यह अलग होते है ठीक है अब हम यह कह रहे हैं बिटा ध्यान जुनेंगे हम यह कह रहे हैं कि जैसे की ध्यान जुनेंगे जैसे की इसकी segregation जान दो यह एक chromosome है इसकी segregation इसकी segregation पर depend नहीं करता है अना यह चीज़ समझ में कोई किसी के साथ भी जा सकता है जैसे मालो मैंने इसको अलग किया तो उसके बाद ये इन दोनों में से कोई भी इधर और इधर जा सकता है तो segregation of chromosome ये तो दिखा रखा है ये कौन सा law हो गया independent assortment तो हम ये कह रहें बिटा segregation of this pair is independent to segregation of this pair this is law of independent assortment आर ये बाद समझ में सही है ऐसे ही factor में होता है इसकी segregation इसकी segregation समझो इसका अलग होना इसका अलग होना समझे रहो इसके अलग होने पे depend नहीं करता हो तो कोई किसी के साथ भी जा सकता है लेकिन यहां एक छोटा सा अभी catch है मेरी बास समझो ध्यान से chromosomal theory of inheritance को दिया किसने है सटन और बोवेरी ने सटन ने final statement दी थी हमें ये याद रखना है दूसरी बात मुझे ये याद रखनी है कि ये theory इस बात को explain कर पाई कि factors are located on chromosome ठीक है दोनों अलग होते हैं chemate बनाते हो तो ऐसे जोड़े में होते हैं लेकिन एक चीज जो बिलकुल आपको समझनी पड़ेगी chromosome ऐसे जोड़े में है इसका अलग होना हमेशा इसके अलग होने पे depend नहीं करता मतलग chromosome में तो हमेशा independent assortment होती है पर factors के लिए एक चीज है जो आपको ध्यार नखनी है क्या ये देखो देखो chromosome तो हमेशा independent assortment शो करेंगे मतलग क्या हुआ कि ये तो हमेशा इसका अलग होना समझ रहे हो इसके अलग होने पे depend नहीं करेगा ये तो हमेशा independent assortment शो करेंगे मतलग क्या हुआ इसकी segregation इसकी segregation पे depend नहीं करेगी ये independent assortment है पर factors के लिए कुछ अलग बात है जैसे कि अगर ये A और B same chromosome पे है तो ये नहीं शो करेंगे independent assortment not show independent assortment इस condition को ही तो linkage कहते हैं तो independent assortment शो करने के लिए ये वाला pair और ये वाला pair अलग अलग chromosome पे होना चाहिए तो इसका मतलब ये होगा कि chromosome हमेशा, chromosome always, chromosome pair always show independent assortment समझ में आ रहा है? independent assortment ये तो हमेशा independent assortment शो करेंगे लेकिन ये याला इसको देखो इसमें क्या है बिटा इसमें linkage है मतलब ये वाला pair इसके साथ है, ये नहीं शो करेंगे, ये शो करेंगे तो independent assortment शो करने के लिए factors में क्या condition होनी चाहिए? वो अलग अलग chromosome pair पे होने चाहिए मतलब क्या हुआ? ये pair अलग है, ये pair अलग है तो इसे हम कह रहे है independent assortment clear है? मेरी बात समझ में आ रही है तो आपके पास जो NCRT में line है कि वही one pair assort independently और independent pair now this is, these pair and this pair ये आपस में independent है तो factors कब show करेंगे independent assortment? when they are located on different pair of chromosome सही है कि नहीं? बिल्गुल correct है? सही है but अगर वो same pair पर होंगे capital A small है और ये एक ही chromosome पे तो नहीं show करेंगे हाँ, पर chromosome में हमेशा होती है अब क्या हुआ बिटा? ये theory आई थी 1902 में इस theory से ये पता चल गया कि यार जो factors होते हैं वो chromosome पे होते हैं ये gene chromosome पे होती है लेकिन अभी भी क्या रहा? एक चीज और निकल के आई, मैं आपको बताता हूँ chromosome human में कितने होते हैं? सर 23 pair होते हैं सही है, ये बिल्कुल ठीक है लेकिन factor की संख्या उससे जादा होती इसका मतलब ये वाला case तो होता ही है एक chromosome पे एक से जादा factors होते ही है तो सर क्या independent assortment कभी नहीं होता है कुन-कुन factors के लिए होगा जो अलग-लग chromosome पे हैं जैसे मालो यह capital A small a capital B small b हो गया लेकिन ऐसा भी तो हो सकता जैसे मालो यह capital A small a यहाँ पे capital D small d लिख देता हूँ तो इन में तो नहीं होगी independent assortment इन दोनों में पर इसकी इसके साथ तो हो जाएगी न clear चीज़ समझ में आ रही है तो factor chromosome पे होते हैं ये proof हो गया उसके बाद एक scientist थे जिन्होंने work किया ड्रॉस ओफिलापे उन्होंने ये proof किया मतलब ये experiment के थूरू proof कर दिया कि factors are located on chromosome इसे हम कहेंगे experimental verification तो सबसे पहले Bovary का जादा काम है meiosis से related तो Sutton and Bovary ने कुछ statements दी थी chromosomal theory of inheritance को explain करा था final statement हम Sutton के थूरू लाए और experimental verification कौन कर रहा है वो कर रहे है T.H. Morgan Now T.H. Morgan का पूरा नाम Thomas Hunt Morgan है इनके experiment किस पे है Experiment on Drosophila इन्होंने ही क्या किया है आपके पास experimental verification करी है अब इनका experiment Drosophila पे है अब मैं आपसे ये जानना चाहरा हूँ कि P plant को छोड़के इनको Drosophila की याद क्यों आई मेरी बास सुने ध्यान से जब भी हम कोई experimental material लेते हैं तो सबसे पहले तो मैं ये चाहूँगा कि उसको मैं lab में असानी से grow कर सकूँ तो Drosophila को lab में असानी से grow करने के लिए क्या चाहिए कि वो अपने Drosophila क्या होता है कि insect होता है बटा fruit fly कहते है ठीकि उसमें 8 chromosome होते है तो उनको lab में grow करने के लिए मुझे क्या चाहिए समझना मेरी बात उनको क्या करेंगे तो experiment on Drosophila है तो why Drosophila अगर मैं आपसे पूछू कि why मतलब उन्होंने Drosophila क्यों select किया तो वो हम reason दिखा रहे हैं आपको एक बार देखेंगे आप experimental material by Morgan तो देखो क्या है why Drosophila सबसे पहली बात a life cycle अब देखो pea plant जो था कम से कम एक महीना 35 दिन लेता था Drosophila की life cycle और छोटी है दो वीक है तो result जल्दी मिलेंगे तो हम लिखेंगे दो वीक में उसकी life cycle complete होती है दूसरा कभी भी किसी experimental material को अगर मुश्किल होगी grow करने में तो नहीं use कर सकते ये easy to grow है किसके अंदर in lab और lab में क्या बेटा artificial medium मतलब बनाना वगरे पे artificial जो खाना है जैसे की बनाना वगरे के उपर इसको grow कर सकते है ठीक है और क्या है बेटा single mating मतलब male और female इसमें अलग-लग होते है ड्रोसोफिला में single mating से बहुत सारे बच्चे बनेंगे उससे क्या फाइदा होगा result बढ़ी आएगा मतलब क्या होगा जितना बड़ा sample होगा result अच्छा आएगा तो single mating produce large number of progeny large number of progeny progeny मतलब बच्चे और male और female क्या है बेटा easily distinguishable असानी से उन्हें पहचाना जा सकता है हना female साइज में बड़ी होती है यहाँ पर असानी से पहचाना जाता है अलग-लग होते है दूसरा क्या होता है देखें why he selected draws of villa पहला life cycle छोटी असानी है ग्रोव करना एक मेटिंग से बहुत सारे बच्चे बन जाते है और important point यह है बेटा हमारे पास कि इसमें क्या होती है जो heredity variations है heredity variations मतलब AC variations ध्यान से जुनेंगे AC variations जो drosophila में है वो low power microscope में दिख सकती है heredity variation क्या है easily visible है easily visible है low microscope में visible in low power microscope low power microscope में visible है ये बात समझ में आ रही है तो जो छोटे कम पावर के microscope होते हैं उसमें characters दिख जाते हैं और क्या चाहिए ये clear है कि नहीं और क्या चाहिए यह चीज clear है बटा यहां तक समझ में आ गई चीक है आगे चल सकते हैं अब मैं आपसको कुछ बता देता हूँ drosophila क्या होता है देख लो drosophila हमारे पास एक fruit fly है ऐसे ठीक है drosophila एक fruit fly होती है ठीक है अब इसमें male female अलग लग होता है सबसे पहले इसमें कितने क्रोमोजोम हैं और female में क्या होता है same 8 क्रोमोजोम है तो 6 autosome है मतलब 3 pair जैसे human में कितने autosome होते हैं 22 pair होते हैं और xx है ठीक है 8 क्रोमोजोम है male female में अंतर हम easily पता कर सकते हैं अब क्या हुआ बिटा मेरी बास सुनो अब क्या हुआ chromosomal theory of inheritance ने ये साबित कर दिया इसके साथ Morgan को एक खास चीज देखने को मिली जिसे हम linkage कहते हैं क्योंकि हम यहाँ पर आपको एक चीज दिखा पा रहे हैं कि factors की संख्या मेरी बास समझना ज्यान से factor की संख्या या gene की संख्या क्रोमोजोम की संख्या से जादा है मतलब क्या हुआ जैसे room है मालो 10 room है 40 लोगों को रखना है तो एक room में एक से जादा लोगों को रखना पड़ेगा सेम चीज है यहाँ पर हम यहाँ पर यह कह रहे हैं कि जो gene है उनका number क्रोमोजोम के नंबर से जादा है तो क्या करना पड़ेगा सोचो मुझे क्या करना पड़ेगा एक से जादा जीन को एक क्रोमोजोम पे रखना पड़ेगा इसे हम topic को कहते हैं linkage linkage पे बहुत सारे experiment हुए पर major experiments किस के थू है drosophila पे Morgan के थू है हम कुछ experiments के बारे में जानेंगे और उनसे आने वाले questions को समझेंगे कि linkage को आपने कैसे पड़ना है बिल्कुल focus करके देखेंगे हम linkage को तो चलिए start करते हैं linkage क्या है linkage क्या है देखिए ध्यान से linkage देखते हैं सबसे पहले हम linkage का मतलब समझेंगे what is linkage linkage को समझते हैं linkage के meaning को समझते हैं ठीक है पर एक simple चीज समझो देखो ये आपके पास chromosome है ठीक है और ये आपके पास factors है clear factors है मैं आपको clear कर देता हूँ what is linkage ध्यान दो बटा ये आपको factor दिख रहा है हाँ सर दिख रहा है ये मालो इस chromosome पे है और same location पर ये या नहीं हो सकता भाई ये या नहीं हो सकता हमेशा ये parallel होंगे same character के लिए ठीक है मालो मैंने इसको इस पे बना दिया और इस वाले को इस पे बना दिये यहाँ सही है ठीक है ये काम कर दिया सही है हाँ ये यहाँ बना दिया ठीक है हाँ सब्सक्राइब ये ठीक है अब देखो अब क्या है अगर मैं इसको ले लेता हूँ इसको यहाँ बना देता हूँ और इसको यहाँ बना देता हूँ ठीक है ऐसे ऐसा कर देता हूँ तो आपको ये चीज़ समझ में आनी चीज़ आपको ये चीज़ समझ में आनी चीज़ ए कि हमारे पास ये देख रहो ये linkage है मतलब क्या हुआ कि capital A और D same chromosome पे ये linkage है तो आपको ये clear होना चीज़ ए कि number of factors number of factors जादा होते है factor या gene is more than number of chromosome तो एक chromosome पर एक से जादा जीन होगी on one chromosome on one chromosome एक से जादा जीन होगी देखो बिटा on one chromosome more than one gene more than one gene एक से जादा जीन होगी तो इस चीज़ को मैं क्या बोल देता हूँ linkage बोल देता हूँ this is linkage ये linkage है क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं है सोचो दिमाग लगाँ तो linkage क्या होता है number of factor number of chromosome से जादा होते हैं इसलिए एक chromosome पर अगर एक से जादा प्रेजेंट होंगे जैसे इस chromosome पर ये दो प्रेजेंट है इसे linkage कहते हैं तो linkage को simple भासा में बोलेंगे what is meaning of linkage तो हम लिखेंगे genes are physically linked genes genes कौन सी capital A और B are physically linked physically समझ में आता है एक साथ present है physically linked and present on same chromosome present on same chromosome same chromosome पे present होंगे जरा समझो इस बात को same chromosome पे present होंगे जैसे कि यहां मालोग capital A बना दिया यहां small a है capital B small b तो इस चीज को linkage कहा रहा है अब linkage का फरक क्या पड़ेगा ध्यान से देखो अब मुझे बताओ अगर मैं यहां capital A यहां small a बनाओ यहां capital B small b बनाओ यह दिख रहा है आपको देखो ध्यान से क्या यह linkage है नहीं this is no linkage तो हम अगर law of independent assortment अप्लाई करें मतलब इसका segregation इसके segregation पे depend ना करें तो capital A small a मालोग यह capital A है ठीक है इसके साथ capital B भी आ सकता है और capital A के साथ small b आ सकता है small a के साथ capital B और small a के साथ small b यह क्या बने gametes बने तो gametes में कितने combination बने चार अलग अलग combination बने क्या मेरी बात समझ में आ रही है की नहीं हाँ सर्थीक है तो यह जो case है अगर हम बात करें आपको कहें what is effect of linkage तो मैं कह रहा हूँ कि यह वो case है जिसे आप independent assortment कहते हो तो independent assortment का मतलब है linkage नहीं है अलग लग chromosome पे है तो उस case में capital A के साथ capital B और capital A के साथ small b small a के साथ capital B और small a के साथ small b तो gametes में हमारे पास कितने combination बन जाएंगे चार क्या मेरी बात समझ में आई है के नहीं बोलो क्या मेरी बात समझ में आई है जल्दी बता दो हाँ ठीक है बढ़िया अब देखो अब अगर मैं इसको linkage कहता हूँ capital A को लिखता हूँ यहाँ small a और यहाँ capital B और यहाँ small b अब देखो इस A और B का सर्फ दो combination बने इसका मतलब यह हुआ linkage क्या करता है linkage decrease करता है decrease different combination तो सबसे पहले एक basic बात समझ में आ गई कि linkage का क्या effect होगा सबसे पहले तो linkage समझो हाना सबसे पहले linkage समझो क्या होता linkage का मतलब same chromosome पे होना उससे होगा क्या अगर linkage नहीं है तो independent assortment हो रही है और linkage है तो combination घट जाते है घट कैसे गए linkage नहीं होगी तो 4 combination देख रहे हो और linkage मतलब है तो 2 combination इस बात में doubt नहीं रखेंगे ये मैंने main point बता दिया अब हम क्या करेंगे linkage को पढ़ने के लिए मैं आपसे एक सवाल पूशता हूँ अगर आपसे कोई कहे कि gamit और zygote में से किसका phenotype बनता है आपको होगे सर्फ जाइगोट का तोगी zygote ही plant बनाएगा उससे phenotype बनेगा gamit का phenotype नहीं बनता है तो यहां तो मैं gamit देख रहा हूँ न तो क्यों न हम phenotype के through linkage को पढ़ें मतलब मेरी बात का meaning क्या है simple meaning यह है कि linkage को पढ़ने के लिए हम cross use करते हैं मैं आपको linkage को पढ़ाने के लिए simple test cross दिखाऊंगा उसके result से आपको idea लग जाएगा में क्या बात कर रहा हूँ क्योंकि अगर आप gamit दिखोगे तो gamit से यह तो समझा रहा है कि linkage होने से combination देखो कम बन रहे यह बात clear है लेकिन gamit अपना expression करते ही नहीं है expression कौन करता है zygote तो linkage को पढ़ने के लिए क्यों न हम एक cross की पढ़ाई करें तो cross जो है मैं आपको दिखाऊंगा test cross के थूरू मैं आपको linkage दिखाऊंगा कि क्या हो रहा है बहुत ध्यान से देखेंगे यह कुछ चित्रकारी हमने अलड़ी करी हुई है ताकि समय सेव कर सके तो इसको जड़ा समझते है बहुत ध्यान से देखें यह पहला case है जिसमें linkage नहीं है यह आपको दिख रहा है मैंने यहाँ लिखा है no linkage यहाँ ध्यान दोना बस ठीक है अब मैंने इसको tall round लिखा है tall round और यह heterogigas tall round है इसको dwarf wrinkle से cross करा रहे है कौन सा cross है सर यह test cross है यह क्या है test cross है अब मैंने लिखा linkage नहीं है तो आप देखो क्या होगा capital T और यहाँ पर small t capital R और small r तो यह मैंने इसको दिखाया है इसको tall round को ऐसे दिखाएंगे दिखाएंगे कि नहीं बताओ इस तरीके से दिखाएंगे अब मुझे बताओ इसके gamits क्या बनेंगे इसके gamits बनेंगे T, R T के साथ small r मतलब T के साथ r और T के साथ small r small t के साथ capital R small t के साथ small r यह gamits बन गए बताओ clear है कि नहीं यह gamit बन गए यह देख रहो homojagous है इसका एक ही gamit possible है small t, small r इसका सिर्फ यही gamit possible है तो सम्मे मैंने यह भर दिया multiply करते हो तो यह सारे zygote है अब यह कैसे दिखेंगे सुनना द्यान से यह मेरे पास tall round दिखेगा हाँ सर यह tall round है यह वाला कैसा यह दोनों देखते हैं और यह क्या है dwarf wrinkled अब मैं आपको एक चीज जड़ा बताऊंगा उसको बहुत ध्यान से देखना यह वाला अब कैसा दिखेगा tall wrinkled और यह कैसा दिखेगा dwarf round हाँ सर यह समझ में आ रहा है अब बहुत ध्यान से सुनो जो मैं बाते करने वाला हूँ आपसे बहुत ध्यान से सुनो मेरे पास यह tall round है यह चार तरह की प्रोजनी आ गई मैंने इसको cross करा इस से मैं आपसे अब एक बात कहता हूँ देखो इन दोनों को tall round को और dwarf wrinkled को यह इसके जैसे है तो इन्हें हम नाम देते है parental इन दोनों को हम क्या नाम देंगे parent जैसे है क्या नाम देंगे parental parent जैसे है यह भी parental है यह भी parental है अब खुद देख लो यह tall round है तो यह tall round है यह dwarf wrinkled है यह parent जैसे है लेकिन अगर आप देखो tall के साथ wrinkled आ गया और round के साथ dwarf आ गया यह देख रहो तो इनको हम नाम देते हैं recombinant ठीक है इनको हम क्या नाम देते हैं recombinant हाँ सर यह बात समझ में आ रही है तो मैंने यहाँ पर parental और recombinant आपको दिखा दिए यह मेरे पास parental है this one this one parental और यह दोनों मेरे पास क्या है recombinant है क्या मेरी बात समझ में आ रही है आपको तो मैंने आपको कहा है कि माल मों linkage नहीं है तो ये कितने बनेंगे total कितने बनेंगे चार total ये कितने बनेंगे विटा चार और चारो इस ratio में है 1 is to 1 की ratio में है तो मुझे बताओ tall round और dwarf रिंकल जो parental है वो कितने है सर्फ parental कौन से है tall round और ये है कितने हैं, दो होंगे कितने में से, टोटल चार में से, आप मिर को देखो ये एक बना, ये एक बना, एक बना इसको parental बोला इसको parental बोला, इन दोनों को क्या बोला? recombinant बोला तो parental total कितने हो गए, 2.4 में से 50% और recombinant कितने होगए सर री कॉंबिनेंट भी हो गए दो भाई चार और ये भी कितना आ गया 50% चीक है तो आपको यहाँ पर ये समझ में आ रहा है कि मैं टैस क्रॉस के तुरू लिंकेज पड़ रहा हूं मैंने टॉल राउन को ड्वार व्रिंकल से क्रॉस करा और लिंकेज नहीं है हाँ सर ठीक है तो हम यहाँ पर यह कह रहे हैं observation क्या है हम यहाँ पर यह कह रहे हैं कि यदी linkage नहीं है और independent assortment होती है तो 50% parental और 50% recombinant आते हैं इसका नया combination सहिए सर आगे अगला case बताओ देखो अब आपसे कह दिया जाए linkage है linkage होने का मतलब capital T और small t capital R और small R यह एक ही chromosome पे हैं ठीक है तो इसकी वज़े से gamets क्या बनेंगे T R बन जाएगा और small t small R बन जाएगा इसके दो ही gamet बनेंगे क्योंकि linkage है सही है independent assortment नहीं होगी और इसके gamets क्या आगई यह किसके बेटा इसके gamets यह आगए और इसके gamet T R और यह आगए तो मैंने यहाँ पर देखा कि यह चीज क्या आगए tall round और क्या आगए dwarf rinkled अब अचानक मुझे यह समझ में आया कि यहाँ तो 4 तरह के आ रहे थे हैं यह दो ही तरह के आ रहे थे तो एक चीज मुझे समझ में आई कि जब linkage होता है और यह दोनों देखो कैसे parental तो यहाँ पर जो parental आए वो कितने percent आये 100% आये और recombinant कितने आ गए बेटा recombinant आ गए 0% तो मेरे दिमाग में एक बात समझ में आयी मेरे दिमाग में यह समझ में आया कि यदि linkage नहीं होती है तो parental और recombinant की संख्या बराबर होती है लेकिन जब linkage होती है तो वो नए combination बनने नहीं देता जैसा हमने gamit में देखा था उस वजए से parental की संख्या बढ़ जाती अभी हम 100% देख रहे हैं फिर आगे देखेंगे exactly क्या situation है पर मुझे एक basic idea लग गया what is linkage genes are present on same chromosome और जब linkage होती है तो उससे होता क्या है कि वो same chromosome पर present होते है उससे क्या होगा अगर linkage नहीं है तो independent assortment होती है और parental क्या होते है parent जैसे वो और recombinant 50-50 आगए अब यहाँ पर linkage present है और उस वजए से parental combination बढ़ गए कितने बढ़ गए 100% और recombinant कितने आगए 0% इसका सीधा मतलब यह है कि linkage decrease करती है recombinant यह पहली मेरी observation है जो आपको समझानी चाहिए linkage decrease recombinant इनको decrease करती है अब मैं आपको यह समझाओंगा ध्यान सुनेंगे मैं आपको यह समझाओंगा कि nature जो होती है वो variation चाहती है nature क्या चाहती है variation नेचर को पता है linkage होती है तो nature क्या ऐसे ही छोड़ देगा नई nature ने एक तरीका evolve किया कि क्योंना recombinant बढ़ाए जाए उसका एक तरीका होता है crossing over मेरी बात समझो ध्यान से linkage एक natural चीज है क्योंकि number of factor और chromosome की संख्या में अंतर है जादा कौन है chromosome या factor अगर एक से जादा factor एक chromosome पे है तो linkage का होना compulsory है सही है ठीक है पर nature चाहती है variation नहीं तो adaptation कैसे होगी तो nature ने एक तरीका evolve किया जिसे हम कहते है crossing over जिसे हम क्या बोलते है crossing over बोलते है crossing over क्यों करती है nature variation लाने के लिए तो ज़राद देखते हैं कानी में twist देखो मैं आपको समझाऊंगा what is crossing over सबस chromosome बनाए है मैंने यह homologous pair है अब आपको इतना पता जरूर होना चाहिए कि जब आप cell cycle पढ़ते हो तो cell cycle में यह G1 phase होता यह S होता यह G2 होता यह M होता है तो G1 phase का chromosome ऐसा होता है जो मैंने यह draw किया यह G1 phase का chromosome है ठीक है यह किसका chromosome है बिटा G1 phase का chromosome है ज्यान देना बिटा इस बात को, यह G1 phase का chromosome है, यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक gene लिख दी मालोग capital T और यहाँ पर लिख दी small t यहाँ capital R और यहाँ पर लिख दी small r, इसमें कोई doubt है सर ने, G1 phase में chromosome ऐसे दिखते हैं लेकिन S phase में जब DNA डबल हो जाता है, तो G2 phase के chromosome ऐसे दिखते हैं, जहाँ पर इसकी एक और copy साथ में बन जाती है मतलब क्या हुआ, capital T capital T, और यहाँ पर क्या आजाएगा, capital R, capital R तो इसकी copy बन गई ठीक है, ऐसे यहाँ पर small t, small t, और small r, सरी एक second change करेंगे हलका सा बदलाओ हाँ, यहाँ capital R आएगा न बिटा देखो, यहाँ capital R आएगा यहाँ small t, small r और इसकी copy small t, small r अब आप ध्यान से सुनो यह और यह आपस में क्या है sister chromatid है what is sister chromatid पहले सबसे पहले तो यह समझो बिटा, G1 phase में यह दोनो homologous pair है G2 phase में मेरे पास क्या हो जाता है double हो जाता है, तो यह वाला कौन सा phase है, G2 phase, तो S phase यहाँ लिख दूँ arrow पर और इसको मैं कौन सा phase लिख दूँ G2, तो G2 में यह एक chromosome है पूरा देखो यह जो एक centromere है न यह वाला इस पर, यह एक chromosome है तो यह एक chromosome पे एक chromated ये, दूसरा chromated है, एक chromated ये दूसरा chromated है, अब कि G1 phase में जो भी chromosome है, link is दिख रहा है आपको हाँ दिख रहा है उनकी copies बन जाती है और ये दोनों को sister chromatid कहते है crossing over क्या होता है ये वाला इसके साथ sister है देखो इसका ये sister है इसका ये sister है क्योंकि common centromere पर इस वाले centromere पर ये दोनों है इस वाले पर ये दोनों है इन वाले को कहते है non-sister chromatid तो non-sister chromatid के बीच में packetine stage में miosis one के packetine stage में miosis one में pro phase one में miosis one के packetine में crossing over होते है किसके बीच में होगी non-sister के में इसका इसके साथ crossing over होता मतलब क्या हुआ ये वाला part इसके साथ exchange हो जाएगा देखो ऐसा कुछ जैसे मालो यहां capital T है तो यहां capital R था यहां capital T था यहां small T था यहां small T था यहां small R था तो यहां capital T के साथ यह capital R था और यहां small R था तो मैं यही चीज़ आपको समझा रहा हूँ यह वाला part और यह वाला part आपस में exchange हो रहा है तो किसके बीच में हो रहा है non-sister के बीच में sister कौन सा यह दोनो sister है साथ यहां क्या आ गया? Small R आ गया, यहां Small T, Small T, यहां Small R है पर यहां क्या आ गया? Capital R आ गया, अब अगर आप ध्यान से देख सको, अगर Crossing Over नहीं होती, मेरी बास सुनो, इनको ले लो, अगर Crossing Over नहीं हुई होती, तो इसमें Gamets कौन से बनते देखो, यह TR एक बनता, यह वाला T और R और T और R यह वाला एक बनता, और Small T स्मॉल R, Small T स्मॉल R, दो ही टाइप के बनें न, एक टाइप यह हो गया, एक टाइप यह हो गया, अगर No Crossing Over होती, आपको समझ में आ रहा है, अगर No Crossing Over होती, तो ऐसा होता, छीक है? No Crossing Over होती, तो ऐसा होता, लेकिन Crossing Over होने की वज़ smaller तो आप अगर ध्यान से देखो ये नए combination बन गए के नहीं तो आपको ये चीज़ समझ में आनी चाहिए कि भई nature कहती है देखो nature कहती है कि भई अगर मेरे पास linkage है तो नए combination decrease हो रहे है क्या linkage को overcome करने का तरीका है हाँ crossing over वो कब होती है miosis one के packetine में होती है तो crossing over का meaning है exchange exchange of genetic material किसके बीच में exchange of genetic material किसके बीच में between non sister chromated non sister chromated के बीच में क्या मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं non sister chromated के बीच में जो exchange हो रहा है उसे हम क्या बोल रहे है crossing over बोल रहे है क्या ये चीज clear हो गई समझ रहे हैं इस बात को इनके बीच में हो रहा है अगर crossing over होती है ध्यान सुनेंगे अगर crossing over नहीं होती तो मेरे पास कितने combination बने सरजी दो ही बने एक ये देखो ये दोनों एक ही तरह है कि ये दोनों तो एक और दो बने लेकिन अगर crossing over हो रही है तो चार बन रहे हैं जिसमें ये बीच वाले दोनों नहे है तो simple भासा में ये समझ में आया कि जैसा result independent assortment से आता है वो result किस से आता है crossing over से लेकिन अभी भी एक बात है जो आपको बतानी जरूरी है वो जरूरी बात आप देखेंगे द्यान से देखें बटा वो जरूरी बात आप देखें देखो ये आपको दिख रहा है कि मैंने दो अलग-लग chromosome बना रखें अहां सर्थ बना रखें आपको दिख रहा है कि T और R link gene है ये देखो पहले chromosome देखो T, T ये दोनों sister chromatid है ये और ये sister है ये और ये sister है ये और ये non-sister है non-sister अगर आप देखो ध्यान से इनके बीच में T और R के बीच में distance जादा है T और R के बीच में जादा distance है और B के बीच में distance कम है, ध्यान से देखो, इसमें less distance है, A और B के बीच में less distance है, अब मेरी बात समझना, what is crossing over, ये वाला part, देखरो, इन दोनों के बीच में और इन दोनों के बीच में exchange होना है, ठीक है, समझो इस बात को, मतलब क्या हुआ, crossing over का मतलब है, इसके बीच में और ऐसे cut लगना है, पर आपको ये चीज़ समझ में आना चीए, cut किस के बीच में लगना है, capital T, capital R, small t, small r के बीच में ऐसे cut लगना है, तो अगर distance जादा होगा, आप देखो, अगर distance जादा होगा, तो chances जादा है न, cut लगने के, मतलब exchange होने के, अगर distance कम होगा, तो crossing over के chance कम ह जाएंगे, ये बात समझ में आरी है, भी, crossing over एक by chance event होता है, वो कहीं से भी हो सकता है, मुझे बताओ, अगर मैं ये वाला part exchange कर लूँगा, तो क्या कोई फर्क पड़ेगा, नहीं, फर्क तब पड़ेगा, जब exchange यहां और यहां के बीच में हो, ये चीज़ क्लियर है, मैं भी चीज़ आपको समझा रहा हूँ, कि जितना जादा distance होगा, उतनी जादा chance है, crossing over के, किसके बीच का distance, इसके और इसके बीच का, क्योकि बीच में से cut लगने के chances जादा हो जाएंगे, तो जितना जादा, जितना जादा, more is distance, more chance of crossing over, उतनी जादा chance होगे, crossing over के, और उतना जादा उतना जादा recombinant बनेगा more recombinant form मतलब मैं आपको ये समझा रहा हूँ बिटा मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि link gene में जितनी दूरी जादा होगी तो exchange इनके बीच में मालो मैं randomly काटता हूँ तो यहाँ इनके बीच में कट लगने के chance बढ़ जाएंगे मैं randomly काटता हूँ मालो यहाँ कट लग जाए तो हो गए नहीं कुछ तो less is distance less chance of crossing over अगर कम chance है crossing over के तो क्या आप ये समझ पा रहे हो less recombinant बनेंगे हाँ सर ये बात समझ में आ गई ये बात समझ में आ गई अब इन बातों को summarize करते हैं जितना मैंने बताया पर आपको मोटा मोटा एक बात समझ में आ गई what is linkage genes same chromosome पे होती है अगर ऐसा होता है तो recombinant घड जाते है recombinant को बढ़ाने के लिए मुझे crossing over करनी पड़ती है crossing over किसके बीच में होती है non sister chromatid के बीच में और ये एक by chance event होती है chance अगर distance जादा है तो cut लगने का बीच में से क्या जादा है chance जादा है और chance of crossing over high होता है अगर distance कम है तो chance of crossing over क्या होता है कम होता है क्या ये बात आपके दिमाग में बैठी के नहीं, मुझे बताओ, सोचो इस बात को, तो chance of crossing over क्या होगा, high तब होगा, जब distance जादा होगा, और उतने जादा क्या बनेंगे, recombinant बनेंगे, क्या ये clear बैठ गया, अब आओ जरा, चीजों को summarize करते हैं इस तरीके से, ध्यान से देखना बैठा, ध्यान से देखना, अब मैं यहाँ पर आपको ये clear कर रहा हूँ, देखो, मैं आपको ये clear कर रहा हूँ, कि आपने तीन केसी समझे, तीन केसी समझे, ध्यान से समझना बैठा, आपने तीन केसी समझे, सबसे पहला case आपने समझा कि linkage नहीं है linkage absent अगर linkage नहीं है तो क्या होती है independent assortment उस case में parental कितने आते हैं 50% और recombinant कितने आते हैं 50% यहां तक समझ में आ रही है ठीक है अब यह चीज हमेशा याद रखो यह maximum value है recombinant की इससे जादा recombinant नहीं आ सकते हैं फिर हमने कहा आपको कि linkage present है अगर linkage present है और उस case में chromosome इतने जादा समझो ध्यान से linkage present है और इतना जादा close है genes कि उनके बीच में crossing over हो ही नहीं सकती मतलब क्या हुआ मैंने क्या किया यहाँ पर capital A लिखा यह capital A होगा यहाँ पर मालो capital B और capital B लिख दिया मैंने आपको कहा कि यह इतनी जादा पास है gene कि crossing over इनके बीच से होई नहीं रही है तो linkage present है और अगर no crossing over हो अगर crossing over ना हो उस case में parental parental आते हैं बेटा 100% और recombinant आते हैं कितने 0% मतलब कोई recombinant आएगा है नहीं कैसे आजाएगर recombinant तो crossing over होई नहीं रही है तो आपको यह चीज clear होनी चाहिए ध्यान से सुनो बेटा आपको यह चीज clear होनी चाहिए कि recombinant की maximum value 50 है और minimum value 0 है अब आप समझो कि crossing over हो रही है ध्यान सुनेंगे linkage present है linkage present है और crossing over हो but crossing over का chance किस पे depend होगा chance depend on chance depend on किस पे depend करेगा chance बताओ जल्दी से chance depend on हाँ बताओ जल्दी जल्दी बताओ chance depend on distance दूरी पे तो अगर आप समझो जितनी जादा दूरी होगी समझो ध्यान से जितनी जादा दूरी होगी जैसे मालूम मैं दो केस दिखा देता हूँ आपको दो केस दिखा देता हूँ यहाँ देखना आप ऐसे हैं दो अलग अलग रूमोजों में यहाँ देखो यहाँ मालो A रग दू यहाँ B रग दू यहाँ capital A capital B यहाँ small A small B small A small B ध्यान से तुनेंगे जितनी जादा दूरी हो समझना, जितनी जादा दूरी हो, जैसे ये दूरी, ये दूरी जादा है, इसके और इसके बीच की, जितनी जादा दूरी होगी, उतना जादा, उतना जादा क्या होगा, चांस होगा, जैसे माललो, यहाँ पर दूरी यहाँ बना देते हैं, यह देखो जरा, माललो, यहाँ द जादा distance होगा उतने जादा chance होगे तो मैं क्या लिखूंगा parental जो आएगा देखो parental जो होगा बिटा ये minimum value है 50 तो parental जो आएगा वो कितना आएगा देखो parental आएगा वो जादा होगा देखना इसीच को समझना इससे क्या होगा parental आएगा more than 50% और less than 100% और जो recombinant आएगा वो more than 0 आएगा और less than 50 आएगा मेरा point सिर्फ ये है कि अगर independent assortment होती है best case है जिसमें recombinant maximum आते हैं और ये worst case है जिसमें recombinant 0 आते हैं तो अगर आपसे कोई कहे कि maximum value recombinant की कितनी है 50 और minimum कितनी है आपसे कोई कहे recombinant की सर्फ 0 तो इसका मतलब recombinant इसके बीच में ही तो आएगे minimum और maximum के बीच में और वो किस बात पर depend करेगा chance of crossing over पे तो जैसे मैं आपको 2 value दे दूँ मैं कहूं कि मेरे पास मालो एक case में recombinant 15% आ रहे हैं और दूसरे case में 20% आ रहे हैं अब इन दोनों में किसका 20 होगा इस वाले का इस वाले का इस वाले का इसका नीचे वाले का क्योंकि distance जादा है न ये चीज़ समझ में आ रही है तो recombin की value 50 से कम होगी 0 से जादा होगी और वो किस बात पे depend करेगी कितना distance है जितना जादा distance होगा link gene में उतने जादा recombinant आएंगे पर 50 को पार नहीं करेंगे क्योंकि 50 maximum value न अगले क्रोमोजोम पे होना ये समझ में आ रहा है कि नहीं recombinant किस बात पे निर्भर करेंगे जितना जादा distance है क्योंकि chance बढ़ जाएगा तो जितना जादा distance है आप इस चीज़ को ऐसे बना लो अब इस चीज़ को आप ऐसे बना लो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपके पास क्रोमोजोम है देखें ग्यान से अगर आपके पास ये क्रोमोजोम मैंने बना लिये देखो इस आपने क्या किया मालो ये distance बना दिया ठीक है ये distance बना दिया और दूसरा आपने ये बना दिया आप मुझे खुद से बताओ खुद से सोच के बताना अपनी दिमाग में सोचोगे तो बताओगे कैसे चैट में ये मालो A है B है ये A है ये B है यह small a है small b small a small b मैं आपको recombinant की value दे रहा हूं मालो 15% और मैं दे रहा हूं recombinant की value 20% अब इसमें distance जादा है तो chance of crossing over जादा है तो 20% recombinant इसका होगा और recombinant 15% इसका होगा मैंने आपको value दी है ऐसे तो इसका मतलब यह होगा कि recombinant की maximum value कितनी हो सकती है वो हो सकती है 50% और उसे हम क्या बोलेंगे independent assortment independent assortment में आ सकती है मतलब अलग-अलग chromosome पे है और recombinant की minimum value कितनी होगी 0% उसे हम complete linkage कहते हैं ऐसी linkage जिसमें कोई crossing over नहीं होगी no chance of crossing over no chance of crossing over क्या ये बात समझ में आई हाँ सर ये ठीक लग रहा है और recombinant वैसे किसके बीच में आता है 0 to 50% के बीच में आता है इसका मतलब उसे कहते हैं incomplete linkage what is incomplete linkage linkage है पर crossing over होगी और वो भी किस बात पे depend करेगी distance कितना है ये clear है तो मुझे कहीं न कहीं एक बात समझ में आई मुझे ये समझ में आया कि कहीं न कहीं linkage जो है मतलब how close genes are ये क्या है increase करता है parental ठीक है अच्छा इसका मतलब ये हो गया कि linkage जो है हमारे पास linkage is inversely proportional to recombinant linkage किसके inversely proportional है recombinant के inversely proportional है क्या ये चीज़ समझ में आ रही है आपको जल्दी सोचो ये चीज clear है कि नहीं बताओ तो linkage is inversely proportional to recombinant ये चीज clear है सही है तो linkage का मतलब है ध्यान सुनेंगे linkage का मतलब है कि linkage is inversely proportional to recombinant linkage मतलब gene कितनी पास है तो parental बढ़ जाएगा तो क्या decrease होगा recombinant decrease होगा क्या मेरी बात समझ में आ रही है हाँ सर ये ठीक लग रहा है अब मैं जो अगली बात आपको बोलने जा रहा हूं वो बहुत important है अब मुझे बताओ अगर मैं आपसे लिखूँ more is distance between link gene जितना जादा distance होगा link gene में more chance of crossing over more chance of crossing over और more percentage of recombinant क्या ये समझ में आई के नहीं बताओ सोचो जितना जादा link gene के बीच का distance होगा उतने जादा chance होगे crossing over के और उतने जादा क्या होगे percentage of recombinant होगा उतनी जादा percentage होगी recombinant की मतलब ये है कि आपने कुछ समरी दिमाग में बिठानी है सबसे पहले what is linkage same chromosome पे होना linkage अगर है और crossing over ना हो complete linkage 0% recombinant linkage है crossing over हो रही है recombinant बढ़ेंगे पर एक limit है recombinant बढ़ने की maximum कितना जा सकता है 50% तक उसको पार नहीं कर सकता सही है कही ना कही मुझे ये समझ में आया कि जितना जादा distance है जितना जादा हमारे पास distance है link gene के बीच में जितना distance बढ़ाओगे उतने जादा chance होंगे crossing over के और उतना जादा recombinant बढ़ेगा इस चीज को use किया है एक scientist ने जिनका नाम sturdy went है आप समझो ध्यान से जिनका नाम sturdy went है sturdy went कौन थे student of Morgan sturdy went कौन थे बिटा क्या नाम था ये ये student of Morgan थे ये student थे Morgan के clear है कि नहीं इन्होंने क्या किया कही ना कहीं क्या किया बिटा ध्यान सुनेंगे distance between link gene को distance between link gene को relate किया percentage of recombinant से इन्होंने बोला कि मालो बई जितना जादा distance है उतने recombinant बनेंगे उन्होंने बोला कि मालो 8% recombinant है तो मैं क्या करता हूँ distance निकाल लेता हूँ मालो मैं यहां कड़ा हूँ आप वहां कड़े है absolute distance मालो मैं 5 meter बोलता हूँ क्या मैं relative distance निकाल सकता हूँ तीन लोग खड़े हैं इसके इसके बीच का जो distance है उसको इससे compare कर ले तो इन्होंने क्या किया इन्होंने कहा कि एक परसंट री कॉंबिनेंट को इन्होंने एक सेंटी मॉर्गन का distance कहा सोचो इस बात को दिमाग लगाओ तो कहीना कहीं study event जो है जिनका जो student of मॉर्गन थे उन्होंने distance between link gene के बीच में निकाला जैसे कि माल लेते हैं यह हम chromosome बना लेते हैं यहाँ पे मैंने A gene लिखी यह B gene लिखी इसमें 5% recombinant आएंगे मतलब क्या हुआ कि इनमें crossing over होने के chance कितने 5% तो जो 5% recombinant है उसको उन्होंने नाम दिया 5 centi morgan 5 centi morgan की unit ऐसे माल लो B और C है इसके बीच में 15% है तो B और C के बीच में माल लो 15% recombinant को उन्होंने 15 centi morgan का नाम दिया क्या यह बात सोच पा रहे हो दिमाग लगाओ इसमें यह क्या दिमाग में बैठ रही है बात बिल्कुल बैठ सकती है तो कहीं ना कहीं percentage of recombinant की दूरी पे depend कर रही ना उसको हम किस से लिख रहे है centi morgan unit से लिख रहे है और इसके direct question आ जाते है आपको क्या करेगा A और B की distance देगा और B C की देगा फिर A C की निकालने के लिए गएगा पर यह distance क्या है relative है इसकी मदद से एक map बनाए जाते हैं कि ख्रोमोजोम पर gene कहां कहां पर है उसे linkage map करते हैं कहते हैं और वो human genome project में starting में use होता है clear है कि नहीं सही है अब हम linkage में एक बहुत important चीज जो discuss करेंगे अब मुझे बताओ क्या आपको यह सारे points clear हुए फिर मैं आपको वो cross बता रहा हूँ जो draws of इलाका है ठीक है सबसे पहले देखो genes are ध्यान देंगे genes of different locus देखो ध्यान से देखो two genes of different locus on same chromosome उसे linkage कहते हैं आपको खुद करना है due to linkage different combination of gamut increase or decrease खुद करना इसको increase or decrease in case of absence of linkage अगर linkage नहीं है तो क्या होती है याद है independent assortment independent assortment होती है ठीक है independent assortment में parental कितना आएगा बताओ जल्दी parental फिल करोगे आप यहाँ पर parental आएगा कितना 50% recombinant 50% और linkage को हम कैसे overcome कर सकते हैं मतलब linkage को कैसे हटा सकते हैं क्या लिखूंगा मैं बताओ crossing over इनको आप खुद से answer करनी की कोशिश करना पहले ठीक है पहले खुद करना फिर देखना chance of crossing over किस पे depend करेगा distance between link gene पे linked gene पे if gene is so closely linked so crossing over then it is complete linkage complete linkage में crossing over नहीं होगी तो parental कितना आ जाएगा 100% और recombinant 0% पढ़ो और answer करो खुद से recombinant is directly proportional to distance between link gene distance between linked gene और यह यह proportional है chance of crossing over यह इससे प्रपोशनल है recombinant percentage directly linked to chance of crossing over है ना यह चीज़ समझ में आ रही है बिटा अब मुझे बताओ recombinant 0 कब होगा और यह कब 0 होगे देखो यह कौन सा case है खुद लिखो यहाँ पर और यह कौन सा case है यह लिखो ठीक है और parental किसके बीच में आएगा यहाँ लिखना और यह recombinant अब हम discuss करेंगे आपका वो जो आपका NCIT में cross दे रखा न ड्रोसोफिला वा उसको discuss करते है चलिए बटाफटाफट से हम लोग cross देख लेते हैं ड्रोसोफिला पे कि क्या हमें बनाना है तो सबसे पहले मैं आपको यह clear कर देता हूँ कि जो Morgan ने ड्रोसोफिला पे काफी सारे dihybrid cross किये थे similar to mendalian cross आप NCIT की पहली line देखेंगे इस topic की तो यही लिखा हुआ है कि Morgan ने काफी सारे dihybrid cross किये थे जब हम dihybrid cross की बात करते हैं इसका मतलब दो trait या दो character एक साथ लिए थे दूसरी बात यह है बिटा ड्रोसोफिला में टोटल आठ क्रोमोजोम होते है और Morgan ने बताया था कि काफी सारी trait x क्रोमोजोम जैसे male में एक x क्रोमोजोम है female में दो x क्रोमोजोम पर भी present होती है तो क्योना हम उस cross को देखते हैं जो NCIT में दिया हुआ है दो cross बने में उसे हम देख लेते हैं सबसे पहले आपको यह समझना पड़ेगा कि ड्रोसोफिला में male में मेरे पास टोटल आठ क्रोमोजोम है और male हमारे पास x y है और female में भी 8 क्रोमोजोम है और female में 2 x क्रोमोजोम होते हैं यह चीज़ समझ में आ रही है तो Morgan ने clearly बोला था कि काफी सारे dihybrid cross कराए और उन्होंने बताया कि X chromosome पे trait होती है NCRT ने कौन सी trait X chromosome पे दी है उसे देख लेते हैं तो देखे ध्यान से जो X chromosome पे दी हैं तीन character X chromosome पे बना रखे हैं ध्यान से देखना बिटा तीन character X chromosome पे बना रखें NCRT ने पहला character है कि ड्रोसोफिला का body color कैसा है ध्यान से जोने body color यहां बना रखा है दूसरा character बना रखा eye color यह भी X chromosome पे है और तीसरा character बना रखा wing का size एक तरीके से तो तीन character X chromosome पे draw कर रखें किसने? Morgan ने draw मतलब X chromosome पे हम ले रहे हैं तो दूसरा आपको यह समझ में आना चाहिए बिटा हम जैसे capital T और small t symbol यूज करते हैं ठीक है? इसमें एक dominant के लिए होता है एक recessive के लिए होता है ऐसे ही क्या होता है बिटा? जैसे माल लो मैं eye color में w लिखता हूँ white eye के लिए तो अगर यह white eye recessive है यह white eye क्या है? recessive है तो dominant को दिखाने के लिए w plus लिखते हैं यह dominant होता है इसे wild type b कहते हैं तो एक तरीका यह होता है symbol का wild type b कहते हैं तो w recessive दिखा रहा है तो w plus क्या दिखा रहा है बिटा? उसका dominant form दिखा रहा है यह एक तरीका होता है दिखाने का तो मैं यहाँ पर यह दिखा रहा हूँ कि body color में recessive का example देखो यह body color लिखा recessive का example yellow body है तो yellow body को अगर मैं symbol लिख रहा हूँ तो y लिख रहा हूँ तो dominant में क्या आ जाएगा बिटा y plus आ जाएगा तो यह किस के लिए brown body के लिए तो जो x chromosome लिया न उसमें मालो तो body color दो हो गए कौन कौन से yellow body y से लिख रहे है brown body y plus से लिख रहे है यह बात समझ में आ रही है brown body किस से लिख रहे है y plus से लिख रहे है clear है कि नहीं अब आज ओ ज़रा eye color की बात कर लेते है eye color में हमने white eye जो है वो recessive है white eye क्या है recessive उसको w से लिख रहे है तो जो dominant है जिससे dominant या wild type कहते है वो red eye है समझ रहे हो तो body color eye color तो body color के दो character होगे yellow body brown body yellow body के ऐसा है y और brown body है y plus eye color में red eye white eye तो w plus जो है red eye है और white eye है w wing size में बिटा मेरे पास miniature miniature होता है छोटा तो miniature wing इसको मैं अगर w से लिखूँ sorry m से लिखूँ तो m plus क्या होगा normal wing तो ये मेरे पास तीन character जो थे जो Morgan ने study के आपकी NCRT में वो x chromosome पे कौन-कौन से body color उसकी ये दो form होगी eye color और wing size अब मैंने आपको का कि Morgan ने काफी सारे die hybrid cross बनाए थे ठीक है दो die hybrid cross आपकी NCRT में दे रखे तो पहले cross में क्या किया है उसने body color और eye color को लिया है cross one में ध्यान से सुनो बिटा NCRT में जो दो cross दे रखे cross one में उसने body color को और किसको लिया है eye color को लिया है इसको cross कराया है अब body color और eye color को साथ लेकर उसने cross कराया मैं कह रहा है दोनों को साथ लेकर उसने cross कराया eye color और body color को यहां तक समझ में आ रही है eye color और body color को साथ लेकर इसने cross कराया अब मेरी बात समझना ध्यान से जब body color और eye color को साथ लिया है तो उन्होंने क्या किया सबसे पहले recessive female लिया recessive female लिया उसको cross कराया dominant male से अब मैं आप से ये कह रहा हूँ कि मुझे बताओ कि अगर मुझे recessive female चाहिए body color और eye color की तो body color की recessive female क्या है yellow body और eye color में recessive क्या white eye तो जो female लिया cross one में वो क्या लिया yellow body white eye female उसको cross कराया dominant से तो वो क्या बना brown body red eye male brown body red eye male बन गया क्या ये मेरी बात समझ में आ रही है तो yellow body white eye समझ लो इस बात को yellow body white eye है इसको cross कराया है brown body red eye से ये clear हुआ के नहीं बता दो ये चीज़ समझ में आ गई बिलकुल आ गई तो ये हमारे पास क्या है cross one yellow body white eye brown body red eye से इसने cross करा दिया अब मेरी बात सुनो द्यान से सुनना मेरी बात और important point सुनो ये cross one है तो cross two जो दे रखा है वो कैसा होगा आप खुद करना cross two में देखो पहले cross में इसको और इसको साथ लिया दूसरे cross में इसको और इसको साथ लिया तो अगर आपसे कोई कहे कि cross two बताओ क्या होगा recessive female ले लो किसका recessive female eye color और wings size का recessive female तो क्या लिखोगे white eye miniature wing वाली female miniature wing उसको cross कराया है कौन से male से female है इसको cross कराया है अब देखो इन दोनों का dominant लेना है तो eye color में क्या होगया red eye और normal wing male से तो आपकी NCRT में सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा कितने character दे रखें x पे 3 एक body color eye color wing size इसमें क्या किया है पहला cross इन दोनों के बीच में दूसरा cross इसके बीच में क्योंकि कौन से cross बनाए है diahybrid cross बनाए है पहले क्या किया है पहले cross में पहले और दूसरे दोनों cross में recessive female लिया है dominant male से cross करा है recessive character कौन से ये लिखे dominant character कौन से ये लिखे आपने क्या करना है lecture pause करके एक बार इसको ध्यान से याद कर लिना dominant और recessive को फिर आप cross बनाओगे तो बहुत असानी से बनेगा कर सकते हैं हाँ सर कर सकते आगे आजाओ अर ये देखो ये female है बेटा female कैसे लिया था उसने याद है आपको female पे दो character ऐसे थे ज्यान दो female पर इस तरीके से दो थे कौन कौन सी female का क्या लिया था female में याद करेंगे दो X chromosome होते हैं female पे recessive female लेनी है तो white eye और कौन सी body yellow body yellow body white eye और ये homo-gagous female तो yellow body के लिए y लिख देंगे याँ y लिख देंगे और white eye के लिए w और w क्या ये clear है के नहीं बताओ यहां तक समझ में आ रही है जल्दी बता बिटा यहां तक clear है जल्दी बता दो एक सकिन दो बस मुझे चीक है clear है अब देखो अब इसको dominant male से cross कराएंगे किस से cross करा रहे है dominant male से cross करा दो बता dominant male चाहिए तो yellow body का dominant क्या आएगा भई y plus अच्छा देखो ये y chromosome है y chromosome पे कोई character नहीं होता ठीक है ये y है तो यहां पर होगा सिर्फ character तो यहां आजाएगा आपका y plus और यहां आजाएगा w plus अपनी ncrt chakra ये cross है तो ये कौन सी body होगी ये होगी brown body brown body dominant हाँ सा dominant है और red eye ये क्या है male है ये इसका y chromosome में ये male हो गया तो ये cross करा है अब देखो क्या हुआ इससे कितने तरह के gamut बनेगा एक तरीका कौन सा y w ये बना दिया मैंने y w बना दिया और ये वाला जो है वो इसके साथ लिख दिया y plus w plus क्योंकि देखो इस x chromosome के साथ ये जाएगा और x के साथ ये जाएगा तो सेम चीज आएगी वो ये लिख दी मैंने ये लिख दी ये दोनों क्या कौन से chromosome है x chromosome है ये x है और ये y है तो y पर character नहीं होता याद करना ये वाली trait नहीं होती तो brown body, red eye, male जो है उसको cross करा है recessive female से देख रहो ये recessive है और ये wild type बोल सकते है इसको dominant है न तो wild type बोलते है तो ये जो generation आई है ये F1 आई है अब मुझे ध्यान से बताना सोच कर आपने linkage भी पड़ा है आप मुझे सोच के बताओ अब मैं क्या करूँगा selfing मैंडल के cross में क्या करते थे selfing करते थे इसका मतलब ये male है ये हमारे पास क्या है male और ये क्या है female मैं इन दोनों को cross कराऊंगा selfing करूंगा मुझे बताओ इसके कितने gamit बनेंगे सर एक gamit X chromosome दूसरा Y तो इसके कितने gamit बन गए दो gamit बन गए हाँ सर इसके बन गए दो gamit इसके कितने बनेंगे आप खुद बताओ क्या मैं इसको ऐसे नहीं लिख सकता capital A small a capital B small b जैसे capital A कौन सा y plus ये y w plus w तो इसके कितने gamit बनते थे 4 बनते थे na a के साथ b फिर a के साथ small b small a के साथ capital b और small a के साथ small b 4 बनते थे कि नहीं बताओ ऐसे ही अगर मुझे इसके gamit बनाने हो तो सबसे पहले capital लो कौन सा y plus ले लिया ठीक है उसके बाद साथ में क्या रख दो इसका रखो y plus w plus देख रहे हो y plus w plus एक gamit ये हो गया दूसरा gamit कौन सा हो गया y w ये लिख दिया आप खुद देखो अगर मैं आपको gamit इसके दिखाऊं कैसे बनेगे ध्यान से देखना बिटा इसके अगर मुझे आपको gamit दिखाने पड़े तो मैं किस तरीके से दिखाऊंगा एक बार समझने की कोशिश करे एक सेकिन दो मुझे बस एक स्लाइड ले ले आपके लिए देखो आपके पास f1 जनरेशन आ गई बिटा ये देखो ये f1 जनरेशन आ गई अब आपको इसके gamits लिखने है gamits लिखने है आसर gamits लिखने है तो मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि भाई f1 जनरेशन ये है आपके पास सब ये है और ये है इस पे कौन-कौन से gamit है एक पे मेरे पास यहाँ y और w है यहाँ y प्लस w प्लस है ये g1 है ना g2 में इसको double कर दूँगा हाँ सब double कर सकते हैं ऐसे इस तरीके से g2 में double करेंगे तभी तो crossing over होगी अब मुझे बताओ यहाँ पर क्या है y और w y और w इन दोनों पे पता है आपको y प्लस y प्लस w प्लस w प्लस अब मैं यहाँ पर exchange करने वाला हूँ अब मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ exchange करने वाला हूँ द्यान जुनेंगे, मैं यहाँ पर क्या करने वाला हूँ एक्षेंज, मुझे बताना, मैं क्रोशिंग ओवर करूँगा यहाँ पर नॉन सिस्टर के बीच में, तो पहले तो यह दोनों गैमिट आएंगे, YW आ गया है, यह देखो YW, और यह दोनों आएंगे Y+, W+, क्या यह पे Y+, यह दा, और इस Y+, के साथ W, तो यह क्या बन गए बिटा, यह recombinant बन गए, और यह वाले कौन से बन गए, पेरेंटल बन गए, तो यही चीज मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ न, मैं यहाँ पर यही चीज दिखा रहा हूँ, चार गैमिट बनेंगे इसके, कौन कौन से बनेंगे, देख लो, चार में सबसे पहले तो पेरेंटल, Y और डबलू पेरेंटल है, Y प्लस और डबलू प्लस पेरेंटल हो गए, अब इस Y के साथ W यह recombinant है, और Y प्लस के साथ W, यह दोनों recombinant हो गए और यह पेरेंटल हो गए, अब मैं क्या करूंगा, यह कितने gamit हो गए टोटल, यह कितने हो गए जल्दी बताओ, यह कितने हो गए, थोड़ा साफ सा बना देते हैं आपके लिए, एक हो गया Y के साथ W और एक हो गया Y प्लस डबलू प्लस, फिर Y के साथ W और Y प्लस के साथ W, टोटल 4 gamit हो गए है, अब इस 4 को 2 से multiply करेंगे तो टोटल आठ प्रोजेनी आएंगी अपनी NCRT जब देखोगे आप तो टोटल आठ प्रोजेनी बनी है क्रॉस कैसे स्टार्ट किया उसने क्रॉस ऐसे स्टार्ट किया देखो क्रॉस ऐसे स्टार्ट किया उसने कि उसने क्रॉस कराया किसके बीच में white eye देख रहो yellow body white eye female को cross करा है brown body red eye इसका मतलब जो male लिया है वो wild type लिया है dominant लिया है और female लीती recess से clear है देखो इसका मतलब इसका और इसका cross चल रहा है सही है अब आगे सुनो द्यान से अब जब ये cross कराया तो F1 में आपको पता है क्या था यहाँ पर याद है आपको F1 में क्या था सर Y था और W था और Y प्लस और W प्लस था इसके चार gamit बने थे इसके क्या थे YW बस और ये था तो इसके जो चार gamit बने वो कौन कौन से थे दिखा देता हूं मैं आपको इसके चार गैमिट थे YW और Y प्लस W ये क्या है, पेरेंटल है, आप खुद बताओ ये देखो, ऐसे बना लो इसको, ऐसे बना लो ये पेरेंटल हो गए चीक है, अब आप खुद बताओ मैं क्या करूँ, चार बार ये इसको फिर से ऐसा ड्रॉ कर दूँ देखो Y और W Y प्लस W क्या मैंने पेरेंटल फिर से बना दिये, बना दिये अब क्या गरो, इनके दोनों गैमिट लिख दो देख रहे हो, दोनों गैमिट मतलब ये वाला YW इनके सब के साथ लिख दो, मतलब ये वाला सब के साथ लिख दो YW इसके साथ भी लिख दो ऐसे करके तो ये जो बन रहा है मेरे पास, आप समझने ही कोशिश करना में क्या कर रहा हूँ मैं आपको सिर्फ ये समझवटर रहा है, इसलिए कर रहा हूँ एक बना Y और प्लस W और एक YW प्लस ये री कॉंबिनेंट है और ये दोनों पेरेंटल है अब एक बार इसको इसके साथ मल्टिप्लाई करेंगे ना, तो साथ लिख देंगे ठीक है, तो अब इसके चार गैमेट इसके चार गैमेट इस दो से मल्टिप्लाई हो रहे है तो देखो क्या आएगा देखो, YW ये वाला, कौन साथ ये वाला YW यहां आ गया और इसके साथ इसका YW तो एक ये बन गया फिर दुबारा से YW के साथ ये स्टिक आ गई आप समझेरों मैं क्या कर रहा हूँ तो मैं आपको सिर्फ ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो चार गैमेट्स बने है ये चारों गैमेट्स के साथ ये दोनों लगेंगे अलग लग एक बर YW लग जाएगा सब के साथ सर आप दुबारा रब कर रहे है पिटा मेरे को ऐसा लग रहा है कि कहीं आपको समझने में प्रॉब्लम ना हो जाए इसलिए में इसको दुबारा रब कर दिया ताकि आपको प्रॉपर समझ आ जाए अभी कर देते हैं एक मिनिट लगेगा एक मिनिट लगेगा बनाई देते नहीं तो क्या होगा आप कहोगे sir आपने समझाइया नहीं सही से अभी देख बिटा एक मिनिट लगेगा बना देता हूं ठीक है अभी एक मिनिट में बना देते हैं चार गैमेट कौन से हैं Y, W यहां पर Y प्लस, W प्लस यह parental answer सर फिर Y के साथ W और Y प्लस के साथ W मैं ऐसा ही सेंज यहां बना रहा हूं क्यों बना रहा है इतना टाइम क्यों दे रहे हो बिटा समझाने के लिए बस ताकि तुझे समझ आज़े क्योंकि ये कोई भी टीचर या कोई भी नॉर्मली बुक में अच्छे से समझाता नहीं अब ये देख इन सब के साथ एक एक तो ये पिंक वाली स्टिक लगा लो इसका मतलब ये सारे मेल बन गए हां सर मेल बन गए और बाकी क्या करो एक एक यलो वाला लगा दो ये और ये यलो वाला कौन सा है yw है ये वाला समझ में आया हां सर अब बीच में ये जो बनी है ये वाले ये सब री कॉम्बिनेंट है क्योंकि सब में yw प्लस या y प्लस w है और उपर वाले ये क्या पिरेंटल आपको दिखेगा जो NCIT ने डाटा दिया हुआ है उसने ये बोला हुआ है कि जो री कॉम्बिनेंट बने हैं वो 1.3% है समझ में आ रहा आपको कितना है 1.3% है तो बचेवे जो है parental कितने आ गए ये parental है ये parental है ये parental है ये parental है तो 100 में से माइनस कर तो 1.3 कितना बच गया आपका आपका बच गया 98.7 इतने percent parental है ठीक है अब similar cross आप इसके बीच में draw करो मेरी बात सुनो ध्यान से NCIT कहती है कि मैंने body color और eye color के बीच में cross draw किया तो मेरे पास recombinant आए 1.3% और parental आए 98.7% अब same cross मैंने इन दोनों के बीच में किया कैसे करोगे बिल्कुल ऐसे जैसे यहाँ पर था तो यहाँ पर आपने white eye जखो yellow body white eye ले रखा है पर आप उस वाले cross में क्या करोगे white eye miniature wing लेके चलोगे हना आप क्या लेकर चलोगे देखो इस वाले cross में क्या लेके चलोगे आप लेके चलोगे white eye miniature wing female को cross कराओगे red eye red eye normal wing male से ऐसे cross कराओगे तो उसके बाद यह जो distance आएगा यह जो distance आ रहा है यह आ रहा है मालो 32.8% clear है या 32 point साइद कुछ ऐसा ही है चेक कर लेना अपने आप मालो 32.3 है या कुछ ऐसा ही है मालो 32.2 है या 7 है या क्या पता नहीं क्या है 32.8 है मालो तो 62.2 आ जाएगा जो भी आप यह चेक कर लेना मैं डाटा बूल रहा हूँ मेरी बात समझो ध्यान से यहाँ यह री कॉंबिनेंट है यहाँ पे रिंटल एक पर चेक कर लेना उसमें ऐसा नहीं कि कमेंट करने लोगो आप चेक कर लेना तो यहाँ पर 32.8 है या शायद 4 है जो भी आप देख लेना मेरा सिर्फ पॉइंट यह है कि इन दोनों जीन के बीच में डिस्टन्स जादा है इसलिए री कॉंबिनेंट जादा आया है इन दोनों के बीच में डिस्टन्स कम है इसलिए री कॉंबिनेंट कम आया है यह समझ में आ रहा है तो X chromosome पे 3 character है, कौन-कौन से? Body color, eye color, wing size का इनके बीच में जब diahybrid cross कराया है तो recombinant 1.3% parental इतना और इन दोनों के बीच में जब diahybrid cross कराया तो recombinant इतना parental इतना तो कहीं ना कहीं आपको ये समझ में आएगा कि दूरी कम है और दूरी जादा है तो distance के हिसाब से recombinant आ रहा है cross 1 में क्या किया? ये दोनों लिए तो ये दोनों कैसे लिए? female recessively तो body color की recessive female क्या है? yellow body और इसकी recessive character white eye तो yellow body white eye female को cross कराया हमारे पास brown body red eye male से अगर इन में cross कराओगे तो कैसे लिखोगे? white eye miniature wing female को cross कराया किस से? white का dominant red eye miniature का dominant normal से ऐसे करके आपने cross draw करना है F1 में क्या आएगा? दो progeny आएंगे फिर उनकी selfing करनी है अब उसमें से एक heterogigas है heterogigas कौन से थी? female आएगी है heterogigas F1 में उसके 4 gamit बनेंगे और male के बनेंगे 2 gamit इसलिए total जो है वो 8 progeny आ रखे है NCRT में ऐसे बना रखा है recombinant ऐसे दे रखा parental ऐसे दे रखा मैं आपको ऐसे दिखा रहा हूँ कोई फरक नहीं बढ़ता उससे तो parental और recombinant आप देखेंगे तो एक में क्या होगा? आपका एक में parental जो है आगे देखो अब मैं आपको एक topic बताने जा रहा हूँ जिसका नाम है sex determination जो एक अलग topic है मैं फिर repeat करता हूँ sex determination topic से मुश्किल question नहीं आता इसका easy question आता और यह exactly है क्या? मेरी बास सुनो हमने सबसे पहले आपको यह मैं कुछ सवाल पूछूँगा और आप इसकी understanding अपने दिमाग में बिठाओगे मुझे यह अगर आपसे पूछना पड़े कि यार मुझे यह बताओ कि asexual और sexual reproduction में पहले कौन से आई थी? आप कहोगे सर पहले asexual reproduction आई थी ठीक है फिर बाद में क्या आई sexual reproduction sexual reproduction का मतलब होता है कि gamet fuse करते हैं और वो zygote बनाते हैं मैं आपसे यह पूछना चाह रहा हूँ क्या gamet बनाने के लिए organism का unisexual होना जरूरी है? बताओ जल्दी से नहीं जरूरी नहीं है क्या bisexual भी तो gamet बना सकते हैं जैसे flowers होते हैं वो bisexual होते हैं gamets बना रहे हैं या हर्मोफ्रोडाइट और्गेनिजम होते हैं bisexual जैसे की tape warm वो भी gamets बना रहे हैं तो मैं आपको यह समझा रहा हूँ कि सबसे पहले क्या आई? Asexual reproduction आई उसके बाद आई sexual reproduction sexual reproduction के बाद जो organism sexual reproduction करते थे उनमें sex organ आए अब एकी organism में male और female दोनो sex organ हो उसे bisexual कहते हैं लेकिन अगर वो अलग अलग हो जैसे human में male और female sex organ अलग अलग organism में है तो उसे unisexual कहते हैं ये जो topic है sex determination ये बात कर रहा है normally unisexual organism की मतलब क्या हुआ? कि जैसे माल लो आपके पास ये flower है ये flower bisexual है तो क्या इसमें chromosome के तुरू जैसे human में होता है male female बना सकते हैं? नहीं बना सकते हैं तो अगर मैं आपसे कहता हूँ sex determination sex determination का मतलब है कि कोई organism किस प्रकार से male या female बनेगा हम genetics पढ़ रहे हैं बिटा तो genetics में कहीं न कहीं हम DNA और chromosome की बात करेंगे तो हमारा जो इस topic को पढ़ने का logic है वो ये है कि हम ये जानना चाह रहे हैं कि किन organism में chromosome के द्वारा male female बनना हो पाता है तो मैं simple language में आपको ये कह रहा हूँ कि sex determination का meaning क्या है कि how sex of individual is determined मतलब किस तरीके से पता चलता है nature determine करती है determined by nature कैसे nature determine करती है कि वो male बनेगा कि female बनेगा आप ज़रा ऐसे देखो सबसे पहले मैं आपसे कहता हूँ कि asexual reproduction आई हाँ सर ये सही लग रहा है सबसे पहले asexual reproduction आई उसके बाद हमारे पास कौन सी reproduction आई देखो सबसे पहले asexual reproduction आई उसके बाद हमारे पास क्या आई sexual आई sexual में उतके बाद मुझे gametes की जरूरत पड़ी बिना उसके sexual नहीं होगी gametes required थे फिर मेरे पास क्या बने sex organ बन गए तो sex organ ऐसी location थी जहां gametes बनते थे मालो organism haploid है तो gametes कैसे बनेंगे mitosis से gamete deployed है स्वरी organism deployed हो तो gamete कैसे बनेंगे meiosis से तो मेरे पास sex organ डेवलप हुए अच्छा sex organ डेवलप होने के बाद मेरे पास bisexual organism आया तो bisexual organism का मतलब जैसे कि flower वगर है bisexual organism आया उसके बाद मेरे पास unisexual organism आये जिसमें male और female होता है unisexual organism आये जिसमें male होता है और female होता है और उसके बाद बेटा ये भी आया sexual dimorphism मतलब male female अलगलग डिखते हैं तो मैं अगर आज आप से पूछू sexual reproduction के लिए male और female अलगल होना ज़रूरी है नहीं sexual reproduction के लिए सबसे ज़रूरी है gametes का होना ठीक है sex organ भी ना हो तो भी चल जाएगा जैसे आप देखो besidiomyces उसमें sex organ नहीं होते क्या sexual reproduction नहीं होती होती है तो sexual reproduction के लिए sex organ होना ज़रूरी नहीं है genetics में हमें ये सीखना है कि यह chromosome का क्या role रहता है male और female बनाने में इस topic में मुझे ये सीखना है जैसे मैं अगर आपसे कहूँ कि यह bisexual flower है तो क्या इसमें chromosome का role है कि male female बनाने में नहीं enter or stem or pistol बनाने में रोल नहीं है तो इसमें हम कह सकते है no role of chromosome no role of sex chromosome हना ऐसा chromosome जो male female determine करता है इसका कोई role नहीं है क्योंकि flower bisexual है लेकिन अगर हम human की बात करें तो human में क्या होता है बिटा male और female मालो मैं इसको male लिख दूँ और इसको female लिख दूँ male और female chromosome के through determine होता है तो एक मोटा मोटी मेरे को क्या बात समझ में आती है ये topic मुझे ये बताएगा कि chromosome जो है वो कैसे male और female decide करते हैं हमें यही पढ़ना है सिर्फ क्या कोई और तरीका भी है male female बनाने का मतलब male और female अलग अलग बनाने का कोई और तरीका भी हाँ कुछ होते हैं जैसे कि क्या होता है कुछ हमारे पास reptiles है या हमारे पास turtles है हना turtles है उनके अंदर temperature के थू होता है कि temperature high है तो male बन जाएगा low है तो female बन जाएगा तो उसे हम कह देते environmental sex determination तो अगर मैं आपसे कहूँ कि sex determination की कोई type है एक हो सकती environmental मतलब क्या हुआ किसी chemical की presence से male और female बन जाए male और क्या बन जाए female बन जाए ऐसा हो सकता है इसे environmental कहते है इसमें chromosome का रोल नहीं है अब एक और होता है बेटा जिसे हम क्या बोलते है non chromosome बोलते है बड़ उसमें DNA involved होता है कौन सा DNA involved होता है ध्यान दो आपने एक bacteria देखा है E. coli उसमें खास रह का plasmid होता है F. plasmid जिसमें F. plasmid होता है उसे F. plus या male बोलते है उसकी वज़े से खास रह के पिलाई बनते हैं जिने sex पिलाई कहते हैं तो मेरा सिर्फ इतना point है कि environment से male female बन सकता है ये बहुत कम होता है और ये वाला भी हो सकता है कि जिस bacteria में F. plasmid है उसे हम male कह दें पर properly chromosome से sex determination कैसे होता है वो हम देखेंगे वो ऐसे होता है कि हमारे पास जो egg होगा और जो sperm fuse करेगा उससे zygote बनेगा at the time of zygote formation ये fix हो जाता है कि male बनना है जब zygote formation होती है उस वक्त ये fix हो जाएगा male and female हमारे पास क्या हो जाएगा fix हो जाएगा क्या मेरी बात समझ में आ रही है किसे male बनना है कि female बनना है ये उसी वक्त fix हो जाता है जब zygote बनता है क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है क्या male female होना जरूरी है sexual reproduction लिए नई sex organ होना भी जरूरी नहीं है खाली gametes बनना जरूरी है तो nature ने ऐसे evolve किया पहले gametes बनाते थे फिर sex organ बनाने लगे फिर male female बनाने लगे अलग लग फिर दीरे-दीरे sexual dimorphism आ गया male female अलग लग दिखते हैं तो chromosome कैसे काम करते है male female बनाने में वो topic हम पढ़ेंगे अब क्या हुआ है बिटा male female chromosome से बनता ये बहुत पुरानी discoveries है 1891 में 1891 में काफी सारी discoveries chromosome के around चल रही थी आपको मैंने बताया भी था कि 1900 के around हमारे पास क्या हुआ था mitosis, meiosis की detail भी चल रही थी पर उससे जस्ट पहले spermatogenesis और oogenesis को कुछ scientist पढ़ रहे थे तो एक विज्ञानिक थे 1891 में 1891 में उनका नाम था hanking उन्होंने क्या किया hanking ने 1891 मे spermatogenesis study किया किसमे? insect में spermatogenesis क्या किया study किया किसमे? insect में तो उसमें जब उन्होंने insect में spermatogenesis study किया तो definitely वो insect मेल रहा होगा मालो ये insect है तो उन्होंने देखा कि यार उन्हें दो तरह के sperm दिखे व्यांजु उन्हें विटा उन्हें दो तरह के sperm दिखे उसके अंदर एक वो sperm दिखा जिसके अंदर एक dense body होती थी जिसके अंदर क्या होती थी एक dense body होती थी एक में नहीं होती थी तो उन्होंने क्या देखा उन्होंने study किया insect में और उन्होंने observe किया observe a dense body in 50% of sperm 50% sperm में हर दो में से एक में ठीक है उन्होंने उसको नाम दिया named as X chromosome sorry X body X chromosome नहीं गलत हो जाएगा X chromosome लिखते ही X body ठीक है तो हैंकिंग एक विज्ञानिक थे 1891 में वो अपना मतलब क्या कर रहे थे study कर रहे थे क्या spermatogenesis insect में देख रहे थे microscope से उन्होंने देखा कि 50% sperm में हमारे पास एक X body नाम की चीज है 50% पे अब जरह इस बात को ऐसे समझो क्या उन्होंने X chromosome खुद खो जा था नहीं उन्होंने सिर्फ X body बोला था तो बाद में बाद में जो dense body है जिसे उन्होंने X body बोला लेटर scientist ने बताया वो एक chromosome है लेटर scientist discovered this as chromosome और उसको बाद में नाम दिया named as और ये sex determine करता named as X chromosome तो क्या X chromosome हैंकिंग ने खो जा था नहीं उन्होंने X body देखी थी ठीक है तो कही न कहीं ये पता चल रहा है कि भई स्पर्म के अंदर एक में X chromosome है दूसरे में नहीं है तो उसको थोड़ा सा और explain करते हैं ऐसे समझते हैं मेरी बास सुनो हमारे पास माल लो एक insect है जिसका नाम grasshopper है जिसका नाम क्या है grasshopper है insect है माल लो और ये मेरे पास माल लो मेल है ठीक है और ये मेरे पास female grasshopper है ठीक है तो जो मेल होता है उसमें बिटा मैं ऐसे लिखता हूँ 2A इसका मतलब autosome हो गए जैसे इस A का मतलब है autosome 2 का मतलब उसकी copy जैसे human में इस A की value होती है 22 2 से multiply करूँगा तो 44 autosome हो गए तो 2A plus X naught मतलब male में और female में क्या अंतर है ये difference है male में एक X chromosome कम है female में एक X chromosome extra है जैसे माल लो इसमें total 22 chromosome है और इसमें कितने है 21 तो जब male sperm बनाएगा तो कैसे बनाएगा autosome A लिख देंगे बिटा A को लेके confuse हो रहे हो तो मत परेशान हो मैं क्या बोल रहा हूँ A का मतलब समझो human में कितने pair होते है 23 pair उसमें से 22 pair autosome होते है और एक pair sex chromosome होता है तो 22 pair 22 pair का मतलब ऐसे देखो जैसे माल लो एक pair ये हो गया एक ये हो गया ये हो गया ऐसे करके 22 pair है तो ये जो एक side है 22 की इसको हम A लिखते है human के case में drosophila में A बराबर में 3 होता है human में तो 22 होगा ना ठीक है किसी और insect में कोई और value हो सकती है तो ये दो तरह के sperm बनाएगा एक में autosome होगा और कोई X chromosome नहीं होगा और एक में autosome के साथ X chromosome ये देख लो और ये क्या करेगा एग बनाएगा female egg बनाएगी और कैसे बनाएगी दोनों में X chromosome है अब आप ध्यान से देखो female ने female produce only only one type of egg देखो one type of egg female ने एक ही तरह का egg बनाया है के नहीं और यहाँ पर male ने दो तरह के sperm बनाएगे है two type of sperm तो ये क्या चीज है बेटा ये है concept sex determination का हमेशा याद रखो कि male और female में से जो कोई एक दो तरह के gametes बनाता है कोई एक कौन बनाएगा male female में से कोई भी उसे हम कहते है heterogametic तो हैंकिंग में सिर्फ ये देखाता कि यार 50% sperm में एक dancing structure है उसे X body कहते हैं बाद में पता चला वो X chromosome है और फिर हमने ये पता किया कि जो grass ओपर है या कोई insect है उसमें male में एक X chromosome कम होता है ये हमने पता किया में पता चला तो male में अगर एक X chromosome हमारे पास कम होता है तो हम ऐसे लिख रहे है A plus not और A plus X तो male में दो तरह के sperm बनेंगे दो तरह के sperm बनेंगे एक बनेगा ध्यान दे बिटा एक बनेगा A plus X एक बनेगा A plus X और एक बनेगा A plus not तो male में दो टाइप के sperm बनेंगे दूसरा female में हमारे पास A plus X और A plus X हमारे पास only one type of egg बनेगा female में क्या मेरी बात समझ में आ रही है के नहीं male और female को लेके समझ में आ गया male में दो तरह के sperm female में एक तरह का egg clear है और जब भी sex determine करेगा हमेशा heterogametic member करेगा मैं जब आपको कुछ चीजे दिखाता हूँ हमने क्या किया हमने देखा कि अलग-अलग organism में अलग-अलग तरीके से male female बनता है सुनना द्यान से सबसे पहली type है इसे XO type या XXXO type कहते है ये insects में होता है कौन से insects में most of the insects में most of the insects में यही वाला होता है इसमें क्या होता है ज़ान सुनेंगे male जो है वो दो तरह के sperm बनाता है A plus X और A plus naught इसका मतलब male heterogametic होता है heterogametic मतलब दो तरह के gamit बनाता है female क्या है A की तरह के egg बनाती है कौन से A plus X वाला तो अगर मैं इन दोनों को आपस में जोड़ू fertilize करूँ तो मेरे पास male बनेगा clear है और मैं अगर इन दोनों को जोड़ू तो female बनेगा तो female में वापसी 2A plus क्या आजाएगा XX आजाएगा आप खुद देख लो female क्या आजाएगा 2A plus XX आजाएगा ये X ये X और ये 2A हो गया male क्या आजाएगा 2A plus X not आजाएगा आप खुद देख लो तो male 2A plus X not होता है दो तरह के gamit बनाता हो female क्या है 2A plus XX है अब ये वाला किस में होता है बेटा ये होता है some insect में some insect जैसे की drosophila हाना some insect तो इसका मतलब most insect में ये वाला होता है जैसे की cockroach में ये होता है SSX determination करते है cockroach के अलावा हम लिख सकते हैं क्या इसमें grasshopper क्या लिख सकते हैं grasshopper लिख सकते हैं हाँ सर ठीक है इस वाले में some insect में drosophila लिख सकते हैं और क्या लिख सकते हैं human आप देख लो human में देखो कुछ से देखो male male में क्या है 2a प्लस xy है तो male क्या है heterogametic है sex कौन determine करेगा male female क्या है 2a प्लस xx है तो इसके कितने gamet बनेंगे 2 a प्लस x और a प्लस y और इसके कितने बनेंगे सिर्फ एक टाइप के एक टाइप कहे रहा हूँ बिटा ये number नहीं type होता है ये fuse करेगा male और ये अगर इसके साथ fuse कर रहा है तो female ऐसे समझो तो heterogametic कौन है इसमें male heterogametic है तो अगर आपसे कोई कहे x x और exo type ये एक्सो टाइप किसमें मिलती है most of the insect cockroach grass of them x x x y टाइप इसकी match the following आते है वो किसमें मिलेगा drosophila में echo type होती है z z z w इसमें male क्या होता है बिटा homo gametic होता है homo मतलब एक ही तरह के gamet बनाएगा तो male जो होगा वो 2a plus z z है और female क्या है बिटा female heterogametic है और वो क्या होगा 2a plus z w है तो यहाँ पर और यहाँ पर आप इस चीज़ को ध्यान से समझे देखें इसके gamet बनेंगे a plus z और a plus z तो एक ही तरह के बने इसके बनेंगे a plus z और a plus w तो sex कौन determine करेगा female sex determined by female और यह किसमे होता है बिटा यह होता है हमारे पास birds में आपको करना पड़ेगा birds में याद इसको ठीक है जो ncrt में दे रखा clear है सही है clear क्या इसके अलावा कोई और होती है हाँ देख लेते है पर उससे पहले यह देखो अगर तुमसे कोई पूछे type तो आप लिखोगे वैसे तो exo या xx exo type number of chromosome male और female में किसमें जादा होते है female में जादा होते है male से हेट्रोगेमेटिक कौन है male sex determination कौन करेगा by male male के थू होगा समझ में आ रहा है चीक है दूसरी टाइच example भी लिख लेते example इसमें most insect सही है यह याद करना आपने second xy type किसमें आएगा इसमें male और female में chromosome number same होता है हेट्रोगेमेटिक कौन है male sex determination कौन करेगा by male male से गैमेट्स के थू यह बनता है third zw type इसमें male और female के chromosome number बराबर होते है हेट्रोगेमेटिक कौन है female तो sex determination कौन करेगा by female तो जो हेट्रोगेमेटिक होता है दो तरह के gamete बनाता है वही sex determine करता है, यह important table है, इसके अलावा हम एक चीज और बताते हैं, जिसे हम haplodeploidy कहते हैं, sex determination जिसे हम क्या बोलते हैं, haplodeploidy, haplodeploidy कहते हैं, ठीक है, number of chromosome, male में मालो 16 है, तो female में 32 हैं, आधे का फरक है, ठीक है, heterogametic और homogametic की हम बात नहीं करेंगे, अभी sex determination देख लेते हैं, कैसे होता है, ठीक है, चलो देखते हैं, आजओ, haplodeploidy किस में होता है, इसमें, honey bee में होता है, हमारे पास honey bee में होता है, honey bee में, clear है यह, honey bee में होगा, honey bee में कैसे होगा, इसको समझो, इसको समझो हमारे पास haplodeploidy honey bee में होता है कैसे होगा समझो ये मेरे पास एक drone है drone क्या होता है male होता है इसमें कितने chromosome होते है ये haploid होता है 16 chromosome होते है ये मेरे पास queen है queen में 2n is equal to 32 chromosome होते है अब माल लो इसने sperm बनाए तो sperm बनाने के लिए sperm haploid होंगे तो कौन सी division करेगा mitosis आ रहा है समझ की नहीं खुद देख लो mitosis करेगा हाँ सर ठीक है अब ये queen है queen क्या करेगा बिटा queen को क्या करना पड़ेगा meiosis meiosis से वो क्या बनाएगा ऐसे egg बनाएगा ये क्या बन गएग बन गएग को लिखेंगे n is equal to 16 अब मेरा point ये है बिटा मेरा point ये है कि कुछ एग जैसे ये वाले कुछ एग की parthenogenesis होती है parthenogenesis मतलब उस एग से directly drone बन जाते है ये directly क्या बन गए drone जिसमे n is equal to male बन गया directly है और कुछ एग इसके साथ fertilization शो करते है और उससे क्या बन जाता है जाइगोट बनता है अब जाइगोट में क्या है बिटा हमारे पास diploide है 32 chromosome है अब ये जाइगोट क्या है दो चीजे बना सकता है एक तो ये queen बना सकता है जिसमें 32 chromosome होंगे और ये worker बनाता है जिसमें क्या होगा 2n is equal to 32 तो ये sterile female है तो आपको ये समझ में आएगा कि chromosome number male और female में आदे का फरक है ठीक है अब जड़ा इसको ऐसे समझो है haplodeploid ही क्यों है queen diploid है वो फिर male बना रही है जो haploid है haploid male से दुबारा diploid queen बन रही है आप खुद देखो देखो queen क्या है, sir queen diploid है उससे हम male बना सकते हैं क्या हाँ बना सकते हैं कैसे बना रहे है पार्थिनोगेनेसिस से male कैसा haploid है, male से दुबारा queen बना सकते हैं, हाँ, बना सकते हैं कैसे बनाओगे, egg से यह queen होगी यहाँ पर उससे egg बनेगा, उससे बना सकते हैं ठीक है, तो कैसे बनेगे हमने queen बनाती, तो यह diploid था है, आप खुद देखो this is diploid this is haploid, again diploid इसे haploid, aploidwriting कर रहे है अगर आप ध्यान से देखो इस male के ऊपर, father नहीं है सीधे mother है, लेकिन ध्यान सुνेंगे, अब देखो अब ये जो male है ध्यान सुनेंगे, अब देखो, इसको ऐसे समझेंगे इस male के ऊपर, father नहीं है सीधे mother है, पर queen क्वीन बनाने के लिए उसके उपर तो फादर इस क्वीन के उपर फादर है ना तो हम ऐसे लिखेंगे कि जो ड्रोन है उसका फादर नहीं होता पर ग्रैंड फादर होगा कैसे ग्रैंड फादर होगा क्योंकि क्वीन बनाने के लिए तो फादर चाहिए ना आपको समझ में आ तो इस male का father नहीं है grandfather है नाना जी बोलोगे ऐसे तो आप grandfather होगा ठीक है ऐसे ही इस male का son नहीं होगा डाटर है ना queen पर grand son होगा मतलब वो पोता नहीं क्या बोलते हैं उसे नाती हाना वैसे कुछ सही है ठीक बढ़िया समझ में आ क्या है तो haplo diploidy भी एक sex determination है जिसमें male और female मे आधे का फरक होता है पहले diploid queen से haploid male बनता है और haploid male से diploid queen बनती है क्या ये चीज़ समझ में आ रही है ठीक है तो ये बिटा sex determination का topic है जो आपने करना है उसके बाद मैं आपको topic बताने जा रहा हूं mutation क्या होता है ठीक है क्या बताने जा रहा हूं mutation क्या होता है बहुत important topic ह क्लिरे एक सेकिन्द दूँ एक सेकिन्द दूँ बिटो ठीक है अब देखो मैं क्या पढ़ा रहा हूँ अब मैं आप से कह रहा हूँ कि म्यूटेशन है हमारे पास what is mutation म्यूटेशन की बात कर लेते हैं ठीक है what is mutation उसकी हम लोग बात कर रहे हैं ठीक है clear है ज्यान दो mutation क्या होता है मैं आपसे simple सवाल पूसता हूँ आपने अगर बचपन में भी कुछ भी पढ़ा है mutation के बार में mutation क्या होता है DNA में अचानक से होने वाला बदलाओ जिसकी वज़े से sudden inheritable change कहते है mutation is sudden अचानक से होने वाला inheritable मतलब एक generation से दूसरी generation में जाने वाला change in DNA तो sudden inheritable change in DNA DNA में अचानक से होने वाला बदलाओ जो एक generation से दूसरी generation में चला जाता है उसे हम क्या बोलते हैं mutation बोलते हैं कोई doubt है क्या कोई doubt है इस बात में नहीं सर समझ में आ गया तो sudden inheritable change in DNA is mutation अब जड़ा इसको ऐसे समझो मैं आपसे ये पूस्ता हूँ कि माल लो आपके पास कोई human बना दिया हमने ठीक है human में कितने type के cell होते हैं जैसे ये skin cell है तो skin cell को हम कौन सा cell कहते हैं somatic cell somatic cell वो होता है जिसमें सिर्फ mitosis होती है हना सिर्फ क्या हो सकते है mitosis होती है normal cell होता है और वो क्या हो जाता है वो मर जाता है dies with organism अगली generation में नहीं जाता ऐसे cell को क्या बोलते हैं somatic cell कहते हैं और माल लो इस human में testis है इस testis के अंदर हमारे पास germ cell होते हैं तो germ cell वो होते हैं जिन में meiosis होती है और ये अगली generation में जा सकते हैं अगली generation में जा सकते हैं तो मैं अगर आपसे पूछूँ मैं आपसे पूछूँ कि mutation की परिवाशा है sudden inheritable change in DNA और mutation दो परकार की है एक somatic होती है एक germ cell की होती है somatic mutation क्या होती है जो कहाँ पर हो skin cell में हो आपके neurons में हो जाए muscle cell में हो जाए कहीं भी हो जाए ऐसी mutation को blood cell में हो जाए blood cell WBC की बात करते है RBC में तो nukleस ही नहीं होता blood cell में हो जाए और अगर germ cell में होगी तो ये can inherit to next generation ये अगली generation में जा सकती है संजो ध्यान से अगली generation में जा सकती है तो क्या somatic cell वाली भी अगली जनरेशन में जा सकती है, इसका एक logic है मेरे पास, देखो मेरी बास समझो mutation की परिभाशा है एक ऐसा अचानक से होने वाला बदलाओ, जो एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में जा सके, skin cell वाली को somatic बोलेंगे, germ cell वाली को हम germ cell की mutation बोलेंगे ठीक है, जो germ cell में हो रही है, germ cell वाली parent से बच्चे में जा सकती है जो somatic वाली है क्या वो भी inherit होती है, सवाल ये है, वो हो सकती है, पर कैसे एक cell से दूसरे cell में माल लो, अगर मैं बात करता हूँ, इसको उटा देते हैं, इसकी आउशकता नहीं है हमें, माल लो मैंने ये एक cell बनाया है ये एक somatic cell है अगर इसमें मैं mutation करा दूँ, उससे होने वाले जो दो cell बने दोनों में अगर mutation चली जाए तो मैं कहूंगा inherit होगी, तो somatic cell की mutation, उनके daughter cell में जा सकती है, जैसे की cancer cell, अगर आप से कोई पूछे, क्या cancer cell वाला जो case है, उसमें क्या mutation inevitable है, हाँ जैसे माल लो, इस skin cell में mutation हो गई, ये skin cell divide करके, और skin cell बना रहा है तो mutation उसमें जा रही है तो mutation की simple परिभाशा है कोई भी DNA में बदलाओ जो अगली generation में जा सकता है अगली generation के दो अर्थ है दो meaning है, पेरंट से बच्चे में जाना, ठीक है जो कि testis में बने वे sperm cell की थू जाएगा, दूसरा क्या हो सकता है, somatic cell की mutation, जो एक cell से दो cell में जा सकती, लेकिन उस organism के साथ वो मर जाएगी इतनी बात clear है क्या और mutation करने वाले chemicals को हम mutagens कहते हैं वो कुछ भी हो सकते हैं, chemicals हो सकते हैं, radiations हो सकते हैं, ये topic कहां से पढ़ना आपने, carcinogen पढ़ना है, ये topic आपने पढ़ना, human health and disease से जो भी cancer करने वाले agents हैं, वो सारे mutagens भी होते हैं, मतलब statement ये है, कि all carcinogen are mutagen सारे cancer करने वाले mutagen ही है पर सारे mutation cancer नहीं करती all mutagen not cause cancer, मेरी बात clear है कि नहीं बताओ, सहिए सर, आगे की कानी को थोड़ा सा पकड़ते हैं mutation तीन तरह की आपके slabus में है, पहली mutation वो जो chromosome की संख्या बदल दे, जैसे यहाँ पर, यहाँ पर total chromosome कितने दिख रहे हैं, सर जी 6 दिख रहे हैं अब कितने रह गए, 5 रह गए तो अगर chromosome की संख्या बदल जाए तो ऐसी mutation को कहेंगे change in chromosome number क्या सही है, हाँ सर ठीक है एक ऐसी mutation जिसमें chromosome में कुछ तूट फूट हो जाए ऐसा आ जाए जिसमें chromosome में हमारे पास क्या आ जाए, ऐसे तूट फूट हो जाए मतलब क्या हो जाए, इस तरीके से तूट फूट हो जाए तो इसे हम क्या बोलेंगे बिटा chromosome तूट गया, तो इसे हम क्या बोलेंगे, change in chromosome structure बोलेंगे change in chromosome structure बोलेंगे तो mutation कैसी कैसी हो सकती है number change हो सकता है number get change संख्या बदल सकती है number structure change हो सकता है जिसे हम कहते है chromosomal aberration structure कैसे यह part तूट गया तो इसे कहते है chromosomal aberration अपनी NCRT चेक करोगे यह main reason है cancer का this is main reason of cancer यह main reason है किसका cancer का main कारण यही होता है यही वाली mutation cancer का main कारण होता है clear है main कारण होता है उसके बाद हमारे पास यह DNA है यह DNA है ठीक है यह मैंने क्या बना दिया DNA ध्यान से देखना ध्यान से देखना यह मैंने क्या बना दिया DNA बना दिया अब DNA जो मैंने बनाया है ध्यान से देखेंगे विटा ध्यान से देखेंगे clear ध्यान दो DNA बनाया अगर इस DNA में हमारे पास कुछ change हो जाए यह change हो जाए यहाँ क्या हो जाए some changes some changes occur अगर DNA में change हो जैसे मालो यहाँ AT था A की जगा G और T आजाए मतलब change हो जाए उसको हम कहेंगे sequence में change होना तो mutation तीन तरह की होती है पहला number बदलना structure में बदलाओ और DNA में बदलाओ ठीक है यह तीन तरह की mutation होती है सबसे पहली वाली mutation कौन सी है इस पर बात कर लेते हैं सबसे पहली वाली mutation है इसे हम क्या बोलते है change in chromosome number यह दो तरह की होती है एक होती है polyploidy polyploidy का क्या मतलब होता जरा यह देखो आपने बिटा एक stage पड़ी हुई है आँ उसमें ध्यान से जुनना एक stage पड़ी है किसमें पड़ी है बिटा यह जिसमें मालो यह मैं आपसे क्या रहा हूँ एक stage पड़ी है आपने ध्यान देना जिसमें क्या होता है यह जो chromosome है ध्यान देना बिटा इस बात को chromosome के जो sister chromatid हैं वो एक दूसरे से ऐसे अलग हो जाते हैं इस तरीके से ऐसे अलग हो जाते हैं यह कब होता है एना फेज में होता है होता है कि नहीं एना फेज में sister chromatid अलग हो जाते हैं ऐसे बीच में से अलग हो जाते हैं तो number of chromosome डबल हो सकते हैं तो polyploidy का simple meaning क्या होता है आप इसीज़ को समझे मैं आपको क्या बताने कोशिश करूंगा मैं क्या करूँ एक chemical apply कर दूँ अगर मैं क्या apply कर दूँ कॉल्ची scene लगा दूँ तो कॉल्ची scene लगाने की वज़े से spindle assembly नहीं होती spindle assembly नहीं होगी अब उससे क्या होगा not occur spindle assembly नहीं होगी उससे क्या होगा जो chromosome है न बिटा वो बीच में से तो अलग हो जाएंगे मालो ये बीच में से तो अलग हो गए पर ये अलग-लग उसमें नहीं जाएंगे अलग-लग cell में नहीं जाएंगे जैसे अब ये एक chromosome था अब ये कितने हो गए एक था अब ये एक और दो हो गए तो क्रोमोजोम का नंबर बढ़ जाता है समझे लो एनाफेस में वो अलग तो हो गए अलग लग सेल में नहीं गए तो इसके वज़े से क्रोमोजोम डबल हो जाते हैं जैसे फॉर एक्जामपल ये सेल है इस सेल में माईटॉसिस चल रही है माल लो इसमें टोटल क्रोमोजोम 20 थे तो आपने अगर इस पे कॉल्ची सीन अपलाई कर दिया तो इसमें क्रोमोजोम की संख्या बढ़ कर 40 हो गई हाला क्रोमोजोम की नंबर बढ़ के क्या हो गई 40 हो गई तो क्रोमोजोम डबल होने को क्या बोलते हैं polyploidy बोलते हैं तो यहाँ पर double होता है polyploidy बिटा plant में survive करता है animal में नहीं मैं repeat कर रहा हूँ polyploidy हम कैसे induce कर सकते हैं chemical से जिसका नाम colchicin है colchicin क्या करता है spindle बनने नहीं देता उससे chromosome तूट के अलग तो हो गए पर opposite pole पे नहीं जा पाए इससे chromosome की संख्या double हो जाती है 20 से 40 हो गया तो polyploidy survive only in plant not in animal only in plant सिर्फ plant में survive करते हैं not in animal animal में नहीं clear है के नहीं सोचो तो polyploidy जो हैं सिर्फ plant में survive करते हैं animal में survive नहीं करते clear है के नहीं enuploidy का क्या मतलब है यह समझो देखो ज़र enuploidy का मतलब समझो आपके पास यह देखो यह एक cell है छीक है इसमें एक chromosome है कितने है आठ अब जराए यह देखना enuploidy का मतलब है एक chromosome जादा होना या कम होना अब देखो माल लो मैं इस तरीके से आपको और बना दू यह मैंने बना दिया है ध्यान देना ठीक है हांसर बना रहे हैं देखो यहाँ पर मैंने ऐसे बना दिया अभी कितने chromosome हैं साथ हैं एक कम हो गया तो इसे हम कहते हैं 2N-1 enuploidy का मतलब एक chromosome कम या जादा होना 2N-1 या इस condition को कहते हैं monosomic monosomic का मतलब एक chromosome कम हो गया आप कितने रह गए यहां साथ रह गए यहां आठ थे अब जरह यह देखो अगर मैं इसमें देखो ऐसे यह देखो एक यह वाला गायब है और एक यह वाला गायब है इसको लिख सकते हैं 2N-1 इसके लिए और minus 1 इसके लिए इसको कहते हैं double monosomic double monosomic आरहा समझ double monosomic ऐसे कह सकते हैं दो गायब है इसमें हाना clear है मालो मैं क्या करो और देखो और देखो बिटा मालो मैं ऐसे बना दू खुद से देखना यह देखो यह मैंने ऐसे बना दिया यह बना दिया यह बना दिया अब यह पूरा pair गायब कर दिया यह वाला यह पूरा pair गायब कर दिया अब इसको कैसे लिखोगे 2N-2 अगर पूरा pair चला गया तो 2N-2 उसे कहते हैं nullisomic तो enuploidy कब होती है यह बताऊंगा मैं आपको पर enuploidy का मतलब समझ लो एक क्रोमोजोम कम होना दो कम होना या बढ़ना बढ़ कैसे जाएगा मालो मैं यहाँ पर ऐसे कर दूँ ध्यान देना बिटा मालो मैं यहाँ पर इस तरीके से ड्रॉख कर दूँ आपके लिए देखो इस तरीके से ड्रॉख कर दूँ ऐसे देखो ऐसे कर दिया अगर यह क्रोमोजोम एक्स्ट्रा आगया तो इसकी कितनी कॉपी होगी तीन तो इसको क्या लिखोगे ट्राई सूमी ट्राई सूमी पूरा पेर गायब होगया नली सूमी अगर आपसे कोई कहे डबल ट्राइसोमी तो इसकी एक्स्ट्रा कॉपी इसकी एक्स्ट्रा कॉपी तो आपको यह समझ में आना चाहिए कि पॉलीपलॉइडी क्या होता है पूरे मालो हूमन में कितने क्रोमोजोम होते हैं 46 वही double हो जाए 92 उसे polyploidy कहेंगे अगर एक या दो क्रोमोजोम कम जादा हो तो उसे हम क्या बोलते है एनियूपलोईडी और इसका main reason क्या होता है एनियूपलोईडी का main reason क्या होता है non-disjunction meiosis में देखो आपने एक phase पढ़ना है meiosis में anaphase 1 जिसमें ये क्रोमोजोम के pair अलग होते है और opposite pole पे move करते है repeat कर रहा हूँ meiosis में anaphase 1 में ये क्रोमोजोम के pair ये अलग होकर opposite pole पे move करते है इनका ऐसे opposite pole पे जाना disjunction या ऐसे sorry अलग होना disjunction कहलाता है ये चीज़ समझ मारी है लेकिन अगर ये अलग ना हो तो पूरा का पूरा pair एक साथ चला जाएगा जरा आइसको समझते हैं आज देखो हमारे पास अगर आप से कोई पूछे reason of aneuploidy reason of aneuploidy पूछे तो आप लिखोगे non disjunction non disjunction in anaphase 1 anaphase 1 आपने अगर meiosis ठीक से पड़ि है तो आपने ये पड़ा होगा कि ये chromosome के pair होते हैं ऐसे chromosome के pair होते है ठीक है ये chromosome के pair होते है ठीक है, ये देखो इस तरीके से pair होते है और इस पर ऐसे spindle fiber लगा रहता है, तो नॉर्मली क्या होते हैं, क्रोमोजोम ऐसे अपोजिट पोल पे मूव करते हैं, एक इधर चला जाता है, ऐसे मूव करते हैं, एक इधर आ जाएगा, देखो ऐसे पूरा का पूरा, टूढ़ गया है कोई बात नहीं, टूढ़ फूढ़ चलती रहती है, इन्हें हम कहते हैं, ऐसे, अपोजिट पोल पे मूव कर रहे हैं, तो पहले जुड़े वे थे, अलग होके उपर ऐसे मूव कर रहे हैं, लेकिन कई बर क्या होता है, ये दोरो सेम पोल पे चले जाते हैं, मालो ये पूरा का पूरा, वैसे तो अलग अलग जाना चाहिए, सेम इसरे नीचे लेकिन अगर ये पूरा का पूरा ऊपर चला जाए तो इसमें एक एक क्रोमोजोम एक्स्ट्रा नहीं हो गया तो ऐसे ही इस केस को हम क्या बोलते हैं नौन डिसजंग्शन तो नौन डिसजंग्शन का मतलब होता है इनका अलग ना होना यहां जुड़े रह गए नौन डिसजंग्शन की वज़े से क्या होगा बोत क्रोमोजोम मूव टू सेम पोल उससे क्या होगा यूमन में एक गैमिट में 24 क्रोमोजोम दूसरे में 22 आरा समझ बोत क्रोमोजोम मू अनुपलोईडी, non-disjunction in anaphase 1 of meiosis 1 आरहा समझ, बढ़िया आगे देखो अगे देखो, अगर आप इनके आंसर कर पा रहे हो तो आपको topic समझ में आ गया T plant में 14 14 chromosome है, after polyploidy कितने होंगे, 28 double हो जाएंगे अगर human में, after trisomy, trisomy क्या होता है, 2n plus 1, तो 46 plus 1 कितने, 47 chromosome हो गए, nullisomy क्या होता है, 2n minus 2 कितने हो गए, 44 हो गए, 2n मतला 46 minus 2 double trisomy 2n plus 1 plus 1 कर सकते हो कि नहीं 48, double monosomy, 2n minus 1 minus 1, कितना आ गया 44 monosomy, 2n minus 1 monosomy बिटा, 45 एक कम किया हमने monosomy मतलब 1 कम, double monosomy मतलब minus 1, minus 1 nullisomy मतलब सीधे 2 कम कर दिये ठीक है तो ये बिटा आपको मैंने mutation के बारे में बताया अब हमने क्या पढ़ा था, सुनो हमने पढ़ा है change in number number दो तरीके का हो सकता है एक हो सकती polyploidy पूरी की पूरी copy एक्स्ट्रा बन जाए दूसरा हो सकता है enuploidy एक या दो chromosome कम जादा हो तीसरा सेकिंड टॉपिक है change in chromosome structure इसमें जो question आता है वो ये आता है आप सुनना द्यान से मेरे पास ये chromosome मैंने draw कर रखा है ये chromosome मैंने draw कर रखा इस chromosome पर gene बना रखे A, B, C, D P, Q, R ये मैंने gene बना रखे क्या आपको gene दिख रही है हाँ सर gene दिख रही है अब मैं जो आपको यहाँ पर बोलने जा रहा हूँ उसको बहुत ध्यान से आप सुनेंगे उसको आप बहुत ध्यान से सुनेंगे मैंने यहाँ पर ये gene बना रखी है इस पर और मैंने यहाँ पर क्या कर रहा हूँ मैं आपको ये बता रहा हूँ changing chromosome structure हो रहा है अब जरा समझो ध्यान से अगर मैंने यह यहाँ पर gene लिख दी देखो क्या क्या लिखी हूई है खुद से देखना मैंने यहाँ A लिखी है B लिखी है C लिखी है D लिखी है बिल्कुल ऐसा कोई दिककत नहीं है सही है सर यहाँ मैंने P और Q लिख दी इसका मतलब ये जो R है न मेरे पास ये जो R है ये तूट के बेटा अलग चला गया आर तूट के अलग चला गया, कहां चला गया पता नहीं तो इसे हम कहते हैं deficiency या deletion दोनों में से कोई वर्ड अलग लग है वोल दो, इसे आप कह सकते हो कि भाई ये delete हो गया, ये क्या हो गया deletion हो गया, तो B, C और D, जैसी बिल्कुल वैसी अब यहां पर मैंने लिखा है P, Q, R अब ज़रा ध्यान से देखो, मालनो QR एक्स्ट्रा आ गया, ये तो पहले से था ही, इतना था ही लेकिन ये QR एक्स्ट्रा आ गया इसको कहते हैं duplication तो क्रोमोजोम के structure में बदला हो रहा है deletion हो, चाहिए duplication हो, और देखो, यहां पर मैंने gene लिखी है, ध्यान देंगे, मालनो यहां पर gene लिखी है, मैंने B फिर मैंने लिख दी C, और मैंने यहां लिख दी D, ठीक है यहां पर मैंने लिखी है, Q, R लिख दी, अब मेरी बात सुना मालो, मैं क्रोमोजोम को इस हिस्से से तोड़ कर 180 डिग्री गुमा कर फिर जोड़ दूँ, उससे क्या होगा आपका इधर P आ जाएगा और इधर आ जाएगा A, आपको समझ में आया है क्या हुआ है, क्रोमोजोम को तोड़ के मैंने 180 डिग्री इस तरीके से गुमा दिया है, ऐसे मतलब बीच में से तोड़ के ऐसे गुमा दिया है, इसे कहते इनवर्जन, तो ये टर्म याद जरूर रखना, ये क्या होता है डिटेल नहीं पता होना चीए तुमें इसकी भी टाइप होती है, पैरी सेंट्रिक पैरासेंट्रिक मत करो चल जाएगा आपको सिर्व ये समझना है कि क्रोमोजोम के स्ट्रक्चर में बदलाव करना है ये क्रोमोजोम है, इस क्रोमोजोम पे जीन बनी हुई है, एक हो सकता है डिलीशन, ये कोई पार्ट तूट जाए कोई पार्ट एक्स्ट्रा पार्ट आजाए उसको कह देंगे डुपलीकेशन सही है, और इनवर्जन का मतलब ये तूटके 180 डिगरी घूमके लग जाए, इसे इनवर्जन कह देंगे ठीक है, इनसे कोईशन आये का मुश्किल है कोईशन आपका बिटा इनसे आया हुआ है हमारे पास क्या होता है कि अगर आप ध्यान से देखो ये क्रोमोजोम होमोलोगस पेर है अगर इनके बीच में मैं कोई DNA एक्सचेंज करता हूँ तो इसको मैं लिखता हूँ क्रोसिंग ओवर तो क्रोसिंग ओवर किसके बीच में होता है जेनेटिक मेटीरियल एक्सचेंज होता है किसके बीच में एक्सचेंज बिट्वीन नॉन सिस्टर क्रोमेटिड नॉन सिस्टर क्रोमेटिड के बीच में exchange होता है लेकिन अगर मैं इसको इसके साथ exchange कर दू समझो ध्यान से मैं इसको इसके साथ exchange कर दू पेर है ऐसा कुछ कर रहे है तो इसके और इसके बीच में exchange करने को कहते है ट्रांस लोकेशन, यहां से question आता है, तो अगर आप से कोई कहे कि homologus pair के बीच में exchange हो रहा है तो आप कहोगे crossing over अगर आप से कोई कहे कि non-homologus pair के बीच में exchange हो रहा है, तो आप कहोगे क्या बोलोगे, आप बोलोगे Translocation तो Translocation अलग चीज होती है Crossing over अलग चीज होती है बिलकुल दिमाग में बिठाओ Translocation different है Crossing over different है clear है कि नहीं बताओ जब दी बताओ Translocation अलग है Crossing over अलग है Crossing over homologous pair के बीच में होगी Translocation किसके बीच में होगी Exchange in non homologous pair यहां से question आएगा और हमेशा याद रखो कि तूट फूट होने से होमोलोगस पेर तूट फूट होने से हमारे पास जो कोई चीज तूटती है फूटती है किसके बीच में एक्सचेंज होता है किसके बीच में एक्सचेंज होता है तूट फूट होने से तूट फूट का में, क्या होता है, कैंसर के लिए, क्रोमोजोमल एबरेशन कैंसर करती, ये वर्ड याद रखना, और फिर हमने क्या बता है, स्ट्रक्चर कैसे बदल सकता है, डिलीशन, डोपिलिकेशन, इनवर्जन और ट्रांस लोकेशन, इसका पहले कोई एक्जामपल पढ आते थे, हम लोग फिला डेलफिया क्रोमोजोम नहीं करो, आपने पढ़ा भी हो, छोड़ दो नहीं उतना डिपूस साहब, ठीक है, सही है सर, clear है, ठीक है, आप कोई और म्यूटेशन सर बताओगे, बताते हैं, change in DNA structure, ये अपने मॉलिकुलर में भी पढ़ाओगा, आपको ये पता है, ये DNA है, सही है सर, DNA बढ़िया सा, सुन्दर सा DNA है, और अगर इसमें you लग रहा है, तो ये RNA है, और जिसके जैसा code होता है, जैसे इसके जैसा ये code है, तो इसको coding कहते हैं, strand कहेंगे, coding strand जैसा RNA बनता है, और उससे amino acid की chain बनती, जिसे polypeptide कहते हैं, जिसके एक त ठीक है आरने में मेरे पास ये कोडोन होते हैं इन्हें क्या बोलते हो कोडोन हमेशा याद रखो कोडोन का मतलब क्या होता है तीन न्यूक्लियोटाइड ओन आरने तीन न्यूक्लियोटाइड इन आरने को हम क्या बोलते हैं कोडोन बोलते हैं क्या बोलते हैं कोडोन और एक को Videotide का A-codon होता है और A-codon एक amino acid के बराबर होता है क्या इस बात में कोई डाउट है आपको जल्दी बताओ वेटा क्या इस बात में कोई डाउट है सोचो ध्यान से नहीं सर, ठीक लग रहा है आगे चलो अब मैं आपको बताने जा रहा हू tort point mutation क्या आपको ये खुबसूरत सा बना हुआ DNA देख रहा है सर बिल्कुल देख रहा है मजा आ रहा है देख के ये देखो A के सामने TET के सामने लाल रन का A बना रखा है अब ये DNA है अब हमें आपको ये समझा रहे हैं What is point mutation? point mutation का मतलब simple सा ये होता है कि किसी एक nucleotide पर mutation हो रही मालो यहां हो रही हो या यहां हो रही हो अब ये किस तरह की हो सकती ये समझना है मुझे point mutation में क्या होता है एक हो सकती है substitution substitution का क्या मतलब है जैसे मालो ये C है इस C को हटा कर ज्यान दे बेटा इस C को हटा कर हम C हटा दे और इसकी जगा A लगा दे आप समझो C को हटा के अगर हम A लगा दे तो इसे substitution कहते है substitution मतलब क्या किया मैंने खुद देखो यह C है और red color का A है तो मैंने C को हटाया और उसकी जगा A लगा दिया आप देख पारे हैं A लगा दिया तो उसे कहते हैं substitution तो substitution किस में होता है on DNA होगा on DNA one nucleotide को बदल देते हैं nucleotide को change करेंगे change करते हैं दूसरे nucleotide से उससे क्या होता है single change होता RNA पे भी single change on RNA RNA पर भी एक ही बदलाओ होता है हना RNA पर भी क्या होगा एक ही बदलाओ होगा ये चीज़ क्लियर है तो substitution क्या है आपको समझना पड़ेगा ठीक है substitution क्या है आपको समझना पड़ेगा कि on DNA ध्यान दे on DNA हमारे पास एक nucleotide change होता है कहां से दूसरे nucleotide से single change होगा RNA में और एक amino acid polypeptide में one amino acid on polypeptide क्या इसका कोई example हमारे इस लेबस में है sickle cell anemia तो sickle cell anemia कौन सी mutation है substitution सिकल cell anemia कौन सी mutation है substitution जिसमें हमारे पास एक nucleotide बदलता है जैसे ये है हना ये C की जगा मैंने ये बदला था ये समझ में आ रहा है ठीक है अब कोई और mutation है देखो आप क्या करो इसको हटाई दो हटाने से क्या होगा C के बाद सीधे T पढ़ेंगे तो इसे हम कहते हैं deletion इसे हम क्या कहते हैं deletion या क्या करो चलो इसको रहने ही देते हैं द्यान दो बटा इसको रहने ही देते हैं यहाँ पर बीच में कोई extra nucleotide लगा लेते हैं इसे कहते हैं addition आपको समझ में आ रहा है तो हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं point mutation का मतलब है single position पर यह दो तरीके का हो सकता है एक हो सकता है substitution बदल दो वदल दिया ठीक है दूसरा हो सकता है addition और deletion addition का मतलब आप क्या कर रहे हो बीच में कोई दूसरा nucleotide C लगा दिया यहाँ पर इसके बीच में extra लगा दिया ठीक है तो जब copy बनाएगा तो यह अपने सामने अभी तो नहीं बाद में यह copy extra बना देगा एक और मालो यह C है तो अपने सामने G बनाएगा इस वाले पर बाद में ठीक है तो या तो addition कर दो समझ में आ रहा है या तो आप क्या करो addition कर दो या आप deletion कर दो उससे क्या होगा बिटा उससे क्या बदला होंगे वो देखो उससे क्या बदला होंगे अगर आप deletion और addition करते हो देखो मेरी बास सुनो आपने देखा है कि RNA पर ऐसे codes होते है तो अगर आप substitution करोगे तो substitution में मालो आपने DNA में change किया यह DNA है इसमें change किया तो क्या होगा आपको जाद जादा क्या होगा इस G की जगा मालो C लग जाएगा हमने का ठीक है G की जगा C लग जया तो क्या मेरे पास कोई बड़ा change हुआ नहीं एक codon में ही तो बदला हुआ यह substitution है लेकिन अगर मैं deletion कर दू deletion कैसे करूँगा मालो मैंने इसको हटाई दिया देखो लेकिन अब क्या होगा देखो यह तीन तीन को ऐसे frame बोलते है तो मैंने क्या किया है मैंने क्या किया deletion को substitution किया तो अगर G को C से substitute कर दिया तो एक single code में बदलावाया सिर्फ इसमें बाकी same रह गया यह चीज clear है यह चीज़ समझ में आ रही है बाकी क्या रहे गया same रहे गया आप देखो बाकी same है यह बाकी same है लेकिन अगर मेरे पास माल लो code ऐसे ऐसे है इस तरीके से है आप खुद देखो ऐसे है तो उस case में माल लो मैं पहले इसको 3-3 को पढ़ रहा था ऐसे हाँ सर ऐसे पढ़ रहे थे लेकिन DNA में change हुआ यह delete हो गया यह हट गया यह माल लो delete हो गया मैं लोब DNA में हुआ था RNA में से हट गया अगर यह RNA में से हट गया तो अब मैं कैसे read कर रहा हूंगा A, G, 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 A, U A, C, G, A, C, C ऐसे read कर रहा हूंगा यह चीज clear है कि नहीं यह चीज clear है तो यह आपके पास जो चीजें हैं आपको समझ में आनी चाहिए कि change in DNA structure है हमारे पास change in DNA structure है तो हमारे पास यह DNA है चीक है उससे हमने RNA बनाना RNA से polypeptide DNA में mutation होती है जो RNA में दिखती है mutation दो परकार की है यहाँ पर एक है substitution G को replace किया C से तो यह DNA में हुआ होगा RNA में तो इसमें सिर्फ एक codon बदला है इसका मतलब एक amino acid बदलेगा लेकिन अगर मैं delete कर दूँ हटाई दूँ यह add कर दूँ तो आगे के सारा frame बदल गया पहले मैं ऐसे पढ़ रहा था A, G, C G, G, A U, A, C अब कैसे पढ़ रहा हूँ A, G, G G, A, U A, C, G ऐसे read कर रहा हूँ clear है कि नहीं तो इसे कहते हैं frame shift mutation तो deletion और addition deletion और addition क्या करती है frame shift mutation करती है यदि आपको ये कम समझ में आया है तो आप जो वो है क्या नाम है उमीद वन में molecular basis of inheritance का lecture है वहाँ ये topic है क्योंकि ये है उसका ये basically clear है mutation में भले ही हमने यहाँ बता दिया तो ये है तो mutation में बिटा आपको यही चीज करनी है अब हम discuss कर सकते है pedigree analysis ठीक है pedigree analysis पे बात कर लेते हैं ये क्या होता है ये होता क्या है इसके questions कैसे बनाते है ये बड़ा हर साल एक question आ जाता है और questions भी कैसे आते है इसके कि मतलब basically आ भी सकता है नहीं ब्या सकता random पिछले 10 साल में दो question आये दो बार आये इस साल आने की probability 50% हर साल 50 होती है सुन लो पहले क्या है pedigree analysis देखो बहुत लंबे time से एक second देंगे बटा हाँ सुन लो द्यान से बहुत लंबे time से हमें ये पता था कि बहुत सारी बिमारियां disease human में होती हैं जो genetic है मतलब बहुत सारी ऐसे disease है जो human में एक generation से दूसरी generation में जाती है और जिसे मैं genetic disorder कहता हूँ ये बहुत लंबे समय से हमें पता था यहां तक कोई doubt है नहीं सर ये ठीक लग रहा है अब क्या हुआ ध्यान सुनेंगे हमने ये देखा कि ये वो genetic trait genetic trait मालो किसी ऐसे individual है जैसे मालो को एक normal individual है उसमें वो trait है कि नहीं है मैं पता कैसे करूँगा क्योंकि अगर plant में कोई trait पता करनी है तो हम test cross करा सकते हैं back cross करा सकते हैं पर क्या human में कोई अपने मरजी के cross थोड़ी होते हैं तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि बहुत पुराने समय से हमें ये तो idea था कि बहुत सारी ऐसी disease या trait जैसे कान हैं हमारे कुछ के ये free हैं कुछ के ऐसा fuse होते हैं तो fuse और free ये लोग भी एक genetic trait है कुछ लोग जीब को ऐसे मोर सकते हैं tongue roller वो भी एक genetic trait है तो ऐसी trait होती है हमें पता था लेकिन उनको trace कैसे करें पता कैसे लगा ये बहुत मुश्किल काम था तो इसके लिए हमने क्या किया basically हमने इसके लिए कुछ technique सोची हमने हमने का कि यार इसका एकी तरीका है क्योंना हम में अगर कोई trait पता करनी है तो हम एक family tree बनाए family tree मतलब हम पता करें कि उसके माबाप में थी उसके दादा दादी में थी की नहीं थी ऐसे करके एक पुरा tree बनाए tree का मतलब एक पुरा chart बनाए उससे idea हो जाएगा कि वो disease है कि नहीं है तो pedigree analysis इसे ही कहते है why we need pedigree हमें क्या ज़रूरत है सुनो ध्यान से in human many traits are genetic जैसे कि tongue roller जीब को मोड पाना ठीक है उससे कोई खास फाइदा नहीं होगा या एक होता है बिटा chemical PTC कहते है phenyl isothiocyanate phenyl isothiocyanate PTC tester यह dominant होता है free or fuse your load तो inheritance study not possible by back cross और test cross human में नहीं करा सकते so we require a family chart हमें क्या चाहिए अब family tree चाहिए अब family tree में मुझे एक ची बताओ अगर मैं ऐसे लिखूं कि यह रमेश है इसकी marriage जो ही है वो रादा से हुई है और उनका एक बेटा है जिसका नाम मालो राजू है तो यह बहुत अजीव लगेगा ना तो क्यों ना यह नाम लिखने की जगा सीधे symbol बनाओ ना symbol बनाओ भाई symbol बनाओ तो हम क्या करते हैं pedigree में पहला तो symbol use करते हैं और trait को trace करते हैं कैसे एक generation से दूसरी generation तक सही है तो सबसे पहले तो symbol जानने पड़ेंगे चलो आओ symbol पर बात कर लेते हैं देखो भई सबसे पहले circle जो है वो female represent करता है मतलब अगर मुझे circle दिखाना है तो वो उससे में क्या दिखाता हूँ female दिखाता हूँ सही है? हाँ सरी है ठीक है अगर मैं box दिखाता हूँ तो उससे male दिखाता हूँ और अगर मैं circle को box से जोडता हूँ marriage दिखाता हूँ एक line लेकिन अगर दो line है तो ये marriage in relative है जिसे consingenious marriage कहते है marriage in relative कईबर क्या होता है relatives में marriage हो जाती तो उसे कहते है consingenious marriage अब देखो अब ये वाली जो line है ये वाली ये क्या है marriage की है इससे same point से अगर दो line आ रही है एकी point से दो चीजे आ रही है ऐसे दो बच्चे आ रहे है इन्हें twins कहते है इन्हें हम क्या कहते हैं twins और अगर एक line सीधी आकर ऐसे बच्चे दिखाते है उन्हें siblings कहते है, मतलब ये sister है, ये brother है, समझ में आ रहा है, तो ऐसी वाली line marriage दिखाती है, ऐसे वाली line बच्चे दिखाती है, अगर एक ही point से दोनों आ रहे हो तो ये क्या होगा, twins होगा, नहीं तो अगर ऐसे करके draw कर रहे हो, तो फिर वो दो बच्चे दिखाएगा, तीक ह अब मेरी बास सुना, अगर हम circle को draw dark कर दें, तो dark का मतलब है, affected male, affected male, या मतलब जैसे मालो, इस male में वो disease दिख रही है, या इस male में वो trade, देखो, सारी trade disease थोड़ी होती है, जैसे fuse और free earlobe, क्या disease हैं सारे, नहीं है, तो हमें ये समझना है, कि ये affected male हो गया, और ये क्या हो गया बिटा, ये affected female हो गया, आप समझ रहें इस बात को, affected female हो गया, तो ये affected male हो गया, और ये हमारे पास affected female हो गया, तो trait दिख रही है, इनमें वो है trait दिख रही है, जैसे माल से मैं आप से कहूँ, sickle cell anemia, ये normal है, इनमें दिख रही है, ये मतलब है इसका, सही है, अब इसक पांच लिखा होने का मतलब five individual, पांच individual हैं जिनमें हम यह नहीं बता रहें कि male है कि female है, क्या है आपको symbol समझ में आ गए, तो यह symbol है जो किसमें use होते है, pedigree में use होते है, pedigree को समझने के लिए कुछ दो चीजी आपको ध्यान रखनी है, pedigree काम करता है probability पे, क्या हो सकता है, उन सब पे काम करता है, symbol पहले याद कर लो एक बर फटा फट से pause करके, फिर हम आगे discuss कर सकते हैं इसको, छीक है, clear है, फिर हम इसको आगे discuss करते है, clear है, ठीक है, अब हम बात करते हैं genotype की, अगर हम बात करते हैं genotype की symbols की मेरी बात सुना, ध्यान से सुना, यह बहुत ध्यान चीज बताऊंगा जो question बनाने के लिए आपको बहुत help करेंगी जैसे कि अगर मैं आपसे कहता हूँ कि ये जो है ये चीज ये जीनो टाइप्स होते हैं और ये कौन सी trait के होते हैं autosomes के मालोग कोई trait autosome पर है उन्हें हम कहते हैं autosomal तो ये जीनो टाइप किसके हैं autosomal trait के जैसे chromosome दो परकार के होते हैं एक होता है sex chromosome और एक होता है normal उन्हें autosomes कहते हैं अगर किसी कोई trait आप वो आली पढ़ रहे हो pedigree में जो autosome पर है तो उनमें आपको ये symbol use ये genotype use करने हैं और अगर आपको द्यान देना बिटा अगर आपको इस चीच को समझना अगर आपको sex link trait use करनी है तो उसमें ये genotype मतलब जो x वाला उसको use करोगे बैए देखो simple सा logic ये है कि आपको ये पता है देखो इधर देखेंगे बिटा आप इधर द्यान देगे एक सेकेंद दो बिटा देखो मैं क्या बहुत बोल रहा हूँ आपसे मैं आपसे सिर्फ ये बोल रहा हूँ कि आपके पास क्रोमोजोम दो तरह क्यों होते है एक ये है ठीक है और एक मालो ये है X और Y ये क्रोमोजोम है इनको आप आप आटोजोमल कहते हो कि नहीं बता इन क्रोमोजोम्स को आप क्या बोलते हो आटोजोम्स कहते हो तो अगर कोई करेक्टर आटोजोम्स पर है जैसे मालो कोई भी करेक्टर तो उसके लिए अगर आप genotype यूज करोगे तो capital A, capital A, capital A, small A, ये वाले genotype यूज करोगे और अगर कोई character इन पर है जिने आप sex chromosome कहते हो, X पर हो या Y पर हो तो यहाँ पर जो genotype आप यूज करोगे, मतलब उनके लिए कुसी भी organism के लिए वो XX और XY यूज करोगे जैसे माल लेते हैं थेलेसीमिया ओटोजोमल डिजीज है, तो उसके लिए genotype आप ये यूज करोगे समझ में आ रहा है, sickle cell anemia एक ओटोजोमल डिजीज है, आप ये genotype यूज करोगे उनको दिखाने के लिए लेकिन अगर आप के पास color blindness है, जो sex link डिजीज है, उसके लिए आप ये वाले genotype यूज करोगे तो genotype को लेके ये बात बताई मैंने, तो ये sex link के लिए, अच्छा, symbol क्या यूज करना देखो जैसे ये वाला symbol है, और ये वाला, ये normal का है, मतलब ये normal लोगों के लिए है और अगर मैं इनको dark कर दूँ, आपको पता है, dark कर दूँ, तो ये किस के लिए हो गया? affected के लिए क्या आपको इतनी बात समझ में आई? अब जरह मैं आपको एक चीज सिमझाता हूँ, देखो माल लो, आप से कोई कहे, ध्यान दूने, आप से कोई कहे जान देदा बिटा, समझे न, इसको बहुत important है, डिजीज ऑटोजोम पर है और रिसेसिव है, कैसी है? resetting है, क्या मेरी बात समझ पा रहे हो? हाँ, अशरा आपको आपको इसका जो genotype है, जो genotype है, नौर्मल वाले का कैसे लिखो कि देखो, अगर कोई चीज recessive है तो मुझे बताओ किस stage में दिखेगी sir homogigous stage में दिखेगी भाई homogigous recessive state में दिखेगी कि नहीं खुद बताओ अगर कोई disease autozone पे सलो recessive है तो कब दिखेगी homogigous stage में तो normal वाले का genotype capital A, capital A or capital A small A होगा कि नहीं बताओ और जिसको disease है उसका क्या होगा small A small A होगा clear है कि नहीं आप खुद सोचो कि अगर कोई normal है और disease recessive है तो कैसे दिखेगी small A small A पे दिखेगी इसका मतलब यह हुआ कि normal वाले का symbol यह होगा और इसके नीचे अगर आपको genotype लिखने है तो आप यह लिख सकते हो इन में से कोई भी किसमें autosomal recessive में और affected वाले में आपके लिए symbol यह होगा और इनके लिए अगर आप genotype लिखोगे affected में तो सिर्फ यह आएगा तो यह चीज symbol होती है और यह genotype होता है मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं तो autosomal जो है इसको ध्यान से पढ़ना autosomal recessive recessive मतलब disease recessive है तो recessive disease को अगर आप दिखाओगे तो small इसे ही तो दिखाओगे और affected का symbol यह होता है clear है मालो आप से कोई कहे autosomal dominant disease है मेरी बात सुनो अगर disease dominant है तो इसमें भी दिखेगी और इसमें भी दिखेगी तो यह तो genotype हो गया dominant का और disease दिख रही है इसका मतलब यह वाले और यह वाले तो यह affected का symbol है समझ रहे हो यह affected का क्या है symbol है यह affected का क्या है symbol है हा ना और यह affected का genotype हो गया clear है बात, समझ लो ध्यान से दूसरी बात क्या है बिटा दूसरी बात क्या है दूसरी बात क्या है, small A, small A ठीक है और ये हमारे पास क्या हो गया, genotype हो गया ये कैसा होगा ये normal है ऐसे वाला, समझो अगर कोई disease dominant है, मुझे बताओ tall dominant है, कब दिखता है capital T, capital T, capital D, small T ये देखो, capital A, capital A capital A, small A, dominant और उसका symbol कैसे देखो disease dominant है, तो dark भी करेंगे अच्छा, तो normal वाले को कैसे लिखोगे, small A, small A लिखोगे इसका उल्टा है कि नहीं, just clear है कि नहीं अब मालो sexling recessive है sexling recessive का मतलब ये हो गया कि अगर ये female normal है हना, तो normal female जो है, उसके दो genotype हो सकते, एक normal XX, या X के साथ XC समझ रहे हो, मतलब उस पर एक disease वाली जीन तो है पर वो normal है क्योंकि disease recessive है तो जो female disease होगी, जिसको dark circle से लिखोँगा, उसके दोनो X पर trait होगी, affected वाली XC और XC दोनों पर होगी, तो ये वाली affected female है तो दोनों X पर है, और normal वाले पर ये देखरो unaffected है, और ये carrier कहते है इसे, male की case में दो ही possibility है, या तो वो normal होगा, तो normal कैसे लिखोगे, X और XY, और affected वाले को कैसे लिखोगे सिदे XY लिख दिया, और affected वाले को कैसे लिखोगे XC और Y, तो male में carrier नहीं होता और Y link क्या होगा, उसमें एक ही possibility है, Y पर trait होना तो ये उसको ऐसे दिखा दोगे dark करके, और Y पर नहीं है, तो ऐसे, तो मैं आपको क्या समझा रहा हूँ, symbol समझा रहा हूँ, समझो ध्यान से सबसे पहले आपको simple भासा में ऐसे समझो, अगर आपको ये समझ कम आया, तो आपको फिर से ऐसे समझो देखो, माल लो मैं कहता हूँ disease recessive है, मैं आप से कहता हूँ, disease recessive है आप मुझे खुद से बताओ, recessive character कब दिखता, homo jagus state में तो ये इसका genotype आ गया और disease होने का मतलब आप उसे क्या करोगे, dark करोगे तो इसका मतलब normal वाले फिर कैसे हो जाएंगे, वो ये वाले आ जाएंगे आ रहा समझ नहीं आ रहा ये वाली बात हाँ सर, और अगर disease या कोई भी trait, dominant है तो dominant वाली चीज कैसे दिखती है, सर, homo jagus और heterogigus दोनों में तो ये हो गया, और disease का मतलब इसको dark करोगे, इसको dark करोगे और normal का मतलब क्या हो गया ये वाला क्या हो गया, small-e-small-e हो गया बस, यही तो समझना है main और female में, अगर चीज है, इसको ध्यान रखेंगे अब यहां से हम आगे जाएंगे, और कुछ आपको genotype लिखना सिखाएंगे ज्यान से सुने, मैंने आपको condition दी है, autosomal recessive, अगर आपको मेरी बात समझ में आई autosomal recessive, इसका मतलब ये वाला individual affected है और ये वाले individual normal है, क्या आपको मेरी बात समझ में आई के नहीं क्योंकि मैंने disease को क्या लिखा है recessive, recessive कब दिखता है, homo जाएगा state में इसका मतलब ये हुआ, कि आप इसको small a, small a लिखोगे बाकी के बचे वे को आप क्या लिख सकते हो capital a, capital a और capital a, small a इन सब को लिख सकते हो जैसे इसको भी क्या लिख सकते हो capital a, capital a, capital a, small a इसको भी लिख सकते हो पर मैं आप से एक सवाल पूछना चाहरा हूँ अगर मुझे यहाँ small a चाहिए तो यहाँ से small a आना भी तो चाहिए इसका एक small a इसमें आएगा एक इसका small a इसमें आएगा तो इसको फिर capital a small a लिखेंगे ना ये तो होई नहीं सकता आया समझ में नहीं आया सोचो द्यान से simple ये समझो कि autosomal recessive का क्या मतलब है ये वाला individual affected है affected का मतलब dark इसका genotype लिखो पहले तो मालो आपसे कोई कहे कि autosomal dominant है autosomal dominant का मतलब जिसको disease है वो ऐसे वाले है ये affected है और ये वाले normal है तो इसका मतलब ये हो गया कि ये वाले जो normal वाले उनके नीचे क्या लिखोगे small a small a ठीक है तो affected वाले में क्या option आया आपके पास capital a small a capital a capital a आया कि नहीं तो इसका मतलब ये है कि अगर आपको यहाँ small a लाना है तो यहाँ capital a small a होगा ना सोचो सोचो खुद से भाई autosomal dominant disease dominant है कब दिखेगी दो ही case में दिख सकती है अगर disease dominant है तो दो ही case में दिख सकती है ना या तो वो capital a capital a हो और capital a small a हो और dominant का मतलब डार्क कर रखा sorry affected का मतलब डार्क कर रखा है तो ये वाला individual normal होगा ना आ रहा है समझ ये वाला individual normal होगा ठीक है सर अब ये देखो मालो मुझे sex link recessive बनाना है sex link recessive का क्या मतलब है disease expert है और recessive है तो दोनों expert होगी तभी दिखेगी अगर female dark कर रखा है तो दोनों expert है सही है अब यहाँ देखो male भी affected है तो उसके एक expert है ठीक है अब आप खुद सोचो कि इस female में दो x है एक x तो यहाँ से आ गया इस male से तो ये दूसरा वाला x तो इस वाले female से आएगा ना पर ये female normal है तो एक x normal एक affected अब यहाँ पर देखो जरा ध्यान से बेटा ये वाला x देखो इस वाली female में x एक x यहाँ से आएगा ये आ गया तो दूसरा normal वाला चाहिए तभी तो ये normal दिखेगी अब ये male normal है इसका मतलब y तो यहाँ से आ गया है तो यहाँ से सिर्फ x आएगा ऐसे लिख सकते हो ठीक है समझ आया तो अगर disease sex link recessive है और female में दिखरी है उसके दोनो x पर होगी सही यह observation है question करने से पहले अगर y linked है तो y link का मतलब है कि वो x और y y पर है तो x और y y पर है सही है तो इस वाले में भी तो y यही वाला आएगा तो यह गलत बना हुआ इसको भी dark होना चाहिए क्योंकि अगर इस वाले male में है तो उसके सारे sun में जाएगा तो इसका मतलब male to all sun तब पता चलेगा वो y linked है x link में क्या होगा female को affected लाने के लिए एक female carrier होगी दूस male affected होना चाहिए तब ही दो female में x आएगा clear है तो हमने कुछ rules सीखने है बिटा कुछ rules सीखने है pedigree बनाने के लिए सांज सुनना अगर कोई भी pedigree sex linked बनाते हो sex link मतलब x chromosome पर है sex link recessive है कोई भी pedigree अगर आप sex link recessive बनाते हो तो बनाते वक्त आपने क्या point ध्यान रखने है बहुत जरूरी points है जो मैं बोलने जारहा हूँ sex link recessive के लिए बहुत जरूरी point है देख़ो आपने क्या point ध्यान रखने है सबसे पहला point जो important है ध्यान देंगे बिटा सबसे पहला point जो important है जो आपने ध्यान रखना है sex link के लिए वो ये है कि अगर female affected है जिस पे xc xc है तो उसके father पे affected होना जरूरी है समझ रहे हो तो female affected कब होगी when father is affected father is affected female affected होगी जब father affected है क्या आपको ये clear है कि नहीं सही है हाँ सर ठीक है female affected होगी जब father affected है कि नहीं है ठीक फादर affected होगा तभी दूसरा affected female का जैसे मालो ये affected female इसका मतलब ये sex link हो सकता है क्या ये sex link नहीं हो सकता note sex link क्यों sex link नहीं हो सकता क्योंकि father normal है female affected है clear है क्योंकि sex link recessive नहीं हो सकता दूसरी बास सुना अगर मुझे अगर मेरे पास female affected है मालो ये female देखो कोई female affected है ये देखो कोई female sex link है affected है तो उसके सारे male child में disease होनी चीए क्योंकि female affected का मतलब दोनों x यहाँ पर है तो उसके सारे male child में तो affected female के पैना rule देखो rule आपको समझने पड़ेंगे अगर आपको pedigree देखना है तो observe करना आना चीए सबसे पहले आप क्या observe करोगे आपको ये देखना चीए sex link कैसे पहचानते है sex link का मतलब x पे होना अगर female affected है तो उसके सारे male child affected होंगे और female को affected लाने के लिए father affected होना चीए तो affected female have all male child affected all male child affected सारे male child affected आएंगे क्या मेरा point clear है के नहीं आपको बता दो जल्दी से हासाथ बिल्कुल clear है ठीक है अब इज़र आ जाओ मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि इन दोनों को देखकर बताओ कि autosomal recessive इन में से कौन सा नहीं हो सकता मेरी बात सुना autosomal recessive का मतलब small a small a वाला affected होता है क्या मेरी बात समझ पा रहे हो तो जो dark वाला है वो small a small a है अगर मुझे इसको small a small a लाना है तो normal वाला capital a small a होगा तो ला सकता हूँ हासर आ जाएगा small a इससे आ जाएगा small a इससे आ जाएगा तो ये ठीक है autosomal recessive बन जाएगा अगर मैं इसको small a small a लिख दूँ तो क्या ये आ सकता है नहीं आ सकता है क्योंकि ये normal है तो आपको समझ में आना चाहिए कि अगर मैं देखते ही पहचानना चाहूँ कि कोई autosomal recessive है कि नहीं है तो मैं कैसे पहचानूँगा अगर दोनों parents में affected है तो ये normal नहीं आ सकता ठीक है अगर मेरी बास सुनो ये pedigree autosomal recessive नहीं हो सकता अगर दोनों parents affected है और वो normal progeny है ऐसे ही अगर autosomal dominant की बात करें तो capital A, small A, capital A, small A है तो यहाँ पर आप क्या ला सकते हो, small A ला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है autosomal dominant का मतलब जो dark वाला है वो capital A क्या होगा? capital A, small A और capital A, capital A होगा और जो normal वाला है वो small A, small A होगा, तो यह वाला pedigree कभी भी autosomal dominant नहीं हो सकता यह होगा और यह वाला जो pedigree है ध्यान सुनेंगे, यह वाला pedigree कभी भी autosomal recessive नहीं हो सकता यह होगा तो आपको मैं कुछ rule बता रहा हूँ, pedigree solve करते वक्त एकदम से बनेगा, कैसे बनेगा सुनो सबसे पहला rule, violent कैसे पहचानोंगे? affected male से उसके सारे male sun में जाएगा father से सारे male में जा रहा हो, तो वो violent है सही है, पहला rule याद हो गया? सही है दूसरा rule, अगर female को disease है, तो सारे male child में जाएगी और अगर मुझे, जान जुनेंगे, अगर मुझे female में disease लानी है, तो father affected होना जी तीसरी बात, अगर marriage check करो, एक affected है, एक normal है अगर ऐसी marriage दिखें, कैसे वाली? एक affected है, देखो एक affected है, एक normal है, तो वो किसी का भी बन सकता है autosomal dominant या recessive बन सकता है, लेकिन एक ऐसा pedigree जिसमें दोनों affected है और ये normal है ये कभी भी autosomal recessive नहीं बन सकता और एक ऐसा pedigree जिसमें दोनों normal है और एक affected है बच्चा ये autosomal dominant नहीं बन सकता, हमेशा याद रखो हैं मैंने observation से बनाए किसी पुस्तक के नहीं है कुछ-कुछ चीजे मिलती हैं पर कुछ हम observation से इकठा करते हैं तो हो सकता है कुछ time के बाद बहुत सारे लोग इसे पढ़ा रहे हो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन मेरा main point से विए है कि आप कुछ rule मैं आपको समझाता हूँ क्या मैं बात बोल रहा हूँ मैं ये बात किया रहा हूँ मैं direct कैसे पहचान हूँ अध्यान से देख माल ले मेरे पास ये pedigree बना हुआ है इस pedigree में ये देख ये affected है ये normal है कितनी marriage है पहले ये देख सर marriage कितनी कितनी एक ये marriage है एक ये marriage है और एक ये marriage है इन तीनों marriage में एक affected एक affected एक affected दूसरा partner normal है लेकिन ये वाली marriage में दोनों affected है और इसके normal बच्चे है तो ये कभी भी autosomal recessive नहीं बन सकता तो ये पूरा ही pedigree autosomal recessive नहीं हो सकता चाहे कुछ हो जाए आप चेक कर लेते हैं किसका है ये देख ध्यान से कैसे चेक करते है कैसे चेक करते हैं मैं वो बता देता हूँ सबसे पहले ये देख कि ये female affected है affected पहले पहले y-link के लिए देखते है y-link कैसे चेक करोगे आप देखो ये male normal है पर affected male आ गया चलो ये चोड़ते है यहाँ पर कोई male है नहीं अच्छा देखो ऐसे देख लो ये affected male में ये वाला male क्या है normal है इस male का ये बेटा थोड़ी है दमाद है न भाई ये जो male है इससे कुईसी male में तो गया नहीं सब female थे देखो ये child female है ये child female है ये child female है चोड़ देटे है इस male से normal male है न तो ये wild link नहीं है ये pedigree अब बात करते है एक्स लिंग के लिए एक्स लिंग का क्या rule है affected female का male child affected होना चाहिए सही है female affected होना लाने के लिए male child affected चाहिए सही है अब जराइए ये देखो ये दोनों affected है ये normal नहीं आ सकती एक्स लिंग नहीं है दूसरी चीज क्या है बिटा कि अगर मुझे ये female affected लाने है तो father में disease होनी चीज़ थी एक्स लिंग भी नहीं है अब ये दो रह गया autosomal recessive और autosomal dominant रह गया अब चेक करो कितनी marriage है एक, दो, तीन और चार चारों marriage में से ये एक normal और affected है ये वाला दोनों क्या है affected है अगर ये affected है और autosomal recessive होता तो इनको मैं small a small a लिखता फिर ये कैसे आ जाता तो इसका मतलब ये है ये क्या नहीं हो सकता autosomal recessive नहीं हो सकता ये autosomal dominant का pedigree है आ रही है समझ ये autosomal dominant का pedigree है बिटा autosomal dominant का pedigree है क्या ये बाते clear हैं के नहीं सोचो सोचो इस चीच को सोचो दिमाग लगाओ हाँ सर समझ में आ रहा है अब ये देखो जरा इस pedigree को observe करते है father affected है daughter affected आ रहा है father affected है daughter affected आ रहा है पर इस affected daughter के लिए father affected नहीं है तो क्या ये while linked है while linked होगा देखो father से sun में गया है उसके sun में गया नहीं while linked नहीं है कुछ के मन में आता है सर आदा हो सकता आदा नहीं होता पूरा पूरा pedigree एक जय सही होता है X-link है क्या चेक करते हैं फादर अफेक्टेड है डॉटर अफेक्टेड आ गई ठीक है ये फादर अफेक्टेड है डॉटर अफेक्टेड पर इस डॉटर के अफेक्टेड होने के लिए फादर अफेक्टेड नहीं है तो X-link भी नहीं दो रह गए autosomal recessive, autosomal dominant अब जड़ा marriage चेक करो ये वाली marriage ये वाली और ये तीन marriage हुई है इसमें तीनों marriage में एक affected एक normal है, ये दोनों का बन सकता है, autosomal recessive और autosomal dominant दोनों का बन सकता है, आई समझ कैसे किया मैंने ये logic है basic करने का और देख बिटा, ये देख इस वाले में देख, खुद से देख दर कौन सा बनेगा, सबसे पहले y-link से चेक करते हैं, ये male affected है पर ये वाला male normal है, y-link है नहीं, x-link के लिए चेक करते है x-link मुझे x-link के लिए क्या rule है, अगर female affected है तो father affected होना x-link भी नहीं है, अब रह गया autosomal recessive, autosomal dominant कितनी marriage है, चेक करेंगे, एक दो तीन और चार ठीक है, अब ये दोनों का ही नहीं बन रहा है, अच्छल में, चलो एक को dark कर देते है इसको dark कर देते हैं, नहीं तो बनेगा नहीं चीक है, अब देखो क्यों नहीं बनेगा, बताऊंगा, reason है उसका, देखो ये वाले दोनों affected है, ये normal आ रहा है, तो ये कभी भी क्या नहीं हो सकता, autosomal recessive नहीं हो सकता, ठीक है, मैंने इसको इसलिए dark के कि normal का affected आ रहा तो तो पर dominant भी नहीं हो सकता, तो यहां से ये recessive नहीं होता, वहां से dominant नहीं होता तो अगर ये autosomal recessive नहीं है, तो कौन सा ही, autosomal dominant है ठीक है, तो इस PDF में आपके पास एक ये, आप इसको screenshot लेके रोक लेना, lecture को, और बना के देखना, ये कौन सा बन रहा है ठीक है, clear है, रोक लेना बना के देखना, और फिर एक ये वाला बना के देखना, ठीक है, मैंने PDF की form में छोड़ा वा, और एक ये वाला, और चैट में मुझे answer बताना क्या-क्या बन रहा है ठीक है, clear है, आपको तरीका बता दिया अगर female को disease है तो सारे male child में होगी autosomal recessive के लिए, clear है, ये तरीका है बनाने का और इसमें एक चीज है बिटा, आपको trait भी पता होनी चाहिए, जैसे कि माल लो, autosomal recessive कई बार क्या होगा, trait ना देकर सिधे example देगा, मतलब जैसे यहाँ पर ये लिखावाने देखो, मैं आपको बताता हूँ ट्रेट कौन कौन सी होती है, पहला जो autosomal recessive, कौन कौन सी है सिकल सेल अनीमिया, थेले सीमिया, फिनाइल किटोन यूरिया सिस्टिक फाइबरोसिस, मस्कुलर डिस्टॉफी ये डिजीज वो है जो एक्स क्रोमोजोम, सोरी, autosomes पर होती है उसके बाद autosomal dominant, myotonic dystrophy इसका pedigree दे रखा है सेक्स लिंग में कौन कौन सी याद करोगे color blindness, hemophilia वाइल लिंग ट्रेट कौन सी होती है hypertrichosis, TDF hypertrichosis मतलब कान पर ऐसा हेर होंगे और TDF का मतलब एक gene होती है testis determining factor तो मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि कई बार pedigree में autosomal dominant ना लिखकर यहां myotonic dystrophy लिख सकता है हाँ सर ऐसा कर सकते हैं और autosomal recessive ना लिखकर यहां PKU लिख दे X-link की जगा color blindness लिख दे हाँना और Y-link की जगा वो क्या लिख दे आपको hypertrichosis या TDF लिख दे तो यह भी कर सकता है इसलिए इन traits को याद करना होता है यह कौन सी traits है जो NCIT में दे रखे हैं disease की form में autosomal recessive मतलब यह वाली trait autosomal dominant मतलब यह वाली trait और sex linked कौन सी मतलब X chromosome पे sex link recessive है यह दोनो color blindness और हमारे पास क्या आगे है hemophilia while linked क्या है हमारे पास hypertrichosis और TDF है clear है यह while linked है सही है यहां तक समझ में आ गई जल्दी देख लो सही है बढ़िया तो अब यह बेटा आपका pedigree को complete करता है अब इसके बाद से हम लोग discuss कर रहे हैं genetic disorder इसके बाद से हम क्या genetic disorder देखे क्या है हमारे पास genetic disorder क्या होते हैं अगर मैं आपसे एक simple बासा में पूछू तो आप क्या बोलोगे normally हमें क्या दिखते हैं कि बहुत सारे disorder ऐसे होते हैं जो parent से progeny में जाते हैं तो normally हम genetic disorders उन disorder को बोलते हैं जो parent से progeny में parent से progeny में inherit होते हैं और वो express हो सकते हैं तई बर express होंगे नहीं होंगे यह charity नहीं है पर express हो सकते हैं तो genetic disorder को अगर मैं बोलूँ क्या है तो यह क्या है बिटा यह trait है या disorder है disorder है trait या disorder है जो transfer होंगे from parent to progeny हाना transfer होंगे कहां से transfer from parent to progeny parent से progeny में जाएंगे कोई doubt है इस बात में नहीं सर यह समझ में आ गया अच्छा genetic disorder को हम दो category में डिवाइड करते हैं आपकी anxiety according एक होता है बेटा mendelian disorder what is mendelian mendelian disorder क्या होता है कि जैसे हमने mendel का cross बनाया था ना capital T को small t small t से cross करा कर हमने result बनाया तो normally क्या होता है mendelian disorder वो होते हैं जो mendel का pattern follow करते हैं कि पेरेंट्स में जो trait है वो जोडे में हैं दोनों में से एक किसमें चला गया gamit में और फिर zygote में दोनों combine हो गया तो कहीं ना कही mendel का pattern follow करते हैं ऐसा नहीं mendel में हुआ था mendel का pattern follow करते हैं तो mendelian disorder क्या होते हैं they follow mendelian pattern of inheritance they follow mendelian pattern of inheritance यह mendelian pattern of inheritance follow करेंगे clear है कि नहीं कोई doubt है बता दो तो यह mendelian pattern of inheritance follow करेंगे और ये होते क्यों है occur due to point mutation ये किसकी वज़े से होते हैं point mutation की वज़े से होते हैं और इनको आप pedigree पे draw कर सकते हो can be traced on pedigree pedigree analysis से आप इनको trace कर सकते हो इनको trace कर सकते हो आप समझे रहों मैं क्या क्या ना चाह रहा हूं तो हमारे पास क्या है बिटा हमारे पास क्या है कि mendelian disorder आपको पता होना चीए जो follow करते हैं mendelian pattern of inheritance जो होगा due to point mutation और can be traced on pedigree उनको हम trace करते हैं किस पे pedigree पे trace कर सकते हैं मतलब क्या हुआ कि आप pedigree के थूँ ने पता कर सकते हैं ये जो हम पढ़ेंगे न बिटा सिकल सेल अनीमिया और ये color blindness ये सब इसी में आता है सिकल सेल अनीमिया, color blindness ये सब मेरा पास किस में आता है mendelian disorder में आता है कोई doubt है बताओ, समझ में आ रहा है इसको pedigree के थूँ study कर सकते है mendel की तरह है, जैसे character जोडे में होते है न, फिर gamut बनाते वक तो अलग होते है, फिर zygote में दुबारा combine होते है, same pattern follow करता है chromosomal disorder क्या होता है बिटा अच्छा इसका reason उमने point mutation बता है, ये क्या होता है बिटा not follow mendelian pattern मतलब ये randomly बनते है तो जरूरी नहीं है mendelian pattern follow करें, पहला point तो ये समझ में आ गया, दूसरा क्या है बिटा, ये कैसे होते हैं, occur due to due to anuploid, मतलब chromosome number कम जादा होता है, इनका जो reason है, वही है non-disjunction non-disjunction का मतलब हो गया, chromosome number का कम जादा होना, और इनको नहीं trace कर सकते, can't be traced, किसके according, on pedigree, इनको pedigree में trace नहीं कर सकते अब मैं क्या करूंगा आपको mendelian और chromosomal को detail पढ़ाने ही जा रहा हूँ, ये last topic है, और बहुत ध्यान से पढ़ना ये NCIT से आता है बिटा, इसमें दो तरह के question आते हैं, एक disease के symptoms के बारे में पूछ सकता है, दूसरा इनका कोई cross-based question आ सकता है, हमेशा इस चीज को बहुत ध्यान से रखना अपने दिमाग में, चलो start करते हैं वटावट से, सबसे पहले हम बात करते हैं, क्रोमोजोमल डिसॉडर की, अगर आप से कोई पूछे कि क्रोमोजोमल डिसॉडर क्यों बनते हैं, तो due to non-disjunction, क्यों बनते हैं, non-disjunction, क्या करना है, non-disjunction करना है, कब इन एनाफेज वन, एनाफेज वन में non-disjunction होती है, उसकी वज़े से एन्यूपलोईडी होती है, एन्यूपलोईडी आपको पता दिया था, क्रोमोजोम की संख्या कम जादा होना, उसके एक्जामपल आपके पास turner syndrome है, clean filter और down syndrome, ये वो हैं जिनके बारे में NCIT ने detail दी है, अब कुछ और एक्जामपल अगर आप चाहो पढ़ना तो कौन से हो आप चाहो तो सूपर मेल लिख सकते हो, हना वो 44 प्लस XY होता है, ठीक है, सूपर फीमेल हो सकता है, क्रोमोजोम इसमें, जिसमें 44 प्लस XXX होता है, ऐसी कुछ डिजीज भी है, clear है, पर हमारा focus इन तीन पे रहेगा क्रोमोजोमल डिसॉडर में, clear है, बिलकुर, सही है, तो ए पेटा, क्या करना चाहिए, इनका, इन डिसॉडर के बारे में, simple, क्या पढ़ना चाहिए, नाम, ठीक है, उनका जीनो टाइप, समझो, वो मेल होंगे की फीमेल होंगे, ये चीजे पढ़नी है, जैसे, for example, मैं सबसे पहले, यहाँ पर लिख रहा हूँ, disease का नाम, Turner's syndrome, लिख होता है, तो 44 प्लस X naught है, तो total कितने क्रोमोजोम हो गए, 45 हो गए, सही है, Turner's syndrome में, ये male है कि female है, बेटा, ये female है, क्योंकि X क्रोमोजोम है, fertile है कि sterile है, sterile होता है, ये female में ovary rudimentary होती है, तो इसके जो symptom है, वो short stature है, height कम होती है, ठीक है, female की rudimentary ovary होती है, कैसी ovary होगी, rudimentary ovary होती है, और ये female क्या है, sterile होती है, हना sterile होगी, तो ये Turner's syndrome है, बेटा, short stature होगा, rudimentary ovary मतलब, ovary में gametes develop नहीं होगे, मालनो second disease का नाम है, मैं लिखता हूँ clean filter, अब clean filters जो है, उसमें extra क्रोमोजोम है, 44 प्लस XXY, टोटल क्रोमोजोम कितने हो गए, 47 ह अब ये क्या है, क्योंकि Y क्रोमोजोम है, male है, और ये भी sterile होता है, अब ये वो male होता है, जिसमें female like character होते हैं, तो male with feminine character, male with feminine character, male ऐसा जिसमें feminine character है, female जैसा character है, clear है के नहीं, बता दो जल्दी से, ये वो male है, जिसमें female like character है, एक सकिन देंगे मुझे, क्लियर है हाँ सर अब सुनो मेरी बात अब female like character मतलब breast development उसे कहते हैं गाइनीको मास्टिया कहते हैं हना female breast development होती है पर ये जो होते हैं बिटा male होते है female like character और इसमें test is well developed नहीं होते हना properly developed नहीं होंगे ठीक है चलो आगे बात करते हैं एक सबसे जादा detail आपको NCRT ने इसकी द syndrome की हना और ये disease जो है ये मतलब क्या है 47 chromosome है इसमें 21st extra होता है उसकी trisomy होती है ठीक है डाउन syndrome जो है 1866 में Langdon Down ने discover किया था किसने discover किया था Langdon ने क्या ये बात समझ में आ रही है हाँ सर ठीक है ये इसका genotype हमने लिग दिया ये male भी हो सकता है और female दोनों में से कोई भी आइदर male और female कुछ भी हो सकता है ये बेटा fertile होते हैं देखो मेरी बात समझो Down syndrome mentally retarded होते हैं पर ये fertile होते हैं sterile नहीं होते ठीक है ठीक है आगे सुनो इसके symptom इसके symptom है बेटा open mouth हना furrow tongue psychomotor मतलब क्या हुआ एक तरीके से mental retarded हो गया ठीक है और बेटा loops दे रखी हैं finger पे distinct palm crease distinct palm crease अब इसका भी short stature होता है palm crease मतलब हाथ पे proper palm crease पढ़ थे short stature है बेटा और by birth देखो इसके symptoms दो जगा लिखे हैं मेरी बात सुनना दो जगा symptoms लिखे हैं एक symptom write-up में लिखे हैं दूसरे symptom एक diagram दे रखा karyotype हाना karyotype क्या मतलब chromosome की arrangement महाँ symptom लिखे हैं open mouth लिखा है forehead जो लिखा है flat लिखा है उसके साथ उसमें एक चीज और लिखी है बिटा उसके साथ एक चीज और लिखी है congenital heart disease congenital heart disease लिखी है ऐसी heart disease जो क्या है congenital है congenital मतलब by birth हमारे पास क्या है heart disease present है मतलब by birth heart disease present है ये लिखा हुआ है तो ये कुछ symptoms हैं किसके बिटा Turner's down syndrome के और सबसे ज़ादा इन तीनों में ये वाली disease होती है down syndrome एक case होता है कि female में ovum जो होगा अगर later stage में बने मतलब menstrual cycle जो होगी higher age में जाकर हो रही है जब gamut बन रहा है उस case में female में chromosome number unequal बनने के chances जादा है मतलब female जो higher age में child birth करती है उसमें non-disjunction की संभावना बढ़ जाती है chances बढ़ जाते हैं इसी लिए इसी लिए जिस female में child birth higher age में होगा वहाँ जादा chances है इसके किसके down syndrome के clear हो गया के नहीं ठीक है सही है अब जड़ा हम बात करते हैं mendalian disorder की और उसमें हमारे पास एक list है जो हमें पढ़नी है सुन लो ध्यान से बहुत important है list क्या है देखो मुझे आपको mendalian disorder जो पढ़ानी है वो कौन कौन सी है एक मेरे पास autosomal recessive है चीक है autosomal dominant है और ex-linked है autosomal dominant में सिर्फ नाम दे रखा है myotonic dystrophy सर इसकी detail NCRT में है क्या नहीं एक तरह की muscle damage होती है ये चीक है उसके अलावा अगर चाहो तो एक disease होती है जो nerve disorder है huntigan scoria कहते हैं उसे ये एक extra नाम दे रहा हूँ मैं आपको ताकि कभी option में हो तो solve कर ले जाओं सही है सही है बटा उसके अलावा ex-link में दो disease पढ़नी है आपने एक पढ़नी है आपने color blindness और दूसरी आपने पढ़नी है ah hemophilia इन दोनों के बारे में पढ़ना है और autosomal recessive में जो detail दे रखी है वो सिर्फ इन तीन की पढ़नी है तो तीन disease ये पढ़नी है आपने और दो disease इनकी पढ़नी है बस इनकी detail नहीं है जैसे cystic fibrosis और muscular dystrophy का only नाम दे रखा है name mention है हना name mention है देखो मेरी बास सुनो ये भी muscular dystrophy है ये भी muscular dystrophy है पर ये autosomal recessive वाली है और ये dominant वाली है इसका नाम myotonic dystrophy है ये कुछ disease है जो autosomal recessive है नाम पता होने चीए पर आपको आती हो ज़रूरी नहीं है जैसे albinism मतलब skin पूरी सफेद रहती है alcapton urea मतलब urine में alcapton release हो रहा है एक nerve disorder है टेस एक disease कह रहे हैं आप समझो तो इनके सिर्फ नाम पता हो तो आपको detail में क्या-क्या पढ़ना है sickle cell anemia, PKU, thalassemia, hemophilia और color blindness कोई doubt है क्या सोचो दिमाग में समझ में आ रहा है क्या पढ़ना है मतलब medellin disorder में total 5 disease पढ़नी है सबसे पहले मुझे बात करनी है sickle cell anemia को लेकर ठीक है, सबसे पहले मैं बात करूंगा sickle cell anemia को लेकर ध्यान से देखें विटर, ध्यान से देखें अगर मैं आप से कहूँ कि sickle cell anemia क्या है ध्यान से देखें, सुने, हम बात कर रहे हैं sickle cell anemia को लेकर और उसमें मैं आपको क्या बता रहा हूँ, देखो एक सेकिन दो देखो डिजीज का नाम है सिकल सेल अनीमिया मुझे पता था सिकल सेल अनीमिया ठीक है सिकल सेल अनीमिया की बात कर रहा है ध्यान से जुनना अब जो मैं आपको बोलने वाला हूँ समझना इस डिजीज में होता क्या है आपको पता है इसके अगर मैं सिम्टम्स की बात करो ध्यान से समझना symptoms की बात करों तो कैसे दिखता है हमारे पास ये blood vessels है हाँ सर ये blood vessels है ऐसे blood vessels होती है हमारे पास RBC की normal shape ये bi-concave होती है RBC की normal shape ऐसी होती है bi-concave ठीक है sickle cell anemia में shape ऐसी हो जाती है sickle shape और capillaries में वो फसने लगता है तो sickle cell anemia में आपको ये समझना चाहिए कि जो normal RBC होता है उसकी shape क्या होती है bi-concave होती है और यहाँ पर जो shape हो गई है sickle shape हो गई है sickle shape RBC की कुछ परेशानिया है पहला इसका जो life span है वो कम होता है, less होता है इस वज़े से ये जल्दी मरता है तो anemia हो जाएगा दूसरा, ये क्या करता है clog या block कर देता है capillaries को अगर ये capillaries को block करेगा तो blood की supply घड़ जाती है उस particular जगा पे blood की supply decrease होगी और अगर blood की supply decrease होती है तो पहले तो pain होता है और फिर वो organ damage हो सकता है तो sickle cell anemia के later stage में organs damage हो जाते हैं तो sickle cell anemia समझना पड़ेगा मुझे, normal RBC ये sickle shape यहाँ पर फसने लगेगा clear है, और वो जो होता है उसकी life भी कम होती है, 20 दिन के आसपास होती है normal RBC 120 दिन तो ये sickle cell anemia है तो अगर मैं इसके symptoms बोलूँ आप से symptoms बोलूँ तो मैं symptoms में लिखूँँगा पहला RBC sickle shape RBC कैसा sickle shape दूसरे symptom में मैं लिखूँँगा blood supply decrease blood की supply decrease हो जाएगी क्योंकि वो फसने लगेगा तीसरे में मैं pain लिखूँँगा और वो भी बहुत severe और उसके बाद organ damage होते हैं कुछ ये चीजे होती है sickle cell anemia में अब यहाँ पर हम एक point समझ पाएंगे कि भई हमारे पास जो hemoglobin होता है hemoglobin कहां present होता RBC के अंदर hemoglobin इस RBC के अंदर present होता है ऐसे ये RBC है इसके अंदर हमारे पास ये hemoglobin present है this is hemoglobin हम सारे organals हटा देते हैं ER, mitochondria, nucleus सब हटा देते हैं ER, mitochondria, nucleus वगरा सब हटा देते हैं hemoglobin में हमारे पास iron होता है और साथ में गलोbin protein होती है 2 alpha chain होती है 2 beta chain आप समझ रहे हो मेरे पास iron होता है heme की form में heme क्या हो गया iron हो गया और साथ में मेरे पास globin होती है कितनी chain 4 chain उसमें से 2 alpha होती है और 2 beta होती है तो sickle cell anemia में basically क्या होता है जो beta chain होती है ये इनकी shape खराब हो जाती है beta chain abnormal बनती है clear है तो अगर आप से कोई पूछे कि sickle cell anemia में हुआ क्या है reason क्या है तो reason क्या है बिटा मेरे पास जो beta chain है beta chain जो है उस वो abnormal बनती है वो क्या होती है खराब बन जाती है abnormal बनती है abnormal synthesis होती है उसकी amount नहीं कह रहा हूँ abnormal synthesis का मतलब shape हम बात कर रहे हैं shape ध्यान से सुनो अब आपकी NCRT में एक genetics के बारे में मतलब उसके बारे में कुछ बता रखा है कि genes में क्या होता सुनना ध्यान से मेरे पास ये RNA है mRNA है mRNA में ध्यान से देखेंगे एक sixth codon होता है वो GUG होता है उसकी जगा पर GAG आ जाता है एक मिन रुकें इसको check भी करना है कई बार हम वो अजीव सा लगता है GAG को replace कर दो GUG से बेटा check कर ले न इसको और हो सकता है लिखने में mistake को मैं पहले बता रहा हूँ क्यों कई बार मुझे अगर doubt हो जाता है तो मुझे feel हो normally याद रहता है लेकिन GAG is replaced by GUG ऐसा कुछ होता है ठीक है ऐसा कर देख लेना हो सकता है इसका जगा ये लिखा एक बार आप खुद चेक कर लेना मेरी बास सुना ये mRNA पर हुआ है उसकी वज़े से क्या होता है 6th position पर यहाँ पर 6th position पर glutamik acid था glutamik acid क्या होता है एक acid ही कमीनो acid है उसमें क्या होते है COH group होते है extra COH group होता है glutamik acid की जगा valine आ जा तो मैं आपको simple ये समझा रहा हूँ कि मेरे पास DNA में एक mutation होती है तो अगर आपसे कोई reason पूछे तो आप क्या लिखोगे mutation हुई है कौन से वाली mutation हुई है substitution substitution वाली mutation हुई है उससे क्या हुआ है glutamik acid is replaced by valine glutamik acid is replaced by valine किसके अंदर हुआ है ये बिटा किसके अंदर हुआ है ये हुआ है बीटा चेन में कौन सी position पर sixth position पर क्या ये चीज़ समझ में आ रही है sixth position पर glutamik acid is replaced by valine ये आपने दिमाग में लगाना है क्या ये clear हुआ कि नहीं बताओ मेरी बास सुनो तो आपको ये clear हो गया कि sickle cell anemia में GAG is replaced by GUG ठीक है glutamik acid is replaced by valine polypeptide chain में और mutation कहा हुई है DNA में क्या ये clear है समझ लो इस बात को ठीक है अब मैं आपको क्या बता रहा हूँ sickle cell anemia एक autosomal disorder है और उसमें हम genotype की अगर बात करें ध्यान से देखो होटी है मालो अगर HBA लिखते हैं तो ये normal RBC बनाने के लिए normal hemoglobin की अलील है normal hemoglobin की अलील है और अगर मैं यहाँ पर HBS लिखता हूँ तो ये sickle shape है तो ये जो person होगा HBA, HBA, दो अलील होती है ना किसी में HBA, HBA, तो इसका जो RBC है वो ऐसे वाला है, normal और इसका भी normal RBC बनता है, इस वाले का sickle shape बनता है, इसका बिटा कुस special condition में change हो सकता है पर ये वाला बिटा आप समझो ध्यान से NCIT ने लिखा है कि ये sickle shape बनेगा और ये मेरे पास normal बनेंगे दोनों में ये लिख रहे है NCIT, हाँ कुस special case में जो carrier वाला है ये वाला, इसका बदल जाता है special case में, ये चीज़ समझ में आ रही है तो ये हो गए genotype, तो आप से अगर पूछा जाए, GAG replaced by GUG, ठीक है, वो किस प्योरा RNA प्यारा, और उसके response में आप क्या देख पा रहे हैं जो आपके पास protein है 6th position, glutamic acid is replaced by valine, valine क्या होता है एक hydrophobic amino acid होता है जो attraction बनाता है दूसरे hemoglobin से, और उसमें ऐसा कुछ होगा, देखो, हमारे पास मालो ये है, ये इसकी shape इसमें बदल जाएगी ऐसी कैसी हो जाएगी तो जो valine था ना, उसने क्या किया hemoglobin के बीच में hydrophobic bond बना दिये, उससे इसकी shape बदल गए, मतलब क्या हुआ ये क्या है, hemoglobin है इस hemoglobin में अब क्या है, valine है valine की वज़े से कुछ hydrophobic interaction बनते है और उससे shape बदल के कैसी हो जाती है सिक्कल shape हो जाती है clear है, अब चलो एक question करते हैं calculate the chance of sickle cell anemia if both parent is carrier ऐसे question पूच देता है तो दोनों parent carrier का मतलब ये इसको cross, यहाँ पे S कर देते हैं, देखो इसको cross कराया HBA और HBS में और यहाँ पर मेरे पास क्या आ गया ध्यान देंगे, यहाँ पर मेरे पास क्या आ गया HBA, HBA HBA, HBS यहाँ पर HBA, HBS और यहाँ पर HBS, HBS यह चीज़ समझ में आ रही है clear है, देख लो ध्यान से यह चीज़ समझ में आ रही है ये चीज़ clear है तो इसमें से कितने affected है 25% 25% मेरे पास क्या आएंगे affected आएंगे 50% carrier है पड़ ये normal है अगर मैं देखू तो 75 पर ये normal होते है ऐसे करेंगे question ठीक है अब हम बात करते हैं बिटा किसकी thalassemia की बात कर लेते हैं ध्यान से सुनो क्योंकि आपको काफी सारे question thalassemia पर भी आते हैं और बहुत detail में ये पूशता है कि या थalassemia और सिकल सेल अनीमिया में अंतर क्या होता है मेरे बात बहुत ध्यान से सुना सिकल सेल अनीमिया में हेमोगलोबिन abnormal shape का मतलब basically क्या हो रहा है हेमोगलोबिन जो है उसकी abnormal synthesis हो रही है खराब बन रहा है किसमें सिकल सेल अनीमिया में थैले सीमिया में less बनता है दोनों में फरक समझ में आई क्या बोला मैंने मैंने बोला कि आपके पास जो sickle cell anemia है उसमें abnormal hemoglobin बनता है जो hemoglobin बनता है वो abnormal है लेकिन thalassemia में less synthesis होती है तो अगर आपसे मैं बोलूँ what is thalassemia मैं लिखोंगा less synthesis of hemoglobin और उससे क्या होगा उससे ये होगा कि person को regular transfusion चाहिए person require regular blood transfusion regular blood transfusion क्या ये बात समझ में आ रही है क्या ये बात clear है चीक है तो इसका reason क्या है आप समझ ना जान से what is reason behind thalassemia reason ये है बिटा थalassemia का अगर मैं आपसे कारण पूछू कि क्या कारण है थalassemia का क्या reason है तो reason ये है बिटा थalassemia का आप अगर बहुत ध्यान से सोचेंगे reason ये है कि एक mutation होती है और उसकी वज़य से कम synthesis होती है alpha chain और beta chain की पहले जड़ा आप ये देखो मेरे पास ये chromosome number 16 है और ये chromosome number 11 है इस chromosome number 16 पे मेरे पास एक gene है जिसका नाम है HBA1 तो इसकी एक और copy यहाँ होगी parallel homologus है ना HBA1 यहाँ पर एक और gene है HBA2 और यहाँ एक और है HBA2 अब ये दोनों gene मिल के alpha chain बनाती है तो मैं अगर आपसे बोलूं कि ये दोनों gene मतलब क्या हो गया two gene locus दो gene locus और कौन सी chain बना रहे है alpha chain बना रहे हैं total कितनी parallel हो गई चार parallel हो गई और ये कौन सी chain बना रहे है alpha chain की synthesis करते हैं कोई doubt है कि नहीं सोचो alpha chain की synthesis करते हैं यहाँ पर मेरे पास HBB gene है और यहाँ पर HBB gene है कौन से chromosome पे 11 पे ये क्या करते हैं बिटा ये one gene locus है और ये इसमें कितनी parallel है total टोटल दो parallel है तो ये मेरे पास क्या बनाते हैं बीटा chain बनाते हैं तो आपकी NCRT ये कहती है कि अगर एक mutation यहाँ हो जाए और एक यहाँ हो जाए उतना फर्क नहीं पड़ेगा कम से कर मुझे तीन mutation होने के बाद less synthesis होगी alpha chain की और hemoglobin कम बनेगा तो आपको ये clear होना चाहिए कि अगर मैं आपसे कहता हूँ कि थेलेसीमिया की दो टाइप है एक है alpha थेलेसीमिया तो alpha थेलेसीमिया का मतलब हुआ कि कौन सी chain कम बन रही है alpha chain कम बन रही है और अगर मैंने यहाँ पर beta थेलेसीमिया लिख दिया तो मेरे पास कौन सी chain कम बन रही है less synthesis of beta chain less synthesis of किसकी beta chain और यहाँ पर less synthesis of alpha chain क्या ये चीज़ clear है alpha chain कम बन रही है beta chain कम बन रही है clear है के नहीं आप खुद बताओ तो आपको ये clear होना चाहिए आपको ये clear होना चाहिए what is thalassemia जिसका मतलब है less synthesis of hemoglobin person require regular blood transfusion तो type होगा alpha thalassemia और beta thalassemia clear है सही है इसमें हम लिख रहे है less synthesis of alpha chain और less synthesis of beta chain alpha thalassemia का कारण अगर आप से कोई reason पूछ है इसका reason क्या लिखोगे इसका beta होगा mutation कितनी allele में कम से कम mutation at 3 allele at least 3 allele कौन सी 1, 2, 3 actual में thalassemia quantitative मेरे बास समझो द्यान से मुझे बताओ एक और दो अगर दो लोका सेम चीज बना रहे है qualitative है quantitative है सर quantitative हुआ तो thalassemia quantitative disorder है और sickle cell anemia qualitative है ये चीज़ समझ में आ रही है और अच्छा अगर ये mutation इसमें हो जाए और even इसमें भी हो जाए तब beta chain एक mutation से कुछ नहीं फर्क पड़ता दो mutation चाहिए ठीक है तो अगर मैं sickle cell anemia की बात करूँ तो इसमें abnormal hemoglobin बनता है abnormal hemoglobin इसमें less amount बनता है क्या बनेगा less amount of hemoglobin बनेगा सही है सर ठीक है ये qualitative disorder है क्या है ये qualitative हाणा क्योंकि इसमें एक locust involved है और mendelion को follow कर रहा है proper ये quantitative disorder है क्योंकि इसमें एक से तीन locust involved है तीन locust involved है त्री locust involved है क्या मेरी बात समझ में आ रही है तीन locust involved है तो ये मेरे पास abnormal hemoglobin हो रहा है चीक है ये मेरे पास qualitative disorder है इसमें less amount of hemoglobin बनेगा और ये मेरे पास quantitative है इसमें 3 locus involved है clear हुआ के नहीं सही है के नहीं तो thalassemia आपको पता होना चाहिए sickle cell anemia फिर हमारे पास है thalassemia ये चीज clear है आप बता दो छीक है तो sickle cell anemia और thalassemia की हम बात कर रहे हैं thalassemia का मतलब है less amount बनना hemoglobin का और वहाँ पर abnormal बनना clear है इसमें बिटा blood transfusion की जुरूद पढ़ती है regular एक qualitative है एक quantitative है इतनी बात याद रहेगी सही है इतना याद रखो question बनेगा 100% कितने chromosome involved है 16 और 11 ठीक है बिटा चली आगे discuss कर लेते हैं अब PKU मैं already बता चुका हूँ पर मैं आपको short में फिर बताऊंगा PKU क्या है phenyl ketone urea कैसी disorder है genetic disorder है कैसी disorder है genetic disorder है इसमें होता क्या है सुनना ज्यान से phenyl ketone urea है इसमें क्या होता है reason क्या है इसका reason है बिटा हमारे पास देखो phenyl alanine एक aromatic amino acid होता है देख पारे हो aromatic amino acid है यह देखो यह देखो phenyl alanine यहाँ पर phenyl group जोड दिया alanine पर और यह convert होता है किसमें tyrosin में किसमें convert होता है tyrosin आप देखो ध्यान से इसमें convert होता है although यह मैं करा चुका हूँ फिर बता देता हूँ को यहाँ पर OH group लगता है enzyme कौन सा चाहिए hydroxylase hydroxylase enzyme चाहिए और यह gene है जो यह hydroxylase enzyme बनाती है तो reason क्या है point mutation point mutation से ऐसा होता है hydroxylase नहीं बनता तो tyrosin क्या होगा in case of PK अच्छा यह क्या क्या बनाता है tyrosin यह melanin बनाता है और क्या बनाता है बिटा और बनाता है melanin के लावा और सोचो क्या बनाता है T3, T4 dopamine बनाता है यह सब बताया था कि नहीं याद करो adrenaline बनाता है तो अगर मेरे पास अगर मेरे पास सुनना ध्यान से अगर मेरे पास क्या होगा इसको समझो in case of PK PKU phenyl alanine बढ़ जाएगा वो convert होगा phenyl pyruvate में और phenyl pyruvate में convert होने के लिए उसमें amino group निकल जाता है अब phenyl pyruvate कहां जाता है urine में excrete होगा तो उसे ही कह रहे है phenyl ketone urea और क्या होगा बिटा और सोचो mental retardation करेगा क्या करेगा mental retardation करेगा सही है उसके बाद उसके बाद phenyl से हमने बना दिया phenyl pyruvate अब मैंने क्या लिखा tyrosine लिखा tyrosine घट जाएगा क्योंकि ये कम हो जाएगा अब tyrosine घटने से melanin घट जाएगा अगर melanin decrease हो गया ये तो उससे क्या होगा decrease in hair and skin pigmentation क्या मेरी बात समझ में आई के नहीं हाँ सर ये ठीक है ये होता है phenyl ketone urea में तो इसमें जो individual ये ये normal है ये individual carrier है और ये वाला मेरे पास affected है कोई doubt है तो बता दो सोचो दिमाग में इस बाग को doubt है इसको सोचो दिमाग में नहीं सर समझ में आ रहा है तो phenyl ketone urea आपको बता दिया अब symptoms देखो क्या क्या है symptoms हमने बता दिये ketone bodies आएंगे urine में mental retardation decrease in hair and skin pigmentation ये हमने बताया आपको चीक है ये इसके symptoms रहेंगे clear है phenyl ketone urea के कैसी disorder है autosomal recessive अब हम बात करते हैं बिटा sex link disorder में सबसे पहले hemophilia की ध्यान से सुनना what is hemophilia normally क्या होता है आप समझो normally क्या होता है जब चोट लगती है कभी भी injury होती है तो blood clot 2 से 4 minute के आसपास हो जाता है blood clotting के लिए हमारे blood में कुछ factors present होते हैं जो blood के अंदर ही होते हैं तो मैं यहाँ पर clear लिख देता हूँ कि blood clotting के total हमारे पास 13 factor होते हैं कितने factor है 13 factor है अब उसमें भी क्या होता है मालो कोई factor 1 है वो convert होगा inactive है मालो वो 1 active में convert होगा तो मालो फिर 2 को convert कर रहा होगा 2 को 2 active में है तो एक पूरा pathway मनता है इसे कहते है cascade इसे क्या बोलते है cascade cascade क्या होता है बिटा कि एक factor दूसरे factor से कही न कहीं जुड़ा हुआ है यह आपको जुलोजी में पढ़ाये जाता है पर यह कैसे जुड़े हैं वो आपके वहाँ पढ़ना है तो 13 factor होते हैं blood clotting के उसमें से अगर कोई भी एक factor absent हो तो blood clotting का समय बढ़ जाता है तो hemophilia में क्या होता है कि जो factor 8 है factor 8 है हमारे पास वो absent होता है और वो क्यों होता है due to mutation on X chromosome mutation कहां पर है X पर है X chromosome पर mutation है इसलिए वो क्या होता है बिटा absent होता है factor 8 अब सुनना ध्यान से मैं याँ पर क्या बोल रहा हूँ factor 8 absent है due to mutation on X chromosome आप समझो इसे factor 8 absent है due to mutation on X chromosome clear है उससे क्या हो जाएगा बिटा blood clotting का समय बढ़ जाएगा blood clotting का क्या बढ़ जाएगा time increase होगा कितना बढ़ जाएगा आदा गंटा तक जा सकता है इस condition को कहते है factor 8 absent होने को कहते है hemophilia A यह most common hemophilia होता है factor 9 absent होगा तो hemophilia B होता है यह सबसे common होता है most common आपको समझ में आई है तो blood clotting जो है बढ़ पूरा cascade है cascade मतलब एक factor दूसरे में convert होगा और एक mutation होती है उस mutation कोन से क्रोमोजोम पे होती है X क्रोमोजोम पे और mutation कैसी है recessive है तो उस mutation की वज़े से mutation की वज़े से वो जो blood clotting है उसका time बढ़ जाता है उससे क्या होगा उससे blood clotting जो है blood clotting जो है एक second देंगे एक second दे दो बबस blood clotting का blood clotting का time बढ़ गया अब देखो condition क्या hemophilia है कुछ कहेंगे सर्थ आँ पिटा phone charging पे लगाने गया था तो यह हो गया cascade path way, blood clotting के लिए कितने factor चाहिए हमें, total कितने factor चाहिए 13 factor चाहिए, ठीक है तो उसमें cascade गया है, एक के बाद कौन किसमें convert होता है, अगर factor 8 absent होगा, तो hemophilia होता है और भी factor होने सकता, हाँ हो सकता है लेकिन normally X chromosome पर factor 8 और 9 के लिए gene होती है, 9 सी की वज़े से hemophilia B होता है, आपके syllabus में सिर्फ hemophilia लिखा हुआ है hemophilia first time जहां सुनेंगे, अगर मैं symptoms की बात करूँ, तो symptoms में होगा clotting time बढ़ना, उससे death भी हो सकती है विटा, clotting time increase हो जाता है first time observe हुआ था royal family of England में in son of son of son of queen Victoria queen Victoria के जो बच्चे थे उनके अंदर यह express हुआ था चीक है, अब genotype देखो x, x normal female अगर x के साथ h लिख रहा हूँ, carrier है पर यह normal है अब देखो x, h और x, h hemophilic, इसकी death हो जाती है इस female क्या है, unviable है death हो जाती है यह देखो x, h, y male hemophilic अब यह unviable होता है, इसकी death तुरंद नहीं होती later stage में unviable होता है unviable in later stage और अगर मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ x, y यह normal male है ncrt कहती है कि male में hemophilia होने के जादा चांस है क्योंकि male में एक ही x chromosome होता है दूसरा ncrt यह भी कहती है कि female को अगर मुझे hemophilia करना है देखो female को अगर hemophilia करना है तो उसके लिए क्या चाहिए बिटा उसके लिए father hemophilic चाहिए father कैसा चाहिए hemophilic जो कि rare बात होगी क्योंकि father भी unvival होगा later stage में और mother at least carrier चाहिए mother at least carrier चाहिए कम से कम carrier होनी चाहिए तो इसी लिए हम कह रहे हैं कि female hemophilic हो यह rare होती है क्योंकि father hemophilic चाहिए जो unvival है later stage में पहली और mother at least क्या होनी चाहिए carrier क्या मेरी बात समझ में आ रही है तो hemophilic में यह normal है यह चीज normal है carrier है पर normal है इसका आप question भी कर सकते हैं वो दिखाएंगे आपको हम करके अब यहां से बिटा एक और genetic disorder है जिसे color blindness कह रहे हैं genetic disorder बहुत deep question नहीं आएगा symptom आएगा या direct cross की question color blindness क्या होता है कि हम दो color में distinct नहीं कर सकते हैं normally आप समझो not able to not able to distinguish किसके बीच में मालो red and green में red और green में अगर आप अंतर नहीं कर पाते या कोई और color में उसको हम क्या बोलते हैं color blindness इसके लिए क्या होता है देखो color जो होता है मेरे पास cone cell के through होता है cone cell होते है cone cell तीन तरह के होते है एक red का होता है एक green का होता है और एक blue का होता है अब हमारे पास क्या हो गई है mutation हो गई है किसी एक में किसी एक में क्या हो गई mutation तो उसकी वज़े से color blindness होगी मैं repeat कर रहा हूँ, आपके पास तीन primary color के कोन होते हैं red, cone cells, neurons में retina में, red, blue और green, अगर आपके पास मालो red, green color blindness है तो आपको होगा क्या कि red color नहीं दिख रहा होगा, सिर्फ green color दिखेगा, तो ये mutations कहां होई है, mutation cone cells में होई है, वही cone भी तो एक cell है ना retina में cone cells में, किसका retina का, वहां mutation होई है ठीक है, और आप अंतर नहीं कर पाते color में, genotype देखो कैसे लिखोगे, x x, x x, normal female, कोई दिक्कत नहीं है, x, xc normal carrier normal carrier, बेटा color brandness में death नहीं होती, तो ऐसा कुछ वो नहीं है, xc, xc क्या है ये, color blind female color blind female यहाँ पर x और xc, y और xy, यह normal है और यह क्या है, color blind male है अब आपको मैं एक चीज clear करता हूँ, ध्यान से सुनेंगे ध्यान से सुना, जो मैं आपको बोल रहा हूँ बहुत ध्यान से सुना यह मैंने color blindness के लिए बता दिया, color blindness को check करने के लिए टेस्ट होता है, इसे isiara test कहते हैं, देखो आपको इसमें green dots दिख रहे हैं, तो आपको 7 दिख रहा होगा, ऐसे red में green होता है ठीक है, इसे isiara test कहते है color blindness में क्या लिखा है NCIT ने, कि 0.4% female, क्योंकि female के लिए बिटा, दोनों x पे चाहिए न और 8% male में हमारे पास क्या होती है, color blindness होती है, चीक है और मालो मैं कोई question solve करता हूँ मैं लिखता हूँ कि a color blind female, a color blind female marries to normal male, एक color blind female अगर normal male से marriage करती है, तो क्या chances है color blind female मतलब ये एक normal male से marriage, x y तो क्या chances बनते हैं, आप खुद देखो xc के साथ x और xc के साथ y same xc के साथ x और फिर xc के साथ y, क्या सारे male affected है के नहीं है और सारी female carrier है के नहीं, अब देखो male child color blind जब question आएगा male child color blind, तो 100% male क्योंकि सारे male color blind है न फिर आजाए आपको progeny color blind, कितनी progeny है, 4, उसमें से कितनी color blind है, 2, total progeny कितनी है, 4, 2 color blind है तो यह आजाएगा 50%, female child color blind, 0%, किसे को color blind ने से इसमें से नहीं female child carrier, 100%, सारी female carrier है तो जब आपसे progeny पूछे तो 4 में से count करना है और जब आपसे बिटा क्या पूछे जब आपसे यह पूछे कि male, तो फिर 2 में से लेना तो दोनों ही male color blind है दोनों ही female क्या है, carrier है ऐसे questions आएंगे जो आपको solve करने है तो बिटा आपने जो chromosomal disorder है mendelin disorder है, उनको NCRT से बढ़िया पढ़ना है, बहुत deep question नहीं आते अब, ठीक है superficial आते हैं, cross based question आते है clear है कि नहीं, चली तो मिलते हैं next lecture में, तब तक के लिए please पढ़ाई करिए, और मेहनत करिए बिटा, क्योंकि जो सबसे important topic है link है जो मैंने अच्छा time दिया आपको तो मेहनत से उसको solve करिए, ठीक है बिटा बाई